अगर आप लोग मत्विदेश के किसी भी गवर्मेंट एक्जाम की तयारी कर रहे हैं जिसमें आप देखें MPPSC हो गया, आपका MP पटवारी हो गया, MP जेल पहरी हो गया, MP कॉस्टेवल यानि की पुलिस के लिए हो गया, MP दरोगा के लिए हो गया यह आप देखते हैं कि सिक्षक भरतिया होती रहती हैं, अनेकों एक्जाम होते हैं और जिसमें आप देखते हैं कि मद्वदेश सामानियान से आपकी परिच्छाओं में कुल्शन्स अच्छी खासी संख्या में पूचे जाते हैं और आप लोग उसे पहले भी एक बात कहता आया हूँ, कि आप लोग जिस भी एक्जाम की तैयारी करें, उसका पाटकरम सबसे पहले आप लोग पढ़ा करिएगा, समझा करिएगा उसके बाद उसके पुराने कुर्शन्स पेपर, कम से कम 4-5 साल पुराने कुर्शन्स पेपर भी उठा के देखा करिएगा तो मुझे लगता है कि एक्जाम को और पेपर देने में आप लोगों को बहुत ही सहुलियत होगी और मुझे लगता है कि मद्गदेश सामान ग्यान के लिए आप लोग कई बुक्स पढ़ते रहते हैं आपको कोई किसी बुक्स का नाम बता देता है तो आप मार्केट जाधर उस बुक्स को खरी लेते हैं कोई और किसी बुक्स का नाम बता देता है, तो इस बुक्स को भी आप लोग खरी लेते हैं। तो मेरा यहां मानना कुछ अलड़ है, कि आप लोग दस तरह की बुक्स पढ़ने की वज़ाएं, एक बुक्स को दस बार पढ़िए। कितने बार? दस बार पढ़िए आप। और दस बार पढ़िएगा, और आप लोग एक काम जरूर कर सकते हैं, मौक टेस्ट दस तरह की आप लोग दे सकते हैं, और उसे आपको मौक टेस्ट से फायदा होगा। तो आज हम लोग इस किलास में कुछ मात्पूर कुश्चन्स आपकी लिये हुए हैं, और इन कुश्चन्स के आंसर हम लोग बिस्तार से देखेंगे, आपके पास कुछ टैम रहेगा, अगर आप लोगों को उसका आंसर आता है, तो नीचे आप लोग बता सकते हैं, लोगों को मद्विदेश के बारे में मालूख होना चाहिए कि 1 नवंबर 1956 में इसे राज बनाया जाता है, और जो चतिसगर आज कर आज कर आप लोग देख रहे ना, वो पहली मद्विदेश का हिस्सा हुआ करता था, और चेतफल में भारत में सबसे बड़ा राज जुगा करता था मद्विदेश, लेकिन आगे चलकर आप देखते हैं कि 1 नवंबर सन 2000 में मद्विदेश का पुर्णर गठन होता है, और मद्विदेश सी अलग करकी 36 गड़ एक नया राज बना दिया जाता है, तो आप मद्विदेश का चेतफल में दूसरे नवंबर पाता है, पहले पर आपका राजिस्थाने दूसरे पर मद्विदेश है, और मद्विदेश में अगर आप देखें तो भौपालिस की राध धानी हो गई, और विदान सभा में 230 सीट है, लोग सभा में 29 सीट है, राध सभा में 11 सीट है, मद्विदेश का उच्च नयाले देखें तो जवलपूर में है, मद्विदेश की नयाले की उच्च नयाले की हाईकूट की दो पीट है, कंड़ पीट है एक आप इंदो और दूसरा गुवालियर में देखते हैं और मत्पदेश का आप देखते हैं छेटफल देखें तो 3,8,245 बर किलो मीटर में फैला हुआ है तो यह आप लोग याद रखेगा 1955, 1955, 1955, 1959, 1969 तो इसमें आप लोग क्या लगा होगे बताईए तो मुझे लगता है कि 1956 आप लोगों ने लगा दिया होगा C option आपका बिलकुल ठीक रहेगा इसमें मत्पदेश कितने संभागों में विभाजित है मत्पदेश कितने संभागों में विभाजित है बताईए 12, 13, 14, 10 बताईए कुल कौन चैंए तो आप सभी जानते होंके कि कितना है बताईए टोटल कितने मत्पदेश में संभाग है 10 संभाग आप लोगों को देखने को मिलते हैं जिसमें आप देखते हैं कि भोपाल आपका हो गया उसके बाद इंदोर, ग्वालियर, जबलपुर, सागर, उज्जन, सहेडोल, चंबल, रीवा, होसंगाबाद जिसे आप लोग नरवदापुरम की नाम से जानते हैं तो टोटल 10 हैं D option आपका बिलकुल ठीक रहेगा इसमें क्या D option बिलकुल ठीक रहेगा अंगला कुशन है आपकी सामने जनसंख्या की दिरिष्टी से देश में मद्पदेश का कौन सा इस्थान है जनसंख्या की दिरिष्टी से पूँच रहा है आप लोग बताईए इसमें क्या लगा होगी आप तीसरा, चटवा, पाचवा, साथवा तो आप लोगों को बता दूँ कि वर्टमार में अगर आप से पूँच रहा है तो किस नंबर पर है चटवी नंबर पर या पाचवी नंबर पर या साथवी नंबर पर तो अभी आप देखेंगे वर्टमार में यह पाचवी नंबर पर है किसमें पाँच में नमबर पर है जनसंख्या के मामली में पाँच बाँच सबसे बड़ा राज्य है यह याद रखिएगा तो इसमें C ओप्सन आप लोग लगा देंगे अंगला कुमिशन है हमारे सामने मद्वेदेश का राज्च की यह ब्यक्च क्या है मद्वेदेश का राज्च की यह ब्यक्च क्या है नीम का ब्यक्च बर्गत का ब्यक्च पीपल का ब्यक्च या नारियल का ब्यक्च बताईए क्या होगा तो मुझे लगता है आप लोगों ने बर्गत का ब्यक्च लगा दिया होगा बी option आपका बिल्कुल ठीक रहेगा इसमें बी option बिल्कुल ठीक है बेक्च के बारे में मद्विदेश का राजबेक्च कौन सा है बर्गत जिसे बट बेक्च के नाम से भी आप लोग जानते है ठीक है और इसका उपयोग आप देखते है और हिंदो ध्रम में से काफी पवित्य भी माना जाता है लोग पूजा भी करते हैं इसकी क्या करते हैं पूजा भी करते हैं तो यह भी आप लोगों को मालू होना चाहिए तो इसमें आप लोग भी option लगा दिये होंगे बर्गत मद्विदेश का राच्किये पसु क्या है सियार गधा या हाती आप देखेंगे ब्रांडरी बारे सिंगा या बारे सिंगा तो इसमें आप लोगों को मालू होना चाहिए कि बारे सिंगा या दल दल का मर्ग हरन या हरन की नाम से भी आप लोग जानते हैं इसे ही बारे सिंगा आप लोग कहते हैं तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे बारे सिंगा यानि कि D option आपका बिलकुल ठीक है D option कैसा है बिलकुल ठीक है और मत्पदेश का राजकी पसू बारे सिंगा है यह रन की एक प्रजाती है जो बहुत ही दुरला प्रजातियों में से एक है और यह सिर्फ मत्पदेश के नेसनल पार्क काना की सली में भी आप लोग को देखने को मिलेगा इसका बिग्यानिक नाम क्या है रूस वर्स डूआ उसली और बेड़ी पर जाती का है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा अंगला कुशन है बद्पदेश का राज की दिवस का मनाया जाता है एक नवंबर एक दिसंबर यह आप देखेंगे एक जून दो जून को तो आप सभी जानते होंगे कि एक नवंबर उनीच स गड़ राज बना था तो चत्तिस गड़ का भी इस्थाफना दिवस एक नवंबर को मनाया जाता है तो यह आप्शन होगा इसमें मद्परिस में लोकसभा सदस्यों की संख्या बताईए आप 20 से 25 से 29 से या 30 से कितना होगा इसमें तो आप लोग जानते हैं कि 29 सीटे हैं लोकसभा में पूछ रहा है लोकसभा में कितनी है मद्परिस में सीटे हैं 29 सीटे आप लोगों को देखने को मिलेगी 29 मद्परिस में 29 लोकसभा सदस्यों चुने जाते हैं ठीक है और आप लोगों को एक और सवाल यहां पूछता हू में सबसे जान्दा लोकसभा में सीटें किस राज्य में हैं यह आप लोग नीचे बताईएगा 29 लगा दिना मत्विदेश में राज्यसभा सदसों की संख्या कितनी है 9 11 12 या 15 और देखि लोकसभा जो सदस होते हैं उनका चुनाव डारिक्ट जनता के द्वारा होता है और जि साल होने चाहिए और विधायग बनने के लिए आपकी उम्र पचीस साल होने चाहिए तो इसमें आप देखें कि 11 सदसों का चुनाव होता है मत्विदेश से राज्य सभा में कितना ग्यार है तो इसमें आप लोग भी ऑप्सन लगा देंगे अंगला कुश्य में बिधान सभ सदस्यों की संख्या क्या है? MLE कितने हैं मद्धवदेश में? 215, 233, 250, 305 तो आप सभी यान दे हैं कि मद्धवदेश में विधायकों की संख्या 230 है कितना 230 विधान सबासीते हैं? B option ठीक है मद्धवदेश की राध्धानी बताईया क्या? मद्वदेश की राध्धानी गया है इंदौर, भोपाल, जवलपूर, और जयन तो आप सभी जानते हैं कि भोपाल है इसमें क्या है? भोपाल है मद्वदेश की राध्धानी यह भी याद रखेएगा अंगला कुशन है हमारे सामने मद्वदेश से पिकासित होने वाला पहला समाचरपत इनमें से कौन सा था? आप ताप सेवक सप्ताहिक ग्वालियर सप्ताहिक मालवा तो इसमें आप देखें कि सप्ताहिक मालवा होगा सप्ताहिक ग्वालियर अक्वार होगा क्या होगा? ग्वालियर अक्वार होगा ठीक है? तो यह आप लोग जरूर याद रखेएगा सप्ताहिक ग्वालियर होगा और भार्त का पहला समाजार पत्त बंगाल गजट था जिसका संपादन संपादन जेम्स और इस्टस हिकी ने 1870 में किया था और मत्पदेश में पहला समाजार पत्त अकवार ग्वालियर था वह 1840 सी ग्वालियर से पेकासित हुआ था उर्दू भासा में था इए ठीक है तो य याद रखिएगा और 6 मार्च 1848 में इंदौर में हिंदी में मालवा अकवार और पेकासन आरब हुआ था जिसके संपादक पंडित प्रेम नारायन से थे यह तो यह भी ग्वालियर गजट की अगर हम लोग बात करें तो 1853 में हुआ था सुरू तो इसमें आप लोग सी आप अधेक्ष कौन थे यह ओप्शन आप से कह रहा है श्रीपिकास सिट्खी भी कह रहा है भगवंत राओ मंडलोई सी कह रहा है पट्टा भी सीतरमया और डी कह रहा है रवी संकर सुक्ल तो बताएए और मद्ध्पदेश में योजना राज योजना बंडल का गठन 24 अक्टूबर उंडी सुबात्तर में हुआ था तो यह भी आप लोग याद रखिएगा तो यह आप लोगों को मालू होना चाहिए तो इसमें आप देखेंगे पिकास चंद स्थी होंगे, मद्वदेश की सीमा, अधिकास, मद्वदेश की सीमा का, अधिकास लाजी में मिला हुआ है, किस लाजी से लगा हुआ है बताएए महराश्ट, गुजराथ, राजिस्थान, उत्तरपदेश आप सभी जानते ही कि पाँच राज्यों से सीमा लगती है बत्पधेश की उत्तर में उत्तर पश्चिम पूरू में आप देखेंगे चत्तीस गड़े दच्चिम में महराष्ट पश्चिम में गुजरात है उत्तर पश्चिम में राजिस्थान आपको देखने को मिलेगा ठीक है और अधिकाल सीमा इसकी आप देखेंगे कि किस से लगती है उत्तरफदेश से लगती है किस से उत्तरफदेश से लगती है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा तो उत्तरफदेश उत्तरफदेश बहती भी आप चांते ही कि किस में बड़ा है जन संक्या के मामले में सबसे बड़ा राज है उत्तरफदेश मन भारत में मद्विदेश का कुल चेतफल का कितना पिदीसात है कुल चेतफल का मद्विदेश के पास कितना चेतफल है एक तरह से आप लोग समझेए 11.38% 9.37% 7.83% 8.66% क्योंकि आप सभी जानते हैं मद्विदेश का चेतफल अगर आप देखें तो 3,88,245 वर्ग किलूमिटर में फ्यला हुआ है तो लगभग 9.37% मद्विदेश के पास है भारत की कुल चेतफल में से तो बड़ा चेतफल है आप सभी जानते है देश के पाच राज्यों में से मद्विदेश की सीमा मिलती है बताएए नेमलेकित में से किस राज्य की सीमा मद्विदेश को नहीं चूती है उत्तरपिदेश, गुजराद, और पश्चमंगाल, राजिस्थान तो आप सभी जानते हों कि मुझे लगता है कि आप लोगों को बता चुका हूँ तो आप लोगों ने पश्चमंगाल लगा दिया होगा क्योंकि उत्तरपिदेश को चूती है, गुजराद को चूती है, राजिस्थान को, महाराष्ट को और चुतीजगण को, लेकिन पश्चमंगाल दूर है ऐसे, ठीक है? पश्चमंगाल अब देखे, इसके मद्ध्यपदेश के भी चुतीजगण पड़ता है, फिर जारखन पड़ता है, फिर पश्चमंगाल का नंबर आता है अगला कुश्यं है, मद्ध्यपदेश में बिद्धुथ उतपादन कब से पार हम हुआ है? मद्ध्यपदेश में आप देखें कि ये 240 किलोवार्ट स्टीम के टरवाइन से 1905 में शुरुकिया गया था भी ऑप्सन भिलकुल ठीक है मद्धविदेश के लिए सरव पित्व मद्धुत योजना निमलिकित में से किसने बनाई थी? सबसे पहले विद्धुत योजना निमलिकित में से किसने बनाई थी? William, Gabiel, Thomas Daniel, Henry Howard, बताईए किसने, AI में से कोई नहीं? तो आपको पता है इसने? Henry Howard होगा, C option ठीक रहेगा इसमें, छेतफल की दृष्टी से मद्पदेश का देश में कौन सा इस्थान है, पहला दूसरा, तीसरा चौतरा, तो आप लोग लगा दिये हैं कि दूसरा है, पहले पर आजस्थान, दूसरे पर मद्पदेश है, कितना है छेतफल, अभी उपर बता चुका हूँ, आप लोग नीचे फिर से बताईएगा, ठीक है, अंगला कुशन है हमारे सामने, विध्धुत अनुसंधान के अन्द कहां है, विध्धुत अनुसंधान के अन्द कहां है, इस जवलपुर में है, भोपाल में है, या आप देखेंगे कि विदीसा में है, इभोपाल में आपको देखने को मिलेगा पी ओप्सन ठीक है आपका राजगाट बिद्धुद परियोजना किस नदी पर बनाई गई है राजगाट बिद्धुद बेहत बिद्धुद परियोजना किस नदी पर है धसान सिंद बैतबा काली सिंद नदी तो बैतबह नदी पर है और पूर में बैतवती की नाम से भी आप लोग इसे जानते थे और मद्देश और उत्तर्फदेश में राज्य में बहती है यह भी याद रखेगा ये निकलती है कुमारा गाओं, राइसेंजिला मद्विदे से और यमना नदी में मिल जाती हमीरपूर के पास राजगाट बांध आप लोग देखते हैं इसी पर बना हुआ है तो वैतबा होगा इसमें, सी ओप्सन ठीक रहेगा नेमलिकित में से किस स्थान पर जल विद्धुत उत्पन नहीं की जाती है जल से विद्धुत उत्पन नहीं होती है नेपार नगर, पैच, गांधी सागर, जवाहर सागर बताईए कहां से नहीं होती है तो ये आप देखेंगे कि नेपार नगर से नहीं होती है बाकी तीनों जगह से होती है, ठीक है? तो इसमें एह उपसर लगा दोगे, मद्वदेश की किस जंजाती में घोटूल पिथा पाई जाती है? मतरा दोरला बिसोन मुडिया गौन्ड जनजाती के मsınरिया समधाई में साधी से पहले सोहाराद की अनोकी विटवा के बारे मैं हैं और इसे परंपरा को घोटुल केहते हैं और गौन्ड जनजाती की चत्तिसगर से जारकण तक की जंगलों में उपजातीय समधाय मुरिया कहलाता है मुरिया की लोगों की एक परंपरा है, जिसे घोटुल नाम दिया गया है, ठीक है, तो D option ठीक रहेगा इसमें, मद्पदेश के बीच से गुजरने वाली करक रेखा, किस नदी के सवानंतर हो कर जाती है, और आपको मलू है, मद्पदेश के कितने जिलों से हो कर जाती है, करक इसमें तो आप देखेंगे कि आपकी तापती, महानदी, गोदावरी, नर्वदा, तो यह नर्वदा से जाती है, किस से नर्वदा से जाती है, और नर्वदा की अगर हम लोग बात करें, तो आप देखेंगे कि नर्वदा, जिसे आप लोग रेवा के नाम से जानते हैं, और 1312 किलोमीटर्स की लंबाई है, और यह मद्पदेश के आप देखें, नर्वदा कुंड एहमर कंटक से निकलती है, और खंबात की खाड़ी मे गिड़ जाती है, अरफ सागर में, ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा इसके बारे में, और मद्पदेश और गुजरात में यह वहती है, करक रेखा पर अगर हम लोग जिलों की बात करें, तो आप देखेंगे, चौदै जिले से हो कर जाती है, मद्पदेश की, उजयन, रतलाम, साजापुर, राजगर, सिहोर, भोपाल, रायसें, सागर, दमो, कट्नी, और उमरिया, ठ्रैडोल, जबलपुर, इस चौजर जिले आप लोग को देखने को मिलेंगे, क्योंकि इनसे कुश्चन्स पूच लेता है कई बार की, किन-किन जिलों से होकर जाती ह करक रेका, तो आप लोगों को बता देता हूँ, फिर से एक बार सुन लिजे, साड़े 23 डिगरी, जो 23 दसमलोग, पच्चास डिगरी जो होती है ना, उसी को करक रेका आप लोग कहते हैं, और ये उत्तरी गोलाद में भूमद रेका की समांतर गिलोब पर पश्चिम से पू तो ये भी याद रखेंगे, और तेरह जिलों से उगर जाती है, ये आप देखेंगे, रतलाम, उज्जेन, पहले आप देखेंगे, साजापूर से जाती थी लेकिन अब आगर माल बालाग हो गया, तो आगर से जाती है, राजगर से ओ, भोपाल, विदीसा, रायसेन, सागर तो ये भी याद रखेंगा, ये उज्जेन सह से भी निकलती है, तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए, और महराज ज्जेसिंग के दौर आपने देखा होगा, जंतर मंतर भी बैसाला बनवाई गई है उज्जेन में, चलिए तो ये इससे कुशन पूछे जाएगे, तो आप लोग मुझे लगता है कि बता देंगे, अंगला कुशन है हमारे सामने मत्वदेश का सरपितम पूर साक्षर जिला कौन सा है, जबलपूर, विदीशा, इंदौर या रतलाम, तो बताए, मत्वदेश का पूर साक्षर जिला पढ़े लेके लोगों की बात हो रही है तो ये इंदौर आप लोगों को देखने को मिलेगा, इंदौर आप लोग कोचिंग के लिए भी जाते होंगे, और हाई कोट की एक खंड़ पीट भी है आप, अंगला कुशन है हमारे सामने मत्वदेश की किस नगर से होकर करकरेखा गुजरती है, अब आप देखी चार बताईए, देखिए उज्जयन रतलाम साजापुर, राजगर सिहोर भोपाल, भोपाल सिजाती है देखिए, आगर मालवा से जाती है, या तरके वो आगर मालवा से जाती है, अब साजापुर से अलग करके जिला बन गया है, ठीक है, राजगर से जाती है, सिहोर से जाती है, भोपाल, रायसेंट, सागर, दभो, कटनी, उमरिया, सहटोल, जबलपुर से जाती है, तो इसमें आप तो यह आप देखेंगी एस ने लगाए जो गा उसका भी सही रहेगा भी जिसने लगाए होगा उसका भी टीक रहेगा तो यह आप लो साजापुर मत लगाइएगा आगर मालवा सजाती अब जरूर आप लोग याद रखेगा कई वार कंफिूज हो जाते हैं अंगला कुशन ह है हमारे सामने फासिल राष्टी उद्ध्यान मद्पदेश के किस जिले में है फासिल राष्टी उद्ध्यान मद्पदेश के किस जिले में आपको देखने को मिलेगा इमंडला सिवनी सीधी और धार तो मंदला जिले में आपको देखने को मिलेगा ठीक है और 1983 में इस्थाब और जब इसका गठन किया गया था तब मंडला जिले का हैस्सा था और ये मद्धविदेश का पिथम जीवास उमद्यान सबसे चोटा रास्ती उद्यान भी है ठीक है उन्ने सो तरासी में इसकी स्थापना हुए थी अंगला कुशे न हमारे सामने मंडला लगा दीना इसमें आता है मद्विदेश की उत्री सीमा चंबल नदी द्वारा बनती है इस पिदेश की दच्छडी सीमा किस नदी के द्वारा बनती है नरवदा महानदी और गोदावरी तापती बताईए तो सबसे पहले तो चंबल के बारे में आपको पता देता हूं चंबल आप देखते हैं बद्वते से ही निकलती आपने सुना भी होगा जैना पाउ पहाडियों से और यम्ना नदी में मिल जाती है 1024 किलो मीटर की इसकी लंबाई है और यह आप देखेंगे गोदा बरी से निकल बनती है गोदा बरी गोदा 265 किलो मीटर इसकी लंबाई है कुल तो इस तरह से आप देखेंगे इसमें डी लगाएंगे क्या डी लगा दोगे मद्वदेश के भुपाल जिले कि किस गाओं को फूरता सौर उर्जा पर आधारी बनाए गया है साजपुर कस्तूरवा ग्राम पिपरिया गाओं पीथमप तो ये में आपको मागो होगा कि मद्वसौर में होता है मंदोतरी से जुड़ा हुआ है याप देखी कि यहां रावड की सस्वराल है और कहते हैं कि यहां फूजा भी होती है रावड की मद्वदेश का राज ब्यक्ष बर्गत है राज पक्ची दूदराज है और पिदेश orders आपका बिलकु ठीक है अंगला कुशिन है मारे समने मद्विदेश के किस दरख को भारत का जिब्राल्टर की संघ्या दी गई है यह आप देखेंगे कि ग्वालीर का किला है क्या है ग्वालियर का किला है तो आप लोग याद रखिएगा ग्वालियर की किले को दी गई है जिले के पर कई राजवन्सों ने अड़िक वर्सों तक राजि किया है, किला बेटे सासन की प्रूद रानी लचिवाई तत्या टोपे द्वारा किये गये युद्ध की रड्मुमी था, लाल बलुगा पत्थर से बना यह किला सहर की हर दिसा से दिखाई देता है, यह किला कई सास्कों के दीन रहा है और पर कोई इसे पूरी तरह नहीं जीत पाया से लिए इसे भारत का जिब्राल्टर भी कहा जाता है ठीक है ग्वालियर को आप लोग जाकर कभी देख सकते हैं मद्पदेश में पंचायत राजवस्ता का कौन सा धांचा अपनाए गया बताईए यह आप देखेंगे एक इस्तरीय है चार इस्तरीय है दो इस्तरीय है पहुंसा है तो आप देखेंगे तिरे इस्तरीय है तिरे इस्तरीय है फिर आप देखते हैं जन्पत पंचायत पर आप जो लोग जिला पंचायत के बारे में सुनते हैं और मद्पदेश में 30 दि समिधान सलसूधा ने पंचयातों से संबंदी थी है समिधान का अनुछे 40 आप लोग पढ़ते होंगे पंचयातों की बात करता है तो इसमें सी लगा दोगे मद्विदेश उस्व किती वर्स नई दिल्ली में आयोजित की जाता है इसका आयोजन किस वर्स शुरू हुआ था 1976, 1981, 1983, 1987 यह कब हुआ था है यह आप देखेंगे 1981 में शुरू हुआ था बी ओप्सन ठीक है मद्विदेश की किस नगर को मद्ध भारत की मुंबई की संख्या पितान की गई है वोपार राजगर्ड इंदौर, जवलपूर इंदौर, इंदौर को की गई है मत्विदेश में बालाघाट का मलाज खंड, स्थत, किस खंज का उतवादन करता है चुना पत्थर drawn, वॉक्साइड, मेगनीज, तामा तो यह आप सभी जानते हैं होंगे कि मेगनीज का करता है कि मलाज खंड छेथ, किस खनज के लिए पिसिद है मेग नीच के लिए तामी के लिए तामी की खाने जो मदवदेश के बाला गाट के उत्तरपूर में मलाच खंड सहर के पास आप लोग हमको देखने को मिलेगी ये मदवदेश के बाला गाट के बेहर की तहसीर में पढ़ता है तो ये जरूर याद रखेगा इसमें तामा लगाना ठीक है तामा होगा अगर गलती हो जाती है तो सुधार लिया करिएगा नीचे लिग दिया करिएगा थोड़ा चलिए आंगे है आप देखेंगे मद्वदेश के किस इस्थान में जैन धर्मा वल्लिम्मियों धर्मा वल्लिम्मियों कतीत बावन गजा इस्ते थे धर्मा वल्लमियों कतीत बावन गजा इस्ते थे नागदा खेरागर बढ़वानी चंदेरी बताईए यह आप लोगों को कहा देखने को मिलेगा कहा देखने को मिलता है यह आपको बढ़वानी में देखने को मिलेगा C option ठीक है इसमें क्या है C option ठीक है मद्विदेश में कौन सी जंजाती अपने को राजपूत मानती है कमर, कोरकु, वेगा या हलवा इकोर को मानती है C option ठीक है मद्विदेश के किस स्थान में देश का पिथम पर्याटन नगर बनाए गया सिवफुरी खंडवा सिवनी और मंद सोण तो ये सिवफुरी होगा इसमें सिवफुरी जिला है न उसी की बात हो रही है अंगला कुशे न हमारे सामने मद्विदेश की सरबाधिक छित में कौन सी फसल बोई जाती है धान चना ज्वार ग्यहों कौन सी बोई जाती है इसमें अगर आप लोग देखें मद्विदेश में सरबाधिक बोई जानी फसल है जो बार्तमार में लगबग 62 हेक्टर में बोई जाती है इसके अलावा खरीम में हमारी इसमें धान हो जाती है दूसरे नंबर पर धान है ठीक है यह उप्सन है अंगला कुशन है मद्विदेश रेलवी का पिरमुख जंगसन इटारसी किस जिले में इस्ति थे खंडवा वैतूल होसंगबाद देवास्त तो यह होसंगावाद में देखने को मिलेगा इटारसी जंगसन होसंगवाद में आपकों को देखने को मिलेगा ये पश्यम अंदर रेलवे जोन के अंतरगत आता है और मालवा के पठार के अंतरगत निमलिकित में सी कौन सामिल नहीं है मालवा के पठार के अंतरगत भणोच का पठार, सीद बाड़ा का पठार, जालवाड उच्च भूमी और आप देखेंगे, एक यापका सागर का पठार, इसमें कौन सामिल है ये मालवा का पठार बिंद पहाड़ियों के अधार पत्रवजा का पठार है या एक लावा पठार है, इसमें पूर में बुंदेल खन पठार में आपको अरावाली पहाड़ यहां देखने को मिलेगी और इसकी ढाल उत्तरपूर की ओर है, यहां की नदियां चंबल कास, काली सेंद बैतबा कैन है इस पठार के दच्चे और दक्कन का पठार है, और जो काफी कटा पठा है, उत्तर में नदियों के कचारी निच्छेप तता यमना के खादर चेता आप लोगों को देखने को मिलेंगे तो यह भी याद रखेगा, इसमें आप देखेंगे, भडोच नहीं होगा, बाकी तीनों आपके होगे, तो यह उप्सन इसमें लगा दोगे अंगला कुष्शन है हमारे सामने, महकाली सुर्ण मंदिर का मंदिर कहा है उज्जेन मंदसौर भडोच घंडरी तो आपको मालू हमे कि महकाली सुर्ण का मंदिर उज्जेन में है, यहां छे परानधी के केनारी बसा हुआ है और हर 12 साल में कुम्र का मिला भी लगता है, तो 1968 कम मिलाय गया था तो आप देखते हैं एक नमबर 1956 कोई मद्धपिदेश भारत का बिंदपिदेश और भुपाल रियासत के साथ मद्धपिदेश में मिलाय हो गया था तो ये option ठीक रहेगा मद्धपिदेश में जलोड मिट्टी का छेत कौन सा है मद्धपिदेश का उत्तरी पश्चमी भाग नर्वदा घाटी मालबा का पठार इनमें से कोई नहीं ये आप देखें जलोड मिट्टी मद्ध भारत का छेत जिसमें भेंड मोरेना से उपर ग्वालिया से उपरी पड़ता है और ये प्रकिती में मिट्टी उदासी नहीं होती है गन्नी के लिए उपयोकत ग्याहू कपास के लिए भी अच्छी होती है तो आप देखेंगे इसमें मद्ध पिदेश का उत्तरी पश्चमी भाग आपको देखने को मिलेगा अंगला कुशन है हमारे सामने मद्ध पिदेश के किस जिले में मिर्दा पदन की समस्या सबसे अधिक देखने को मिलेगी जबलपुर खंडवा भोपाल मुरेना तो मुरेना में आप देखते हैं चमल लदी से दी ऑफ्चन ठीक है मद्ध पिदेश के बनों में सबसे अधिक फेड किसके पाए जाते हैं तो आप देखेंगे सागोन आम साल सीचम तो आप देखेंगे सागोन राज में सागोन के बैक चे आप देखेंगे ए अठारहजार तीनसोब बतीस दिसम्मलों सरसट बर किलोमीटर में फेले हुए चेत पल पर फेले हुए तो याद रखेगा और अच्छी लकड़ी बानी जाती है सागोन की तो यह भी आप लोग याद रखेगा इसमें सागोन होगा इसमें यह ओप्सन ठीक रहेगा रानी लच्छी वाई की समाधी किस नगर में है और आप देखे बनारस में इनका जनम होता है जहासी में इनकी साधी होती है रानी लच्छी वाई की और ग्वालियर में इनकी समाधी देखने को मिलेगी फूल बाग के पास ग् 19 नवंबर 1828 में बना रस्मेन का जनम हुआ था, 18 जून 1859 को इस सहीद हो गई दी ग्वालियर में, ठीक है? जो सिंधिया पर आप देखते हैं, सिंधिया घराने पर इन्हें खतम करवाने का अरोब भी लगता है, दगा देने का अरोब भी लगता है. मदपदेश के किस चित का नाट काठी है, भगेलखन, बुंदेलखन, मालवा, निवाड, बताईए, क्या लगा होगे इसमें, निवाड का होगा है, किसका काठी मदपदेश के निवाड चित का लोग प्रिये निथ है, यह जरूर याद रखिएगा, निवाड का, डी ओप्शन ठीक है, मदपदेश का एक मात गांजा उत्पादक जिला कौन सा है, गांजा जो पीने के गाम आता है न, लोग पीते हैं, मंदला, खरगोन, बैतूल, खर्णवा, बताईए, इसमें खरगोन होगा, क्या होगा, खरगोन होगा इसमें, ठीक है, अंगला कुशन है मदपदेश के मैं स्थित खजुराहो के मंदिरों का निर्माट किस मंस के सास कोने करवाय था, खजुराहो के मंदिरों की बात हो रही है, यह चातरपूर जिले में पढ़ता है खजुराहो, तो खजुराहो को इसके अलंकित मंदिरों की वज़ए से आप जानते में हैं, तो ये भी आप लोग याद रखेगा, और आप देखते हैं कि 1986 में ये उनेस्को की विस्षदरार धरोवर इस्थल में भी जोड़ा गया था, नौसुपचास से दस सो पचासी सभी के बीच बनवाय गये हैं, तो इसमें आप देखेंगे कि ये आपके चोल होंगे, चालोक होंगे, चल्देल सासक होंगे, C-Option ठीक है, काना किस लिए किस बस राष्टी उध्यान बना था? काना किसली किस बास राष्टी उद्ध्यान बना था यह आप देखें एक जून 1905 को इसे काना नेसनल पार्क बनाए गया था 1973 में काना टाइगर रिजर बनाए गया था और ये दो जिलों मंडला उबाला गाट में आप लोगों को देखने को मिलेगा तो इसमें 1905 होगा C option ठीक है अंगला question है मदपिदेश में सिचाई का सबसे प्रमुक साधन कौन सा है नलकूप, नहरे, रहट या कुए और मदपिदेश में सरवादिक सिचाई, कुए वो नलकूप से होती है ठीक है इसके बाद आप देखी नहरों तालावों से होती है यह भी आप लोग याद रखिएगा और मदपिदेश में सरवादिक साधम 1923 में बेन गंगा नहर का निरिमार बाला गहर जिले में हुआ था ठीक है तो इभी आप लोग याद रखिएगा नलकूफ और कुए है और नहरे दूसरे नमबर पर आती है ठीक है तो इभी याद रखिएगा पिदेश मंदपिदेश की परयाटकों का पिरमोख आकरसन का केंद खजराहो की मंदिर निमलिकित में से किस जिले में है विदीसा चतरफूर रीबा पन्ना तो खजराहो आपको चतरफूर जिले में देखने को मिलते है तहां चतरफूर में है अंगला कुशन है निमलिकित में से कौन सा इस्थान समराट अचोक से संबन दित है भार थरी गुपा है बावन कजा मौती महल ये साची का इस्तो साची आप लोग देखते है मौरिकाल का समराट था ना अचोक उसी की बात हो रही है साची मद्विदेश में आपको देखने को मिलेगा तो ये भी याद रखेगा ये उनेसको की विससे धरोवा रिस्तल में जोड़ा गया है ये आपको पहले भी बता दिया भौपाल जवलपूर इंद ग्वालियर इंद ओर तो ये जवलपूर में आपको देखने को मिलेगा भी ओप्सन ठीक है मद्विदेश में किस जिले की जनसंक्या में अनुसूचित जनजातियों का सरवाधिक पितियसत है मद्विदेश में किस जिले की जनसंक्या में अनुसूचित जनजातियों का सरवाधिक पितियसत की मामले में पूंच रहा है तो आप देखें मद्विदेश का अधेक्तम अनुसूचित जाती पितियसत बाला जिला उज्जयन है समीधान के अनुचेद 342 से एक में सुचिवत आदम जातियों अनसुचित जजातिया कहलाती है ठीक है और अफीका के बाद भारत में जनजातियों के मामले में दूसरा इस्तान है 2011 की जनकरना के इनसार भारत में जनजातियों का 38.6 जबकि मद्विदेश में अगर आप देखें तो 21.10 परसेंट है सबसे जानद आपको देखने को मिलेगी मद्विदेश में जनसंक्या की सरवादि संक्या और सरवादिक पेकार दोनों हैं और यह भी आप देखेंगे और मद्विदेश में जनजातियों की बात किरें तो राज जी के सभी जिलों में जनजातियों करने बासते हैं और लेकिन संक्या में अंतर है तो यह भी आद रखेगा सरवादिक जनसंक्या जनजाति की आप देखेंगे 12,824 धार में जबकि सरवादिक पितीसत अली राजपुर में आपको देखने को मिलेगा और से से की चिलों में जनजाति बहुत मामूली संक्या में आपको देखने को मिलेगी तो एक काम आप लोग कर सकते हैं सबसे जाना यहाँ आप देखें भील है जनजाति मद्वदेश भारत की तीम बड़ी जनजाति हैं भील आप देखेंगे 46 दिसमलो 46 दिसमलो आप देखेंगे 18 लाग गौन्ड आप देखेंगे 43 दिसमलो 57 लाग और कोल आप देखेंगे 11 दिसमलो 16 लाग है तो यह भी याद रखेगा और इसमें आप लोग देखेंगे अगर आपका ओप्सन इसमें अगर धार नहीं है तो जाबू आप लोग जरूर बोरहानपूर वालियर और संगबाद कांकेर तो इसमें बोरहानपूर लगा देंगे मद्विदेश में सरवाद एक सोयावीन चित कहां रीवा पन्ना पठा नर्वदा घाटी बुंदेलकंड मालवा तो यह आपको बाता दूं कि कहां है किस चित में पाई जाता है मालवा चित में ही आप देखते हैं सबसे जान्य डी ऑप्षन है ज है अंगला है मद्विदेश के पिता मुकमंत्री कौन थे मद्विदेश की पिता मुकमंत्री की बात होरही है कीव मिनेस्टर की तो इसमें पंडित रभी संकर सुकल के लासनाच कट जो डॉक्टर संकर दयाल सरवाइन में से कोई नहीं तो दाए रभी संकर सुकल लगा देंगे आप लो और भारती राष्टी कॉंग्रेस के थे पहले कॉंग्रेस से ही हुआ करती थी और पहली महला मुक्वंद्री कौन थी मद्विदेस की यह आप लोगों को बताना है मद्विदेस की निमलेकित नदियों में से कौन सा ने दी उत्तर से दच्छिन की और बैती है उत्तर से दच्छिन चम्मल केन काली सिंद ने मैसे कोई नहीं तो इसमें आप दिखें कि कैन होगी, क्या होगी, कैन होगी, कैन होगी, कैन नदी, यह अमना नदी की एक उप नदी या सहाइक नदी है, कैमोर सेंखला कटनी जिला से निकलती है, यह अमना में मिल जाती है, निमली कित्म से कौन सा जला है बाला घाट बैतूल सीधी और एक आपका है इसमें रीवा बताईए तो इसमें क्या लगाएं मद्धदैस में लुन एसमें लगारा मद्धदैस के जबलूर बंडला बाला घाट और विदीशा जिलों में लोहेस को देखने को मिलेगा तो इसमें आप लोग बाला लगाट लगा देना, यह ओप्सन ठीक है अंगला कुशन है मद्धपदेश में जनसंक्या की दिरिष्टी से सबसे बड़ा नगर निमलिखित में से कौन सा है, ग्वालियर और जन इंदौर भोपाल जनसंक्या की दिरिष्टी से पूँच रहा है, तो सबसे बड़ा नगर पूच रहा है, तो आप देखेंगे कि यह इंदौर आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्या है इंदौर, C ओप्सन ठीक है इसमें मद्धिदेश का पिथम पर्यावर्ण नियाले कहा है इसते थे, पर्यावर्ण नियाले की बात हो रही है, मद्धिदेश में का सबसे बड़ा पिथम पर्यावर्ण पिथम पर्यावर्ण नियाले की बात हो रही है, तो आप देखेंगे कहा देखने को मिलेगा, भोपाल में देखने को मिलेगा है, D option है, मद्धपदेश में मैगनीज उत्पादित करने बाले निमलिकित में से कौन सा छेत है, मद्धपदेश में मैगनीज उत्पादित की बात हो रही है, रीबा, जवलपूर, छिदवाडा और पन्ना, और आप देखे, यह आप लोगों को, मैगनीज खदान बालागाट जिले में देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, लेकिन इसमें क्या लगाओगे अभी, आप लोग क्या लगाओगे इसमें, देखे, मैगनीज उत्पादन में प्रमुक जिले मद्पदेश में, अगर आप देखे, तो बालागाट छिदवाड़ा जबवा जवलपुर लगाओगे, ठीक है, लेकिन आप देखे, आयोग ने चिदवाड़ा माना है इसमें, लेकिन वैसे जवलपुर भी हो सकता है, लेकिन आप देखे होगा थोड़ा बहुत कम जादब, तो इसमें चिदवाड़ा अपके ल होता है बताईए चेदवाड़ा जबलपुर बैतूल और ग्वालियर तो आप देखते हैं कि बताईए इसमेंसे आप देखेंगे जबलपूर होगा आपका चाहोगा जबलपूर होगा यहां आप लोग देखेंगे अंगला कुशन नम्हाद्प्देश की और मिला परियोजना और मिला पर योजना की बात हो रही है तो यह आप देखेंगे उडिसा, महराज, उत्तर प्रदेस, विहार, तो और मिल से चाही पर योजना भारत की नदी, गाटी पर योजना या मद्थ पर योजना जो च्छतरबुर, कानबुर मार्क पर और मिल नदी पर बनी हुई है तो तेल का उतबादन होता है, मंददीब, पिलू, खेडी, पितंपुर मक्सी, तो इसमें क्या लगाऊगे, तेल का उतबादन होता है, और मददेश में सुयावीन के राष्ट ब्यापी उतबादन में पहली स्थान पर, और सोयावीं से तेल निकालने का कारखाना कहा देखने को मिलेगा? मंदधीप में देखने को मिलेगा, सिवनी में भी है, ये भी आप लोग याद रखेगा. अंगला कुश्चन है मारे सामने, मंदधीप मक्सी और आप देखेंगे, मक्सी मेग नगर. तो आप लोगों को इनने में मालू होना चाहिए, कि आपका पीथम पूर होगा. बी ओप्सन ठीक है. मदधीप में किस नगर का प्राचीन नाम अवंती है, इंदोर दतिया विदीसा उज्जेन. तो आप देखेंगे कि अवंती की बात हो रही है, प्राचीन नाम अवंती उज्जेन का है. अंगला कोईशन है हमारे सामने, मदधीप का राजबेक्च क्या है, मदधीप का बरगद बबूल सीसम और फीपल तो आपको बता चुका हूँ, बरगद है, इसमें बरगद लगाओगे, पीछे बता चुका हूँ. चुक के कर्मा-नेत किस जाती से संबंधी थे? बील, गोल, मारिया और यह आप देखेंगे, गौण. तो यह आदिवासी नेत कर्मा-पुझा की सरद्ध काली इंतिवार के द्वरान यह नेत Gourdvana की लोग संस्किति से संबंधा थे. तो यह आप देखेंगे गौंड में देखने को मिलेगा, ठीक है? तो यह भी आप लोग याद रखेंगे, इसमें गौंड होगा आपका, गौंड ने जन जाती है ना, उसी की बात हो रही, मद्धिदेश के किस पुलिस महाविध्यालय में? पुलिस महाबिध्याले हमें अपराद अनुसंधान का पिसिख्टरण दिया जाता ही, ये मद्धेश में निमलिकित मैं से आप देखे, कहां सागर है या आप देखे इंदोर है या जवलपुर रीवा, तो आप लोगों को बतादू कि सागर में आप लोगों को देखने को मिल अधिवासियों का जाबुआ, बालागाट, मंडला, खंडवा, तो यह आप देखेंगे कि जाबुआ में रहती है जन जाती भगोरिया नित तो यह आधिवासियों का है जाबुआ लगा देंगे इसमें और MP के आधिवासि बहुल इलाकों में भगोरिया की धूम होती है जग जग भगोरिया मेला लगता है आधिवासि लोकसंगीत का रंग्मंच, रंग्चरम पर यहां नजर आता है चली अंगला कुशन है, मद्पिदेश फिल्म विकास निगम की स्थापना कप की गई थी? मद्पिदेश फिल्म विकास निगम की स्थापना कप की गई थी? बताईए इसमें आप लोग क्या लगाओं के? उननीस तो बहत्तर, उननीस सो असी, उननीस सो इक्यासी, उननीस सो च्यासी, तो आप देखेंगे की उननीस सो इक्यासी होगा, उननीस सो इक्यासी होगा C option विल्कुल ठीक है, मद्पिदेश में एसवाग स्टेडियम कहां देखने को मिलेगा? एसवाग स्टेडियम कहा है इंदोर भुपाल जवलपुर या आप देखेंगे कि आपका सतना तो ये भुपाल में देखने को मिलेगा आपको कहा है भुपाल में देखने को मिलेगा मद्विदेश के किस सिस्तान पर जोगेशुरी देवी का मेला आयुजित होता है जोगरिसी देवी का मेला चनेरी मान्डेर पोर्सा गोगरा मद्विदेश के गुना जिले के चनेरी में अतिपराचिन काल से आयुजित हो रहा है और इस मेले से जुड़ा एक किस्ता भी है कि जिसके अरुसार चनेरी किसा सक जागेशुर देवी के भक्ते थे तो इसमें ये ओप्सन ठीक रहेगा हर मेले से आप देखते कहानी तो जुड़ी रहती है अगला कुश्चा ने मदपदेश के किस नदी पर बोधगाट जलविद्धूत परियोजना है मदपदेश के किस नदी पर बोधगाट जलविद्धूत परियोजना इस्थेत है यह आपको बता दू कि मदपदेश सासन ने बस्तर की इंद्रावती नदी पर उननीस सो पैसर्ट चासर्ट में पनवेजली पैदा करने के लिए 6 एकाईया इस्थापित की थी तो बोधगाट परियोजना इंद्रावती नदी पर आपके देखने को मिलेगा यह आप देखेंगे कि आपका B option take है और यह आप देखेंगे कि इसकी अगर हम लोग इंद्रावती की बात करें तो मदभारत की एक बड़ी नदी है यह और यह आप देखेंगे कि ओधगाम इसका रामपूर से होता है ठीक है उडिसा से और यह आप देखेंगे कि गोदावरी में मिल जाती है चलिए भी याद रखेंगा इसके बारे में इंद्रावती अंगला कोईशन है हमारे सामने पिसिद्ध धुरुपत गायक कुमार गंद्रव किस स्थान से सम्मधी थे खंडवा दिवास मेहर ग्वालियर तो पिसिद्ध धुरुपत गायक आप देखें कुमार गंद्रव कहां से इस्थे थे यह आप देखेंगे कि बताईए इन में से क्या होगा कुमार गंदरप का जिनव करनाटक की धारवार में 8 अपरेल 1924 में हुआ था पूने में प्रोफेसर देउधर और अजनी बाई मापले माल फेकर से संगीत की सिक्छाली तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे फिरहाल इह बताईए आप तो खंडवा खंडवा दिवास मेहर और ग्वालियर तो इसमें दिवास लगाओगे ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने आदि जन्जाती कौरकू मद्पदेश के किस भाग में मुकता पाई जाती है कौरकू जन्जाती की बात हो री है इसमें आप देखेंगे दच्छिण में उत्तरपूर में आप लोग मद्पदेश के सत पोडा परवद्माला की जंगलों में लगी हुए चिदवाडा, मवासी बैतूल जिले की बहस देही और चिचौली तहसील में होसांगबाद जिले में, भेंड जिले में, खंडवा जिले में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो इसमें आप लोग जरूर याद रखेगा, एक कहां पाई जाती है, दच्छन के जिलों में क पत्तिकार्ता विस्विध्यालाई की स्थापना कहां की गई, पत्तिकार्ता विस्विध्यालाई की स्थापना की बात हो रही है, इंदोर, जवलपुर, भोपाल, और यहाँ आप देखें उज्जेन, तो मद्विदेश की राधानी भोपाल में विस्विध्यालाई के निर होता है दो तेन चार पांच आप देखते हूं कि किस तरह से होता है यह होता है आपका चार से चार से सुरू होता है आप लोग आंगे का अपना बता सकते हैं बुरहानपुर जिला किस जिली से अलग होकर बना है बुरहानपुर जिला किस जिली से अलग होकर बना है मद्विद पूर्वी निबाट खंडवा से अलग करके बनाया गया था और बुरहानपुर इसका मुख्याला देखने को मिलेगा और बुरहानपुर नगर मद्वदेश में तापती नदी की किनारी वसा हुआ है एक खरगौन होगा तो इसमें क्या होगा खरगौन जिले से अलग करके बनाया गया था यह आप लोग याद रखेगा पूरवी निबाट खंडवार से एक खरगौन से बनाता हुआ है बुरहानपुर जिला यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा इसके बारे में यहाँ गुरु द्वारा दरगाई हकीम साही अमाम कई जगे आपको देखने को मिलेगी यह आप लोगों ने सुना होगा 15 अगस्त 2003 में बौस सम्ति की सिफारिस पर तीन जिले बुरहानपुर को खंडवा से अलग किया गया था उसी समय अनुपुर को सैडोल से और असोख नगर को गुना से ठीक है तो यह आप लोग याद रखेगा इसमें आपका खंडवा होगा क्या होगा खंडवा होगा तो गुरहानपुर खंडवा जिले से अलग करके बनाया गया था मद्द्देश की बढ़वानी में किस धरम की अनुवाईयों का तीस इस्थल बावन गजा देखने को मिलेगा हिद्दु मुसलिम बहुत जैन इसाई बहुत जैन किसका है तो यह आप देखेंगे कि जैन का है किसका है जैनों का है डी ओप्सन ठीकेस में अहांगे चलते हैं हम लोग अंगला कुशन हमसे पूछ रहा है यह कह रहा है कि मद्देश में पहली बार राष्टपती सासन कब लागू किया गया था राष्टपती सासन की बात हो रही है माद्य बिदेश में पहली बार राष्ट पती सासन कब लागू किया गया था 4 अगस्त 1970, 17 फरवरी 1980, 6 अक्टूबर 1983, 30 अपरेल 1970 को और आपको बता दूँ अगर देखे 29 अपरेल भी दिया गया 30 अपरेल कीज़ेगा अगर ऑप्शन 39 अपरेल है तो वो भी लगा दियेगा धृफर संगीत का जनम मत्पदेश के किसनागर में हुआ मेहर ग्वालियर और खंडबा भोपाल इतियास दुरुकेंद का निर्माल मत्पदेश सरकार ने भोपाल में 1921 में कराया था यह एक धिक अभि असोग्ञी बाच के उफिलिम निर्मात अ मनी कोल की प्रेयास द्वारा हुआ था और इसमें अगर हम लोग ग्वालियर दिया गया है kya डिया गया है तो ग्वालियर लगा दीजेगा यह आप देखें उन पर रहता है किया रहता है आयोग पर रहता है आयोग जिसे सही माल ले अगर भोपाल को सही माल लेता तो उसे भी तो इसमें ग्वालिय लगाईगा उज्जे नगर किस तरह नदी के किनारे बसा हुआ है पीछे आपको बताया था ये छिफरा, ताप्ति, नर्वदा और सिवना तो ये आप सभी जानते हैं कि छिफरा नदी के किनारे वसा हुआ है मद्विदे से में वहने वाली एक नदी है ये छिफरा नदी ये उप्सन होगा और इतिहासिक नदी है भारत की पविट नदीयों में से एक है उजन में कुमका मेला इसी की नदी के किनारे लगाता है और इंदोर की उजनी उजन कुन मुंडला गाहों की काकड़ी बढली नामकिस्तान से निकलती है एक सो चार्वे किलो मेटर वहने के बाद मनसौर में चमल नदी में मिल जाती है खान नदी और गंभीर इसकी साहिक नदीया है मद्पदेश का एक मात श्टॉक एक्चेंज इंदोर है इसे किस वर्स इस्थापित किया गया 1937,1947,193,1954 तो बताइए मद्पदेश का एक मात इंदोर है एक्चेंज इंदोर की बोत तो यह आप देखेंगे कब से शुरू किया गया था यह आप देखेंगे बहुत पुराना है आप देखेंगे क्या है बहुत पुराना है और इसमें आप देखेंगे कि 1930 का बताएजाता है कि 1930 में यह हुगा था शुरू सी ओप्सन बिल्कुल ठीक है इसमें तो इसमें आप लोग लगा देँगी, चलिए यहांगे चलते हैं, अंगला गुश्यान प्राचिं काल में अवेत किला किसे माना जाता था, असीरगड का किला, अजयगड का किला, ग्वालिर का किला, इन में से कोई नहीं, जिसे भेढ ना सके, अवेत किला, और असीर गड़ के अगर हम लोग किले की बात भी करें न तो ये कहां देखने को मिलता है एक इतिहासिक खिला है असीर खिला बुर्हानपूर जिले में देखने को मिलेगा तो ये भी याद रखेगा ये वलुआ पत्थर से 14 भी सद्दाब दी में बनाये गया था आसा अहीर के द्वारा अहीर राजाओं के द्वारा ये ओप्सन ठीक है नर्बदध नदी किस जले में को मिलेगी तावा बान परियोजना तावा नदी पर आपसंगा पर बनाए गया तावा नदी भी मद्धपदेश की प्रिमुक्सा एक नदी है, इसका उद्गा मद्धपदेश के होसंगा बजलिस्त के पचमडी के भादेव परवत सिंखला की काली भीत पहाडियों से होता है, ठीक है, नरदबदा में मिल जाती है, मद्धपदेश में सबसे बड़ा रेलवे जंक्सन कौन सा है, कटनी इटारसी रतलाम भूसावल, बताईए, इसमें कौन सा लगाओगे, इसमें आपका, यह आप देखें कि कटनी जंक्सन छेतफल की दिरिष्टी से मद्धपदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्सन है, और सबसे बड़ा आप देखी कटनी इटारसी को माना जाता है, ठीक है, तो यह आप लोग जरूर याद रखाईए, कई बार गुश्चन सा आप देखते हैं, कई बार फूच लेते हैं, कटनी भारत के सबसे बस तरेलवे जंक्सनों में से एक भी है, लेकिन इटारसी आप देवास इंदोर, और आप देखें इतका अगर मालवा की पठार की बात करें, भुपाल, गुना, रायस, सागर, विदीसा, देवास, सेओर, उज्चन, साजापुर, इंदोर, रतलाम, जहार, धार, जहाबुगा, मंदुसों, राजगर, नीमच आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जबलपूर इसमें नहीं होगा, तो जबलपूर अलगा देना, अंगला कुश्चन है हमारे सामने, मद्ध विदेश का सबसे अधिक निचला चित कौन सा है, बुंदेल खन, बठार, वगेल खन, मालवा, नदी, या आप देखेंगी, कि नर्वदा, नर्वदा सौन घाटी, सक्च से निचले बात हो रही है, यह चेतिकी, बताईए, मद्ध विदेश का सबसे निचला इस्थान, नर्वदा सौन घाटी को बताई गया है, और मद्ध विदेश का सबसे उचला इस्थान, धूपगर, पहाड़ी, पच्चमडी को बताई गया है, ठीक है, लेकिन आप देखेंगे, कि कही जगए, आयोग ने, परसे यहाँ आप खंडे के पठार को बता दिया है, लेकिन नर्वदा सौन घाटी आप देखेंगे सबसे नीचे, आप लोगों को देखने को मिलेगा, यह अकिगत भी है, नर्वदा सौन घाटी, सब अजीब अजीब है, और मद्ध विदेश में कौन सा राष्टी उद्यान सबसे पहले इस किसली, भॉबाल, माधो, या फासिल, तो आप देखेंगे कि इसमें आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा, सबसे पुराना, कहना किसली ही देखने को मिलेगा, कहना किसली, ठीक है, यह 1905 में स्थाफित हुआ था, और 940 वर किलुमीटर में फैला हुआ है, ए उप्शन ठीक है, इसमें, पन्ना में किस नदी द्वारा बनाएगे, धेल से हीरे पिराप्त होते हैं, हीरे, पन्ना, दुनिया बर में फैमेश है, हीरे के लिए, भागेन, पन्ना, नदी, यमना, मोरहन, निद्दी, इसे भागेन नदी के नाम से भी जानते हैं, भागेन या भागेन, चलिए तो इसमें आप लोग, ए उप्शन लगा दिना, पन्ना, देखिए जिले में सबसे, आप देखिए एक मात अगर जिले की पूछे हीरा में, तो भारत में पन्ना ही है, मत्विदेश में बाग के सिकार पर पूर्पिती बंद कब लगा, क्योंकि आप देखे रहे हैं, बागों की कमी को देखते हुए किया गया, कब लगाए गया, 1989, 1970, 1971, 1972, तो आप देखेंगे कि मत्विदेश आसन ने 1971 में सेप्टमबर महिने में लगा दिया था, पूर्पिती बंद लगा दिया था, अगर 70,71 नहीं दिया गया है, 70 दिया गया है, तो 70 लगा दिजेगा, ठीक है, अंगला कुष्य ने भोपाल की विसाल जील किसने बनवाई थी, भोपाल की विसाल जील किसने बनवाई थी, राजा भोच, होसंगाबाद, होसंग साह, दलफत साह या आप देखें महीसमत लोक्रिय रोप से भोच, पाल या भोच के बांध से लिया जाता है जो महान बांध अब भोपाल सहर की जीले अब कहा जाता है कि इसे धार की परमार सासक राजा भोच द्वारा बनवाए गया था राजा भोच के द्वारा, ऐसा कहा जाता है अब किसने बजनवाए था, यह कहपाना बड़ा मुस्किल भी है अंगला कुश्चन है, महा कभी काली दास का सम्मद किस सहर से है महाकवी कालिदास का संबन्द, किस सहर से है, उज्जैन महिसमती, या विराटपुरी या इंदौर, बताइए, विराटपुरी इंदौर, तो मुझे लगता है कि इसमें मालू होगा उज्जैन विक्रमादित की राध्धानी थी, वैसी कालिदास की नगरी के नाम से भी आप जानते हैं, कालिदास, तो इसमें आप लोग यह उप्शन लगा देंगे, कालिदास की कविताएं आप लोगोंने पड़ा होगा, तीसी चौती सदापदी के गुप्त समराज के संसित भासा की महान कवी थी, अभी ग्यान सकुंतलम, रितु संगार मेग दूतम, ये सभी एंपायर में आप देखिए, देखने को मिलेंगे, किसिद उदैगिरी की गुफाएं कहां देखने को मिलेंगे, विदीशा, जबलपुर, होस्तंगबाद धार में, किसिद उदैगिरी की गुफाएं, उदैगिरी की गुफाएं मत्विदीशा जिले में आपको देखने को म यह सिलाओं को काट कर एक तरह से बनाया गया है, हिंदु मंदिर और चित सुरक्षित यहां देखने को मिलेंगे, मद्धिदेश के किस स्थान की साढ़ियां पर सिद्ध है, चंदेरी और जैन, ग्वालियर भुपाल, तो यह तो आपको मालू होगा कि चंदेरी की साढ़ियां पर सिद्ध हैं, मद्धिदेश का सरवादी भाग किस रेल्वे से सलावनवित होता है, मद्ध रेल्वे, उत्तर पूरवी रेल्वे, उत्तरी रेल्वे, तो आप देखेंगे मद्ध रेल्वे से, अंगला कुशन है हमारे सामने, मद्ध पिदेश में पुलिस याता यात पि सीक्षन सस्तान कहा है भोपाल खंडवा या आप देखेंगे कि आपका रीवा सागर इसमें आप देखेंगे क्या होगा भोपाल ही होगा बहोपाल संभाग में निमलिकित में से कौन सा जिला नहीं है भोपाल संभाग में कौन कौन से जिले हैं सबसे पहले तो यही मालू भोपाल विदी सा, रायजैंस, और राजजगर तो होशंगा बाद नहीं होगा ठीक है जब होसांगाबाद आप देखते हैं होसांगाबाद संभाग में पड़ता है तो इसमें आप लोग B option लगाएंगे क्या B option लगाएंगे आप अंगला कुशन की तरफ चलते हैं हम लोग अंगला कुशन हमसे कह रहा है मंडला किले के चारों और किस नदी का घेरा है नदवा नदी चंबल नदी महा नदी सौन नदी मंडला किले के चारों और किस नदी का घेरा है तो सुरक्षित रहता होगी है यह किला नदी को फार करना होता होगा तभी आप देखिए यहां अकमड होता होगा तो नर्दवदा नदी होगा इसमें यह option ठीक रहेगा इसमें भारत के किलों का रतन मद्कदेश के किस किले को कहा जाता है ग्वालियर के किले को अजैगर के किले के राय सेन के किले को तो यह आप देखेंगे ग्वालियर के किले को कहा जाता है किसे ग्वालियर के किले को कहा जाता है इसमें आप देखेंगे यह option बिल्कुल ठेक है यह ग्वालियर दुरक ग्वालियर का सरगा प्रमु प्राचीन सूरजकुंड के लिए में इस्थित देखने को मिलेगा। और आंगेचल कर राजा मान सिंग तॉमर ने मान मंदिर महल का निर्माड करवाया था। बहुत इकला की उतकेष्ट नमूने मद्गदिस में कहां देखने को मिलते हैं। सांची रतलाम भोपाल पचमडी है। तो बहुत इकला का राज सांची में देखने को मिलेंगे। अंगला कुशन है हमारे सामने करेंसी चापा खाना कहां इसते थे देवास उजन ग्वालियर या आप देखेंगे कि रतलाम तो देवास में चपते हैं नोट ठीक है करेंसी की बात हो रहे हैं। नेमलेकित में से कौन सा जिला और देव की द्रिष्टी से सरवादिक बिक्सित है। अंगला कुश्चन है मद्पदेश का कौन सा भाग उद्योग धंदों की द्रिष्टी से अधिक बिक्सित है। बगेलखंड पूरवी पठार मद्ध भाग बंदेलखंड बताईए। इसमें अगर हम लोग देखे न तो देखे बगेलखंड को बताया गया है। तो बगेलखंड आप लोग लगा दे ना। अंगला कुश्चन है निमलिखित में से कौन से किस छेत की खान से हीरा निकलता है। बिलोधी, सिंगरॉली, मजगवा या जिल मिली। तो यह मुझे लगता है कि आप लोगों कुमालो होगा और आपने लगा भी दिया होगा। मजगवा ठीक है। अंगला कुश्चन है निमलिखित में से कौन सी नदी पचमडी की महादेव परवस्ते निकलकर नर्वदा नदी में मिलती है। बैन गंगा बनास हासो तवा नदी तो तवा नदी है। क्या है तवा नदी है। सिकॉर्टी पिपल मिल कहां इसते देखने को मिलेगा। कहां है नेपानगर देवास अमलाई या होसंगाबाद तो होसंगाबाद में देखने को मिलेगा। दा नेशनल लिवजप्रेंट एंड पिपल मिल्स नेपानगर किस जिली में इसते थे। किस जिली में इसते थे। यह आप देखेंगे कि अभी ही के समय अगर हम लोग बात करें नेपानगर। तो यह बुरहानपूर में पढ़ने लगा है कि इसमें पहले खंडवा में पढ़ता था। तो पहले आप लोग अगर खंडवा दिया गया है बुरहानपूर नहीं दिया गया तो खंडवा लगा सकते हैं। निमलेकित में से कौन सा युगम असत्त है तो तीन तो सत्त होंगे एक असत्त होगा वही असत्त आपको चुल लेना है। एलेक्टोनिक्स कॉम्पलेक्स इंदौर, क्रिसी कॉम्पलेक्स छेदवाड़ा, हाइटेक कॉम्पलेक्स ग्वालियर, चर्म कॉम्पलेक्स देवास। तो आप देखेंगे हाई-टेक कॉंपलेक्स गुवालियर में नहीं है तो यह आप लोग याद रखें बाकी आपका विल्कुल सब सही हैं आप देखेंगे तो इसमें C ही लगाओगे और क्या लगा सकते हूँ अंगला कुशन है हमारा मदविदेश के किस विश्विध्याले की नाम बदलकर सुफिसिद्धिक रांतिकारी मौलाना अबरकुलतुला की नाम पर रखा गया था यह आप लोगों को कहां देखने कुमलेगा भुपाल विश्विध्याले की बात हो रही है बर्कुत अल्ला भी सुविध्याले की नाम से आप लोग जानते हैं न, समारो उनके आयोजन इस्थल का कौन सा जोड़ा असत है, तांसेन संगी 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 नेमलेकेत में से कौन सा जोड़ा भी मिल है, जोती लंग, अमलकंटक, उदैगरी की गुफाएं, विदीसा, जहाजमल, मांडव, भर्दगी की गुफाएं, यह आपको कहां देखने को मिलेगी, उज्जैन में, बताईए, यह जोती लंग कहां देखने को मिलेगा, और आप देखेंगे कि भगवान के, भगवान सिफ की पवित्त बारे जोती लंग है, और इसमें अगर आप लोग देखें न, तो कहां कहां हैं, यह भी आप लोग देख लिजे, सौमनाच जोती लंग गुजरात में देखने को मिलेगा, मलिकारजुन जोती लंग आंध्पिदेश में देखने को मिल जाएगा, महाकालिसो जोती लंग मद्पिदेश में मिलेगा, ओंकारिसो जोती लंग आपको मद्पिदेश में देखने को मिलेगा, तो इसमें आप लोग देखेंगे यह उप्सन लगा दोगे बाकी आपके उद्याइड गुपाएं कहा है यह आप लोगों को विदीशा में देखने को मिलेगी और जहाज महल कहा है यह आपको मांड़ो में देखने को मिलेगा मांडू में और भारत किरी की गुफाएं इप उज्जेन में देखने को मिलेगी महाकाल मंदिर से आप देखेंगे पांच किलो वीटर दोर देखने को मिलेगी तो इसमें ए ओप्सन लगा दिया होगा अपना मद्विदेश के उचनियाले जवलपूर में इस्थेत है इसके दो खंड़ बीट है इन दोर में दूसरा बता चुका हूँ ग्वालियर में आप लोग लगा देखेंगे अंगला कुश्यन है आपके सामने प्राक्तिक गेस पर आधारी देश का पितम और ओवरक सैंद मद्विदेश के बीजय पूर नामकिस्थान में इस्थेत है स्थेहोर, राजगड, गुना या सागर तो यह आप लोगों को गुना में देखने को मिलेगा मद्विदेश का एक जिला भी एक गुना सफेद सेर मद्विदेश के किस राष्टी उद्ध्यान में पाई जाते है जिसकी सफेद सेर की बात हो रहे है यह पैंच राष्टी उद्ध्यान, बांदावगड राष्टी उद्ध्यान या कांकी राष्टी उद्ध्यान, या मादाव राष्टी उद्ध्यान तो यह आपको बांदोगण राष्टी उद्ध्यान में देखने को मिलेंगे और सफेद सेरों के लिए एपिसेद है और बांदोगण राष्टी उद्ध्यान की बात करें तो 1968 में स्थापित हुआ था यह उमरिया में देखने को मिलेगा और इसका चेटपल देखें तो 1536 बर किलोमीटर में फैला हुआ है सफेद बागों के लिए जाना जाता है बी ओप्शन ठीक है इसमें निम्ले कितमे से कौन सा जोड़ा सुमलित नहीं है देवास इंद्रावती, उजहन चेप्रा, विदीसा वैत्वा, पंचमडी, तवा तो यह आप देखेंगे कि निम्ले में से कौन सा गलत की पूँच रहा है कि सुमलित नहीं है यानि की असत है तो उजहन के किनारे आप देखते हैं कि उजहन चेप्रा नदी के विदीसा वैत्वा नदी के पंचमडी, तवा नदी के किनारे देखने कुमलेगा तो इसमें ए उप्सन बिलकुल गलत होगा ए उप्सन बिलकुल गलत होगा ए लगा देना अंगला खूशन है हमारे सामने नेमलेखित में से कौन बेमेल है यानि कि आप देखे गलत है तो तीन तो सही होंगे एक गलत होगा राजगाट बांध बैदबा नदीपर गांधी सागरबांध चम्मल नदीपर बर्नाबांध नर्वदा नदीपर बांध सागरबांध सौन नदीपर तो बढ़ना बांद आप लोग देखेंगे न, ये किस नदी पर है, बढ़ना बांद एक सुन्दर जलायसा है भी है, और बड़े छेत पल में फैला हुआ है, ये बढ़ना बांद रायसेन में आप लोगों को देखने को मिलेगा, कहां रायसेन में, तो ये भी याद रखेगा मत्वदेश के रायसेन में, और ये बांद चारों तरफ से पहाडियों से घरा हुआ है, और इस बांद के एक तरफ आपको सिंगोरी, बित बनेजीव, अभ्यारन भी देखने को मिलेगी, तो ये भी आप लोग याद रखेगा, तो इसमें आप देखेंगी, तो इसमें आपका C लगा देना, बाकी तीनों आपकी सही है, निमलेखित में से कौन बेमेल है, यानि कि असत्त है, कफिल धारा, भानगड में, भेडा जलपेपाद, जबलपुर में, चचाई जलपेपाद, रीबा में, दुगदित धारा, अमरकंटक में, बताइए, तो ये आप देखेंगे कफिल धारा, आप लोगों को कहा देखने को मिलेगा जलपेपाद, ये उप्सन विलकुर गलत है, इसमें, जब ये आपको, जलपेपाद, आपको अमरकंटक में देखने को मिलेगा, नरवदा नदी पर बना हुआ है, ठीक है, कफिल दारा, इसलिए आप देखेंगे कि इसमें, आपका A option होगा, क्योंकि A सत्त है, बाकी तीनों आपके सत्त है, अंगला कुशन है हमारे सामने, मद्ध पिदेश के किस स्थान में, ग्रामोदर विस्विध्यालय हैं, जो पूरे विस्व में, अपने धंका पितम विस्विध्यालय की स्थापना की गई थी, यह आप देखिए, सांची और जहन, चित्कूट मांड़ों, तो यह आप लोगों को चित्कूट में देखने को मिलेगा, और चितिकूट का कुछ हिस्सा आप देखी यूपी में पढ़ता है कुछ हिस्सा आपका मदपदेश में पढ़ता है और यह आप देखते होंगे कि किस में पढ़ता है आपके सतना जिले में पढ़ता है ठीक है मदपदेश में तो सी ओप्सन इसमें ठीक रहेगा आपका आप देखें मत्विदेश में सर्वादिक पाया जाने वाला करेच कौन सा है बैसे दो आप देखें कि सबसे जान्दा कोईला पाया जाता है और मैगनीज के उतपादन में और पिदेश का अदेश में तीसरा इस्तान है इसलिए आप देखें कि इसमें मेगनीज लगा देना आप तो पिदेश में सरवादिक पाया जाता है और कोईला ओप्सन में होता कोईला भी लगा सकते थे अंगला कुशन है हमारे सामने निमलेकित में से कौन दे मेल यानि की असत है मेल नहीं खाता है अमलाई कागज उत्पादन से जुड़ा हुआ है भीमबेट का मेगनीज मजगवा हीरा उत्पादन बेला डिला लो एस्क उत्पादन के लिए तो इसमें आप सभी जानते कि भीमबेट का गोफाएं हैं ना कि ये कोई ख़दान मेगनीज की तो इसमें बी उप्सन आप लोग लगा देने क्योंकि बी गलत है बाकी तीनों सही सुमलेत हैं आपकी सरकार आपके द्वार नामा की योजना पूरे मद्वदेश में कब से लागो की गई थी आपकी योजना आपके द्वार कब की गई थी शुरूए आप देखेंगे कि 20 अपरेल 1991, 15 मई 1989, एक नवंबर 1989 और एक जन्मरी 1991 तो इसमें आप देखेंगे कि कब की गई थी इसमें 15 मई 1989 है 15 मई 1989 की बात हो रही है तो भी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें अंगला कुशन है हमारे सामने बिवाद इसमें नर्बदा, सागर परियूजना के इंतरकत नर्बदा, सागर बांध, खरगोन जिली में कहां निर्माड रथ है कहां देखने को मिलेगा है पुनासा, नोटा, साडोरा या जतारा ये आप लोगों को कहां देखने को मिलेगा पुनासा में ए ओप्सन विल्कुल ठीक है इसमें पुरी उडीसा के कौडाग सूर मंदर के कौडाग मंदर के भाती मद्पदेश के उमरी बमड़ केरा में भी सूर बंदिर है ये स्थान किस जगए देखने को मिलेगा ये विदीसा में है, उज्जन में है, मंदसोर में है, टीकमगड में है तो टीकमगड में ये देखने को मिलेगा कहां टीकमगड में और टीकमगण से अलग करके ही आपने देखा हूगा निवाडी एक नया जिला बनाये गया था, अब ओर च्छा निवाडी जिली में पड़ता है, आदिवासी कला, लोककला और पारंपरिक कला की चित में मत्विते सरकार द्वारा कौन सा सम्मान पृदान किया जाता है? आदिवासी कला, लोग कलाओ और पारंपरिक कला की चित में मद्विदे सासंदोरा कौन सा सम्मान दिया जाता है तांसें सम्मान, कभी एकवाल सम्मान, कालीदा सम्मान, तुलसी सम्मान तो ये तुलसी सम्मान दिया जाता है, कौन सा तुलसी सम्मान है D option होगा इसमें और तुलसी सम्मान की बात करें तो ये 1983-84 में मद्पडिश में गटिप किया गया था अगला question है हमारे सामने बोपाल की निकट मंड़दीप में देश का पितम ऑप्टीकल फाइवर का कारकाना किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया Germany, Sweden या फिर आप देखेंगे Japan या आप देखेंगे कि या आपका Italy तो ये आप देखेंगे कि किस की सहयोग से जापान की सहयोग से ये सुरू किया गया था और ये भारत में अपनी तरह का एक उद्देव है ये पहला तो इसमें जापान जापान की बात हो रही है तो कियो जिसकी राधधानी है जापान की अंगला कुशन है मदपिदेश की सरवादिक उची चोटी 1350 मीटर निमलेकित में से किस भाग में देखने को मिलेगा धूपगड की चोटी मदप उच्चे पिदेश में रीपा पन्नार पठार में सत्पोडा मेकाल सेणी में पूरी पठार में यह आप देखेंगी धूपगड की चोटी की बात हो रही है तो सत्पोडा मेकाल सेणी में आपको देखने को मिलेगी मदपिदेश की सबसे उची चोटी है 1350 या 1352 मीटर उची है और महादेव पहाडियों में देखने को मिलेगी या पचपड़ी में इस्तित है अंगला कुशन है हमारे सामने मदपिदेश में चम्बल नदी का उद्गम इस्तल जानापाव निमलिकित में से किस्चित में इस्तित है सत्पुडा मेकाल सणी रीवा पनना पठर मदब उच्च पिदेश बुंदिल कंग का पठर ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा चम्बल नदी की बात हो रही है ये आप देखेंगे कि मद भारत में आप लोगों को मदब उच्च पिदेश देखने को मिलेगा C option ठीक रहेगा और यह यम्ना नदी की सायक नदी है 1059 किलो मीटर इसकी लंबाई है और यह जाना पाओ पहाडी बिंध्यांचल परवत माला से निकलती है ठीक है महूस बंदपदेश से यम्ना नदी में मिल जाती है तो इसमें C लगा देंगा तापती नदी का उद्गम इस्तल निम्लिकित में से कौन सा है अमलकंटक राजपीला मुलताई जाना पाओ बताईए तापती नदी की बात हो रही है यह भी मदबदेश से ही निकलती है तापती नदी और पश्चिम भार तापती नदी एक खंबात की खाड़ी में गिरती है मुलताई से निकलती है मुलताई मदबदेश से तो इसमें आप देखेंगे C उप्सन बिल्कुल ठीक रहेगा आपका अंगला कुशन है हमारे सामने सीद काल में मदबदेश का सरवादी ठंडा इस्तान निमलेकित में से कौन सा है मंदस और जबलपूर पचमडी ग्वाली अरब सीद काल का पूच रहा है सीद काल का आप देखेंगे पचमडी होगा C उप्सन ठीक है खाम और पक्ची के लिए बिख्याद मंदबदेश का प्रमुक राष्टी उद्ध्यान कौन सा है माधो काना, सैलाना, बांधोगर तो इसमें आप देखेंगे सैलाना आपको देखने को मिलेगा सैलाना राष्टी है उद्ध्यान एक खर्माओर के लिए आप देखेंगे पिसिद्ध अंगला कुशन है मंदबदेश में तेन्दू पत्ता सरवाधिक निमलिखित में से किस उद्ध्यान में प्रियुक्त होता है चन्डा रंगने में, लाग को उद्ध्यान में बिढ़ी उद्द्ध्यान में, गौन उद्ध्यान में नहीं बसा है, नर्सिंग्पूर, होसंगाबाद, मंडला और बुरहानपूर, तो इसमें बुरहानपूर नहीं बसा है, ये भी आपनों याद रखेगा। मद्धविदेश में कौन सी परियोजना उत्तरपिदेश के सहयोग से बनी है, मद्पिदेश की कौन सी परियोजना उत्तर पिदेश की सहयोग से बनी है चम्बल गाटी परियोजना केन बहुत देशी है परियोजना पैंच परियोजना कोड़नाल परियोजना यह आप देखेंगे की सहयोग से बनी है और मद्पभडेस उत्तर्पडेस की ये है कौन आप देखें केन बहुत देश ही है परियोजना भारत हेवी इलेक्टिकल्स लिमिटेट की स्थापना बदकेदिस के किस नगर में की गई थी ग्वालियर, जवालपोर, भौपाल, इंदोर भारत है भी Electricals की बात हो रहे है तो ये भोपाल में आपकी की गई थी कहां भोपाल में और 13 नवंबर 1964 में इसकी स्थापना होई थी भेल की नई दिल्ली में Headquarter देखने को मिलेगा National News National News Print एवं पेपर कारखाने का निर्मान मदवरे से बैसे किस नगर में है हुआ है मंदसोर होसंगाबाद देवास नैपा नगर तो ये आप देखेंगे National News पेपर कारखाने की बात हो रही है तो ये होगा आपका नैपा नगर D option बिल्कुल ठीक है और राष्टी प्रेंट और कागच कारखाने को 25 जनवरी 1947 को साजनेर क्रूप से सामिल किया गया था उद्द्योगिक नगरी के रूम में भी आप लोग इसे जानते है D option रहेगा बास्तु कला की फिर्मुक पोस्तक सम रांगर सूथ के लेका कौन है सम रांगर सूथ के लेका कौन है हैमचंद, हर्स, स्री हर्स, राजा भोज या फिर आप देखेंगे छैमिंद तो इसमें आप देखेंगे कौन होगा राजा तो इसमें आप देखेंगे राजा भोज होगा क्या राजा भोज यानि कि ए ओप्सन बिल्कुल ठीक है इसमें मद्विदिस में सबसे बड़ी अनुसूचे जन जाती कौन सी है अनुसूचे जन जाती की पूँच रहा है अनुसूचे जाती नहीं अनुसूचे जन जाती तो भील मद्पिदेश की सबसे बड़ी अनुसूची जन जाती है कौन सी है भील तो इसमें आप भील लगा देना भारत की सबसे बड़ी जन जाती है यह आप लोग बताईएगा ये मद्धविदेश की सबसे बड़ी जंजाती है और गौंड मद्विदेश की दूसरी सबसे बड़ी जंजाती है ये भी याद रखेगा ये questions भी कई बार पूच लेता है और भील मद्पिदेश के जावुआ, धार, बडबानी, खरगोन, अली, राजपुर जिले में आपको देखने को मिलेगी गौन्ड जिन जाती की बात करें तो बैतूल, होसंगाबाद, छदवाड़ा, बालगाट, सहडोल, मंडला, आदी जिलों में ये देखने को मिलेगी अंगला कूशन है हमारे समने, मद्पिदेश सरकार, लोग कताओं के लिए निमलेकित में से कौन सी फिलोसिप पैदान करती है अलाउद्दीन खान फिलोसिप, अमरिता सेरिगल फिलोसिप, चक्कधर फिलोसिप, स्रीकान फिलोसिप बदाईए, इसमें आप देखेंगे कि क्या बता रहा है, चक्कधर फिलोसिप की बात हो रही है, ठीक है, क्या लगाओ के, चक्कधर फिलोसिप इसमें आप लोग C option विल्कुल ठीक रहेगा और चक इदर फिलोसिफ सास्तिय संगीत में दिया जाता है एक तरह से चलिए आंगे लिए question की तरफ चलते हैं हम लोग डॉक्टर हरी सिंग गौर राश्टिय पुरुसकार गौर राज पुरुसकार मद्पदे सरगाद वारफ किस छेत में दिया जाता है चेकेसा बिग्यान सामाजी बिग्यान इंजिडरिंग बिग्यान आधार भूस सरचना के लिए यह आप देखेंगे सामाजी क्षेत्र में दिया जाता है और डॉक्टर हरी सिंग और बिस्विध्याले वी ए उनिवसीटी भी है आपकी कहां सागर में कराकरेका मद्वदे किस भाग से गुजर्ती हैag पूर्व से पर्श्यम से बाक से या दच्चन से बीच से गुजर्ती है 14 जिलों से जाती है यह आप नीचे बता सकते हैं पहले बता चुके हम लोग नर्वदा घाटी विकास निगम किस बरस गठित किया गया था ये 1901, 1981, 1982, 1983 ये आप देखेंगे कि 9 अगस्त 1985 को नर्वदा घाटी परियोजना का गठन हुआ था लेकिन आप देखेंगे इसमें 1981 में आपका निगम घोसित किया गया था तो इसमें C क्या B ओप्सन खीक रहेगा अंगला कुक्षिन है हमारे सामने नेमली कितमे से मंत्र पेदेश के किस मुख मंत्री का कारकल सब से कम रहा था सब से कम बताईए राजा नरेश चंद डॉक्टर रभी पंडित रभी संका सोकल बीरेंद कुमा सकलेचा गोविन नारायन सींग तो आप देखेंगे इसमें तेरह दिन सींग रहे थे नरेश चंद राजा नरेश चंद यह ओप्सन विल्कुल ठीक रहेगा तो तीरह दिन बनाए गए थे यह आप लोगों को जरूर मालू होना चाहिए इनके बारे में तीरह दिन रहे थे ठीक है और चलिए अंगला कुक्ष्ण देखते है भोपाल ट्रेश डी नामुक पुस्तक की रचेता लेखत कौन है एम अरुन सुवमन्यम कौन यह आप देखेंगे इसकी रचेता है एम अरुन यह आप देखें कि इसमें खुसबंद सींग डेविड वियर एम अरुन सुवमन्यम यह एन की चौपड़ा यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसमें एम अरुन सुवमन्यम की बता रहा है और एक आप देखेंगे इसके बारे में आप लोग बताईए दो तीन दिसंबर उननीस सो चौरासी में हुआ था लेकिन आप देखेंगे कौन सी गयस थी इसका नाम आप लोग नेचे बताईएगा ठीक है मद्विदेश की बहु पितिक्चित नर्वदा सागर परियोजना कब प्यारम हुई थी 20 नवंबर 1987, 18 नवंबर 1987, 19 नवंबर 1987, 17 नवंबर 1987 बताईए यह आप देखेंगे कब हुई थी 18 नवंबर 1987, 18 नवंबर 1987, भी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें अनला कुशेर है मद्विद सरकार द्वारा दिये जाने वाले स्तामानों में कौन सम्मलित नहीं किया जा सकता है तुल्सी सम्मान, कालिदा सम्मान, तांसन सम्मान, आरवट सम्मान तो आपको बतादो आरवट सम्वान नहीं दिया जाता है और आरवट आप देखते हैं कि एक जो तिसविद्ग और गड़ी तक reflection गुप्त काल में ठीक है तो तुलसी सम्वान दिया जाता है कालिदा सम्वान दिया जाता है तांसे लेकिन आरवट दिया जाता है ग्रिजा पिरसाथ को दिया गया था और हीर जी के सव जी को दिया गया था और दूसरा है कालिदा सम्मान तो यह आप देखेंगे कब हुआ शुरू यह आपका 1980 में शुरू हुआ था ठीक है यह 1980 में शुरू हुआ था और तांसें सम्मान की बात करें तो यह आप देखेंगे कि 1950 से शुरू हो गया था ठीक है मत्वदे सरकार में दिया जाता है और आप देखें 1924 में तांसें समारू का सुमाराम हो गया था तो यह भी आप लो याद रखेगा तांसें सम्मान यह आप देखेंगे कि तांसें सम्मान तांसें समारो हुआ था कम यह 1950 से सक्री हो गया था और पहली बार सन 2000 में उस्ताद अब्दुल हामिद हलीम जफर को दिया गया था सिताद उस्ताद थे इनने सन 2000 में तांसें सम्मान तो इनके बारे में याद रखेगा राश्टी पत्तिक्यारता विस्विद्याले संस्तान भूपाल की स्थापना कम हुई 17 मार्च 1980 16 जनवरी 1991 और 16 जनवरी 1990 17 मार्च 1991 बाइए बताएए कब की गई थी? 16 जनवरी 1991 बी ओप्सन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा अंगला कुश्चन है हमारे सामने नर्वदा नदी का उद्गम इस्थल कहा है? जबलपूर अमरकंटक इंदौर भूपाल नर्वदा नदी की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि कहां से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है रेवा के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं खंबात की खाड़ी में गर जाती है तो बी ओप्सन इसमें ठीक है 1312 किलोमीटर है इसकी लंबाई मदपदेश की सीमा को चूने वाले राज्जों की संख्या क्या है? पांच साथ चैस साथ आठ तो आप सभी जानते ही कि 5 है इसमें 34 गर मदपदेश 34 गर उत्तरपदेश, राजिस्थान, गुजरात, महराष्ट पांच है टोटल ठीक है? मदपदेश में चांदनी ताप तापी विद्दुत केंदर निमले कित्म से किस स्थान पर इसताफित हुआ है अमर कंटक सीधी नेपानगर भोपाल बदाएं चांदनी ताप विद्दुत केंदर की बात हो रहे है तो एक कहाँ है? नेपानगर में आप लोग देखने को बिलेगा 1933 में ताप राजि के फिफम ताप विद्दुत केंदर की चंथा के हिसाब से किया गया था तो एड़ नेपा नगर मद्देश के प्रपादबा उनसे संबनी नदियों के जोड़े नीचे नीचे दिये गए हैं इन से में से गलत जोड़ा आपको देखना है कपिलधारा, तापती नदी, धुआधार नर्बदा नदीपर, चचाई बीयड नदीपर और भालकुंड बैतवा नदीपर तो इसमें आप देखें कि कपिलधारा ही होगा, क्योंकि कपिलधारा आपको मालू होगा कि एक इस पर है, नर्बदा नदीपर है कपिलधारा तो इसमें ए लगा देना ठीक है बाकी तिनों सही है मद्विदेश में भेहराओगड के कलात्मक बस्त छबाई का केंद निमलिकित में से कौन सा है बोपाल दमो बालागाट या पर आप देखेंगे की या बालागाट उज्जेन बताईए या आपको उज्जेन में देखने को मिलेगा D option ठीक है मद्विदेश में चरम उत्पादन हितू कारगणा की स्थापना कहां कोई है इंदवर सागर ग्वालिय सीधी मद्विदेश में चरम उत्पादन हितू इस आपको देखने को मिलेगा कहां ये 1981 में मन्दपिदेश बिकास निगम की स्थापना हुई थी और ये ग्वालियर में आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां ग्वालियर में तो C option रहेगा इसमें किस प्राग्तिक भाग में खजराहु इस्थीतत बातें रिवापन्या में बिंदपिदेश में बुंदेलखंड के छेत्म में तो D option आप लोग लगा देना मद्ध पिदेश वा उत्तर पिदेश बिहार इन तीनों राज्जों की सयुक्त परियोजना किस बांध पर आधारी थे? करम नासा नदी, बैतूल बांध, सौन नदी की बार्सागर बांध, रिहंद नदी की रहंद बांध, उप्योक्त में से कोई नहीं बांध सागर या बांध सागर बांध, एक बहुत देशी नदी घाटी परियोजना है, जो सौन नदी पर मद्ध देश के गंगा बेशन में है, यह आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो सौन यानि की बी ओप्सन होगा महू में सैनिक बिद्रो कब भढ़गा था? महू में सैनिक बिद्रो कब भढ़गा था? 1 अगस्त 1857, 1 जुलाई 1857, अठारे जुलाई 1857 और अठाई जुलाई 1857 तो 16 मई यह महू इस्तित गैरिन में ने मई के दूसरी सपता में इंदोर रैसिडेंट पर आकमर करने का निश्य किया था 16 मई 1857 को डिवरेंट को सक्ता की बहु इस्तित सैना बिद्रो प्यारम कर सकती है इसमें आप लोग देखेंगे कि 1 जुलाई 1857 को यह बढ़ा कोठा था मेरत में आप देखते हैं संगराम की सुरुवाद 10 मई 1857 को हो गई थी वे भी याद रखेएगा चलिए भी याद रखना चाहिए तो इसमें आप देखें एक जुलाई 1857 में लगे देने हैं अंगला कुक्षिन है बैतवा घाटी विकास योजना के अंतरगत निकाली गई नहर का क्या नाम है बैतवा घाटी विकास योजना के अंतरगत निकाली गई नहर का नाम क्या है लंगटपूर नहर, हलाली नहर, सिंगापूर नहर, पनचानपूर नहर तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगी क्या नाम है इसका हलाली नहर है इसका हलाली नहर है 1968 में पूरी वुई थी है बैतवागाटी, विकास के उन्तेवर। बिदीसा जिले में कयानवित की जाने वाली एक है हलाली यानि कि इसमें इसमें B option ठीक रहेगा खनेच की दरिश्टी से कौन सा प्राक्टिक चेथ सरवादिक धनी है खनेच की दरिश्टी से सरवादिक सबसे धनी है कौन है सत्फोडा यह आप देखें कि बटार बताईए इसमें से क्या लगाओगे तो इसमें सत्फोडा आप लोग देखेंगे ठीक है यह option ठीक रहेगा इसमें आपका अंगला कुशिन हमारे सामने बगेल खंड चेथ में मुक खेंता कौन सा खनेच मिलता है बाला बॉकसाइड कोईला मेगनीच बगेल खंड की बात हो रही है बगेल खंड में हीरा भी मिलता है यह भी याद रखेगा हिनोता मजगवा उच्छा तो पूर जनपत की अंगोर नामक उसमें तो लेकिन आप देखें कि हीरा इसमें दिया ही नहीं गया है तो कोईला लगा देना बी यह ओप्सन विल्गुल सही है बिक्या ताबा छेत मजाल मलाजखंड किस जिले में इस्तित है मलाजखंड किस जिले में है ए सीवनी सीवनी बाला घाट नरसिंग पूर छेत बाडा तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा बाला घाट में है चूना पत्थर का सरवादी कुत्कनन मत्वदेश के किस जिले में होता है गौालिय धार सीधी जबलपोर चूना पत्थर का यह आप देखें चूना पत्थर में सबसे जाणाज़ सतना में फिर कटनी फिर दमोवाता है दमोवात के रीवा आप लोग देखते हैं ठीक है एक क्रमसा है लेकिन अगर आप देखे कि अगर यह सब नहीं दिये गए हैं तो जबल पर आप लोग लगा देना मंदसौर का किला किस नदी के किनारे इस थे थे महा नदी सिबना नदी चिप्रा नदी तापती नदी मंदसौर का किला किस नदी के किनारे यह आपका सिबना नदी के किनारे हैं सिबना नदी के B option ठीक रहेगा है अंगला question है हमारे सामने निमलिकित में से कौन सा नगर महाकाब काल का नहीं है नगर महाकाब काल का नहीं है बिराटपूरी उज्जनी भोपाल महिस्मिती तो यह आप सभी जानते हैं कि महिस्मती तो है सब उज्जनी है भोपाल नहीं है क्या है भोपाल नहीं है इसमें तत्या टोफी को मद्वदेश के किस इस्थान पर फांसी दी गई थी तत्या टोफी को तो आपको मालोगों को कि तत्या टोफी की बात करें तो इन्हें धोके से पकड़वा दिया गया था और इनका जनम 16 फरवरी 1814 में हुआ था कि अधोरं इन का पूरा नाम था तुरसी उपूरी पिसद उधैगोरी गुपाएं कहा देखने को मिलेगे धार जबलपूर होसंगबाद विदीशा उधैगोरी की गुपाओं की बात हो रही है कहा है यह आप लोगों को देखने को मिलेंगी कहा ये विदीशा के निकट आपको देखने को मिलेंगी कहां विदीशा D option विलकुल ठीक है चौती पांचवी सितापदी में चंदगोप्त बिक्रमादित दुतियने किस नगर जो अभी भी मत्विदेश में है को अपनी राध्धानी बनाया था विदीशा, ओजैनी, भोपाल, ग्वालियर तो ये अब आप देखेंगे किसे बनाया था ओजैनी को ओजैन को ओजैनी को ठीक है अवंती के नाम से भी आप लोग इसे जानते थे मालवा की सासक राज्या भोज ने अपनी राध्धानी किस इस्थान पर बनवाई थी और संगावाद विदीशा धार भोपाल मालवा की राज्या ने कहां बनवाई थी राज्या भोज ने तो धार में और महाराजा भोज ने आप देखें से एक सोजार पच्पन इस भी तक धारपसासन भी किया तो सी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें कला की छित में बद्कदेश के सजनात्मक सेश्क्ता के लिए कौन सा पुरुस्का दिया जाता है कालिदा सम्मान रजनी सर्मा पुरुस्कार एहले आवाई उप्युक्त में से कोई नहीं कौन दिया जाता है इसमें से तो आप देखेंगे कालिदा सम्मान दिया जाता है कला की छित में कालिदा सम्मान अंगला कुशे ने बिक्रम पुरुस्कार किस कार एहतु दिया जाता है बिक्रम पुरुस्कार किस कार प्रोसान के लिए बीता के लिए तो आप देखेंगे ए विक्रम पुरुसकार खेल के छित के लिए दिया जाता है खेल में प्रोसान के लिए ठीक है मद्पदेश सासंद वारा दिया जाता है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा कुशन्स फूस लेता है कई बार मद्पदेश में पितिवर्स अखिल भारती है सास्ती है नित कहां आयुजित किया जाता है भोबाल खजराहू ग्वालियर इंदोर तो यह आप देखते हैं कि कहां खजराहू में किया जाता है चतरपुर जले में मद्पदेश में नाट आदमी कहां आप लोगों को देखने को मिलेगी वो इंदौर इंदौर ग्वालियर भौपाल उजयन तो यह आप लोगों को कहां देखिए मद्ध भारत कला परिशत की स्थाफना 1952 में हुई थी यह ग्वालियर में में मद्धवदेश राज बनने के बाद इसका नाव मद्धवदेश कला परिशत कर दिया गया था ठीक है और लेकिन उजयन में आप लोग देखेंगे से ठीक है यह आप लोग जरूर याद रखिएगा मद्धवदेश में नाटिकाला अकादमी यह आपको कहां देखने को मिलेगी और जैन में चलिए आधिके चलते हैं हम लोग अंगला कुशन साहित सरजन के लिए मद्धवदेश सरकाद द्वारा कौन सी फिलोसिप दी जाती साहित सरजन के लिए के वी फिलोसिप यह आप देखें कि मुक्तिबोद फिलोसिप अमरिता सेरिकल फिलोसिप या रजनी सर्मा फिलोसिप तो बताएए यह आप देखेंगे किस में क्या दिया जाता है यह आपकी दी जाती है मुक्ति बोध फिलोसिप यानि कि आपका B option विलकुल ठीक रहे है इसमें मुक्ति बोध ठीक है B option ठीक है गाजानन माधव मुक्ति बोध का नाम सुने हिंदी सायते से जुड़ी कभी थे उन्हीं की बात हो रही है अंगला कुशन है हमारे सामने वह है कौन सा छेत्र जहां गौंड आदिवासी रहते हैं मालवा का पठार बिंद सत्पड़ा परवसेनी मद भारत का पठार बुंदेलकंड का पठार बदाईए, जहां गौंड आदिवासी रहते हैं, यह कहां रहते हैं, यह बिन्द है, आप लोग देखेंगे, बिन्द सत्पुड़ा परवसेनियों में रहते हैं, ठीक है, तो यह भी आप लोग बिन्द सत्पुड़ा सेनियों में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, यानि कि B option आपका बिल्गुर ठीक है मदपदेश के एक मात तादिवासी मुखमंतरी कौन थे जो मात 13 दिनों तक मुखमंतरी रहे थे बताएए तो आप लोग जानते हैं कि अभी बताया था बेरेंद कुमा सकलेचा, भगवंतराओ मंदलोई, कैलास नाट काट जू राजा नरेश चंद ठीक है उत्तरपूर्वी रेलवी का बेगन बर्क सौप कहां देखने को मिलेगा, कटनी, भोपाल, जवलपूर इमें से कोई नहीं तो आप लोगों को उत्तरपूर्वी कहां देखने को मिलेगा इसका आप लोगों को देखने को मिलेगा रेलवी रिपेंग कारखाना ग्वालियर में देखने को मिलेगा, बेगन रिपियर वर्क सौप सतना में आप लोगों को देखने को मिलेगा लेकिन उत्तरपूर्वी रेलवी का बेगन पूँच रहा है तो ये भोपाल में देखने को मिलेगा, तो इसमें आप लोग भोपाल लगा देए न वी ओप्सन ठीक रहेगा, तो आप देखेंगे कि मद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध होगा तो रक्षा उत्पादन इवो दुखकर्ण अस्तसत कारकाना किस सहर में है नीमच लुहन लुहन्डी कोड़ा जबलपुर महू तो यह आप सभी जानते हैं कि कहां जबलपुर में आपको देखने को मिलेगा नयाईक राध्धानी भी जबलपुर को आप लोग कहते हैं ठीक है अगला कुशन है हमारे सामने देश का सबसे बड़ा बायो गयस सेंद मद्पदेश में कहां देखने को मिलेगा टेकारी जबलपुर के समीर भदबदा भोपाल के समीर मौगंज रीवा के समीर पंचानपूर खंडवा के समीर तो यह आप देखेंगे भदबदा केवी किलब त्रिवभबन किलब गनीश किलब पार्सी किलब की इसकी पार्सी किलब की गई थी यह आप लोग डी ऑप्शन विल्कुर ठीक लगाएंगे पहला भारती किलब था यह पार्सी अठारे सोड़तालिस में किसके लिए थी है किरकेट के तो इसमें डी लगा देना नेमले कित में से प्राचीन गुफाओं बाली परेटन परेटन का इस्थान कौन सा नहीं है मांडू बाग की गुफाएं उदेगरी और एक है आपका कावरा की गुफाएं क्या इसमें कानुवारा की गुफाएं तो मांडो की नहीं आई मांडो की गुफाएं नहीं है इसमें इसमें आप लोग C और A option लगा देना क्या लगा दोगे? A option लगा दोगे मांडो में आप लोग जांज महल भी देखते होंगे चली देख लिटे रहे हैं अंगला question है महस्मती नामक प्राचीन तीर्तिस्तल अब किस नाम से जाना जाता है? सिबनगर महेसर बनिया राज़ूर महेस्मती तो यह आप देखेंगे कि महेस्मती नामक प्राचीन ती इस तल अब किस नाम से जानते हैं इसी महेस्वर की नाम से जानते हैं किस नाम से महेस्वर की नाम से जानते हैं महेस्वर सुने हो ना उसी की बात को यह भी ओप्सन रहेगा इसमें जहांगीर ने अपने बिस्तराम के लिए एक सुंदर महल मद्पदेश में बनवाया था वो कहां देखने को मिलेगा और आईसेन अजैगर सिवफुरी असीरगर तो आपको मालू है यह कहां था यह आप देखेंगे जहांगीर महल मद्पदेश के इतिहास इक स्थान और्चा में एक जहांगीर महल भी है लेकिन इसमें आप देखेंगे कि आपका अजैगर देखने को मिलेगा कहां अजैगर तो यह भी आप लोग याद रखेगा लेकिए इसमें अपने असीर अजैगर विस्तराम के लिए जहां रुपते थे विस्तराम करने के लिए वहीं बनवा दिये तो अजैगर होगा एकमात ऐसे इस्थान का ना मताईए जहां बहुत थे कालीन सिल्वकला की सभी नवूने बिद्धमान है साची असीरगर मुकतागिरी खजरा हो तो यह तो मुझे लगता है कि मालू होगा कि साची ही होगा मद्वदेश में परेटकों का स्वर्ड किस सिस्थान को कहा जाता है खजराओ ग्वालियर साची पचमडी होसंगाबाद में देखने को मिलेगा पचमडी हैलियोडोरस का पिसिद्ध इस्थंबल कहा देखने को मिलेगा हैलियोडोरस का यह आपको बेगम गंज में नसुरूला गंज में दिवास में बिदीसा में और भारत के मद्वदेश के बिदीसा जिले में आदूनिक वेसनगर के पास आपको पत्थनों से निर्मेतिये पिराचीन इस्थम्मेर ठीक है और एलियोडोरस ने कराया था जो भारती उनानी राजा अंतलेकित के सुंग राजा भागबद्द की दरबार में दूठ थे तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे विदीसा ही होगा डी ओप्सन आपका बिलको ठीक है इसमें डी ओप्सन ठीक है सन 1857 की सुतंता संगराम की समय रानी अवंती बाई ने अंग्रेजों को अंग्रेजों सी किस सिस्थान पर टक कर ली थी चैतरपूर सीवनी जैतिया खेरी बताए मंडला की रानी थी ये आप देखे ये खेरी होगा क्या होगा खेरी होगा पीरागना अवंती बाई लोधी और आप देखे 16 अगस्त 1831 में इनकी जनम हुआ था और 20 मार्च 1858 में इनकी टेथ हो गई थी डी आप्सन की रहेगा सन 1830 में बैतूल जिले के में घोडा डौंगरी छेत में जंगल सत्यागा कर नितित किस ने किया था जंगल सत्यागा कर नितित किस ने किया था मास्टर रबाल सिंग गजन सिंग कोरकू भवानी पर साथ में स्वामी इसना नंद तो यह आपको मालू होना ज़िक गजन सिंग कोरकू ने बैतूल जिले में बी ओप्सन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा इसने 1930 की बात है रतलाम में इस्तरी सेवा दल की स्थाफना कब की गई थी इस्तरी सेवा दल की स्थाफना कब ही ए 1942, 1935, 1931, 1940 बताईए 1931 C option ठीक है अंगला कुछन है मत्विदेश में नमक बनाकर नमक सत्या गया किसने सुरू किया था नमक सत्या गया है वो अलग आप देखे बनाया था महत्मा गांजी जीने जिसमें भाग लिया था सुवास्चंद सिंग दुर्गा संकर मेता उमर संकर सिंग गौरी संकर सिंग तो बारे मार्च उंडी सो तीस को मत्मा गांदी ने नमक पठेक्स लगाने की अंग्रेजियों के खिलाब एहम्दाबाद में एक सावनमत्ती आसरम में शुरूआत की थी इसमें और लेकिन मद्विदेश की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आप लोगो देखेंगे 6 अपरेल 1930 को जबलपुर में सेट गोविंदास और दुर्गा परसाथ मिसर की नेतत में नमक सत्या गया शुरूआता दुर्गा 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 परसाथ मिसर भी थे इसमें तो इसमें दुर्गा संखा मेहिता सही है सिवनी जिले में दुर्गा संखा मेहिता ने गांधी जी ने अहयोग्या अंदोलन की शुरूआत मद्वदेश के किस स्थान से की थी आयोग्या अंदूलन की शुरुआत 1941 में विदिशा से 1940 में इंदोर से 1949 में जवलपूर 1938 में उज्जेन मताई तो यह आप देखेंगे आयोग्या अंदूलन की बात हो रही है यह जवलपूर से की थी 1949 में C option ठीक रहेगा मताई देश विद्धूत मंडल का मुख्याले कहा है मताई देश विद्धूत मंडल का मुख्याले कहा देखने को मिलेगा यह आपको जवलपूर में देखने को मिल जाएगा कहा जवलपूर में तो इसमें आप देखेंगे जवलपूर रगा दीना C option अंगला गूर्शन है हमारे सामने नेमलिकित में से किस स्थान पर ताफी है ताफी है बिजली उत्पंद नहीं की जाती है सत्पोडा बिद्धूत के इंद चालनी बिद्धूत के इंद जवलपूर बिद्धूत के इंद बरगनी की बिद्धूत के इंद तो आपको मालो होगा कि बरगी बिद्धूत के इंद में नहीं की जाती है जल्ब दूद उत्पादन सयंत है एक यह वाद तो आप देखेंगे D option होगा मद्वदेश का प्रमुक समाचार पत्र गवालियर गजट गवालियर अकवार किस भासा में पिकासित होता था और इसका पिकासिन कब प्यारम हुआ था संस्कित में 1960 में गवालियर अकवार की बात होई है हिंदी में 1832 में फार्सी में 1851 में उर्दू में सन 1840 में तो यह आप देखेंगे कि अगर आप देखें तो उर्दू में था किसमें था उर्दू में था 1840 में गवालियर से पिकासित होगा था D option आपका ठीक रहेगा इसमें मत्विदेश की महान कभी एवं सुतंता से ना नी माखनलाल चतुरवेदी कौन सा समाचार पत्त निकालते थे करम भी गण सक्ती लोक लहर उद्भावना तो यह आप देखते हैं करम भी निकालते थे माखनलाल चतुरवेदी की बात हो रही है इनके जनम की बात के अगर हम लोग बात करें तो इनका जनम 4 अपरेल 1889 में हुआ था और 30 जनवर 1908 में इनकी डैथ हो गई थी पदम भूसन भी दिया गया था साहिद अकादमी परुसकार भी इने मिला था मद्वदेश का एकवाल सम्मान के चित के लिए दिया जाता है एकवाल सम्मान मद्वदेश में किस चित के लिए दिया जाता है लली कलाओं के चित में उर्दू में सरफशिष रचनात्मक लेकन है तू हिंदी साहित में सरफशिष रचनात्मक लेकन है तू संस्कित, संस्कित इविकास में योगदान के लिए तो इसमें आप देखेंगे एकवाल सम्मान मद्वदे सासन ने 1986-87 में उर्दू साहित में रचनात्मक लेकन के लिए इस्तापित किया था, भी ओप्सन आपका ठीकिस में मद्वदे सरकार द्वारा संगीत में कौन सी फिलोसिप दी जाती है उस्ताद दया संकर फिलोसिप, उस्ताद अलाउद्दीन खांश फिलोसिप उस्ताद मुनीर खांश फिलोसिप तो यह तो मालू होगा संगीत के लिए उस्ताद अलाउद्दीन खां फिलोसिफ होगी, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, चलिए आंगे चलते हैं, ए अलाउद्दीन, उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारू कहा होता है, ये आप लोग बताएगा नेचे, मद्विदेश में पंच्यायती राज कब सुरू हुआ, पंच्यायती रा 1885, 2 October 1983, 14 November 1989, बताएगे, ये आप देखें कि पंच्यायती राज, 2 October 1980 में सुरू हो गया था, और एक बात आप लोगों को और बता देता हुआ, कि देखें, जो अधिनियम 73 समिधान संसुदान अधिनियम था ना, ये मद्विदेश पंच्यायती राज अधिनियम 1993 की, दिना पच्चीज जन्मरी 1994 से लाग हुआ था, तो ये दोनों में फरका आप लोग याद रखेगा, इत्यदार महल कहां देखने को मिलेगा, इत्यदार महल, अजैगर के लिए में, ग्वालियर के लिए में, कालिंजर के दुरग में, या आप देखें, गरायसन के दुरग में, इ रायसन दुरग में आ हुई, आप लोग देखेंगे से, रायसन दुरग में, डी ओप्सन ठीक है, असर्फी महल, महिस्तिद मश्चित किस नमूने पर बनी हुई है, असर्फी महल में, दिल्ली की फतेपुरी मश्चित के नमूने पर, दमिस्की की मश्चित के नमूने पर, लाहुल की मश्चित के नमूने पर, दिल्ली की जामा मश्चित के नमूने पर, और महभूद खिल्जी का संगमरमर का बना हुआ मकवरा हुआ करता था, इसमें आप देखेंगे, कि मक्मरी की गुम्मद से बहुत बड़ा था तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा दमेश्क जिसमें दमेश्क की मस्जित की नभूने पर तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसमें चलिए आंगे चलते हैं इसमें आप लोग भी ऑप्स लगा देना ठीक है अंगला कुशा ने दोड़ा चार पुरुसकार किन बेक्तियों को दिये जाते हैं पिसीग चक को यह पिसी सगो को एसी आई किलो में सोड़ पदक तो यह पिसीग चक यानि की टीचर को दिया जाता है खेल पिसीग चक को ठीक है गुरूर दोड या दोड़नाचार पुरुसकार तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा यह उन्नीस सो पचासी में सुरूगवा था तो यह ओप्सन ठीक रहेगा इसमें निमले कित में से अमना नती में मिलती है कौंसी नती ऐमना चंबल, वैतवा, सौन, काली, सिंध, काली, सिंध, हूँ तो आपको बता दूं की कौन सीौन नेहीं मिलती ए सौन नदी सौन नदी की बात करें तो यह आप लोगों को यह अमरकंटक से निकलती है कहां से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है यमना के बाद यह गंगा नदी की दच्छिड उपनदीयों में से बड़ी है गंगा नदी में मिल जाती है आप देखे तो सौन होकी इसमें सी रहेगा जंगल सत्य एक किन लोगोंने सेनिकों ने तो यह आप देखें कि जंगल सत्या गया मत्वदेश की सिवनी घोडा डोंगरी सिवी थी बंजारी सींग कोर्की के साथ गंजन सींग कोर्कू ने किया था बैतुल जंगल में तो इसमें आप देखेंगे बी ओप्सन होगा आपका कोर्कू जंजाती मत्वदिस में कहां कहां पाई जाती है कोर्कू जंजाती मत्वदिस में कहां कहां पाई जाती है खंडवा, होसंगबाद और बैतुल शिदवाड़ा, जबलपुर, सागर, रीबा, सीधी, सत्तना, पन्ना, जबल, चतरपुर, स्टीकमगर, सहवडूर, रायसेन, मुरेना, मंडला यह सत्तुड़ा पर बस माला के जंगलों में लगे, छिदवाड़ा हो, मवासी, बैतो, जिले, यह सबाब, भौसंगवाद भिंड, खंडवा, इन में देखने को मिलेगा, यारी कि आप देखेंगे, यह उप्सन इसमें लगा देना मद्पदेश में भारत की जंसंख्या का कितना पितीसर निवास करता है, टोटल जंसंख्या का, और यह आप देखें, 2011 की जंगरणा के साब से हैं, क्योंकि 2021 की जंगरणा नहीं हो पाई अभी, तो आप देखेंगे कि 4.82%, 5.99%, 6.35% या 6.88%, लगभग आप देखें, 5.99%, 5. अंगला कुष्ण है, मद्पदेश में, 2011 की जंगरणा के नुसार, जंसंख्या घनत क्या है, 100, 174, 149, 236, तो आपको बता दो, 236 बेक्ती पिती बर किलो मीटर में नबास करते हैं, मद्पदेश में, भारत का क्या है, आप लोग नीचे बताएगा, साथपोडा राश्टी होने बाले प्लडएओं की डिथ, कि अध्यों के लिए, और सेरों के लिए, तो यह आप देखेंगे, किस के लिए है, राश्टी रखु द कि अध्यान, संगाबाद जिली में देखने को मिलेगा, और 1990 281 में स्थावित हुआ तो यह आप देखें किष्ण बरगों के लिए भी ऑप्सन ठीक रहेगा इन दौर में स्थावित किये जाने वाला है भाबा परमाडू के अंदर की पिता मोद्दोगी केंदर का क्या नाम है टाइगर प्रोगेस लाइप या आप देखेंगे कैट क्या नाम है इसका तो यह भी आप लोग याद रखेगा तो इसका कैट है डी ऑप्सन ठीक रहेगा भाबा परमाडू कुर्जा की बात हो रही है और 1954 में शुरू हुआ था वैसे अगर भाबा परमाडू अनसंधान के अंदरी की बात करें बात की बात करें मुंबई महराष्ट में इसका एड़क्वाटर है तो इसमें आप केट लगा देना मद्पदेश में वह कौन सा इस्थान है जहां जन सरूतियों के अनुसार ब्रहमा विष्णू और महिस ने बाल अलता लिया था बताईए अमरकंटक उंकारेसोर चितकूट महिसोर तो चितकूट में आप देखते है नेमलेकित में से किस स्थान निकट लगभग दो किलोमीटर दूर दो पिरमुक नदियां का अधगम है अमरकंटक महुच चेदवाड़ा ग्वालियर तो यह आप लोगों कहां देखने को मिलेगा बताईए अमरकंटक है क्या है अमरकंटक होगा इसमें अमरकंटक होगा आपका ठीक है इसमें जरूर आप लोग याद रखेगा चलिए अमरकंटक से निकलती है कौन कौन से नदी निकलती यह आप लोग बताईए क्योंकि पीछे हम बता भी चुके हैं कई बार और किस जिले में आप लोग यह देखते हैं यह भी बताईए ठीक है यह आप लोग याद रखेगा अनो इन नर्वादा एक तो आप देखेंगे एक दूसरी कौन सी है यह आप लोग जरूर बताईएगा तो ठीक है अंगला कुशन है हमारा मद्देश साहित परशत द्वारा अकिल भारतिये महराज बीर सिंग देओ पुरुसकार किस बिदा के लिए दिया जाता है अलोचना कविता समाज बिग्यान उपन्यास के लिए दिया जाता है कि यह आप देखेंगे हिंदी साहित में उपन्यास के लिए दिया जाता है इसके लिए उपन्यास के लिए दिया जाता है ठीक है यह जरूर याद रखेगा उपन्यास उपन्यास होगा इसमें इसमें डी ओप्सन लगा देना क्या डी लगा देना मद्ध्विदेश की प्रमुक नदी नर्वदा की सुद्रीकन हेदु पिजूशन की रोख्थाम का कार कब पहराप होगा मारच 1988 अगस्त 1988 नवंबर 1986 जनवरी 1987 यह आप देखेंगे कहा हुगा नवंबर 1986 की बात हो रही है ठीक है नवंबर 1986 सी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें मद्ध्विदेश पिसासन सोगम संगीत के छेत में कौन सा पुरुसका सम्मान पिदान किया जाता है संगीत के छेत में तोलसी सम्मान, कालिदा सम्मान, इगवाल सम्मान, लता मंगेसकर पुरुसकार बताईए तो इसमें आप देखें कि लता मंगेशकर सम्मान दिया जाता है लता मंगेशकर की बारे में जानते होंगे इनका जनम अगर आप लोग देखें न और इहापुरसकार 1984 में शुरू हुआ था मतविदेश में कब 1984 में लता मंगेसकर और आप देखेंगे कि 28 सेप्टमबर 1939 में इनका जनम हुआ था च्छेपरवरी दोजार बाइस में की डेथ हो गई थी डी ओप्सन ठीक है राज में रितू वैथसाला किस नगर में है जबलपुर भोपाल इंदोर उचेंड राज में रितू कहां रितू वैथसाला की बात हो रही है इंदोर में आपको देखने को मिलेगी रितू वैथसाला की बात हो रही है तो यह आपको देखने को मिलेगी इंदोर में कहां है इंदोर में चलिए तो इंदोर रगा देना यह आप देखेंगे मद्द पिदेश के निमलिकित राज्यपालों में किसका कारकाल सबसे कम रहा है सबसे मद्द पिदेश में के निमलिकित में से सबसे कम राज्यपाल कारकाल किसका रहा है फहला ओप्सन कह रहा है इसमें स्रीमती सरलाग ग्रोवर डॉक्टर भी पट्टावी सीतरमया के सी रिड्डी एन एन वान्चू तो यह आप देखेंगे कि बताईए इसमें आप देखेंगे डॉक्टर भी पट्टावी सीतरमया का तो बी ओप्शन ठीक है इसमें अंगला कुश्चन है आपके सामने मद्धपिदेश में चल रही सिचाई पर यह उजनाओं बन नदियों की युगमों में से कौन सा गलत है तो आप देखेंगे तीन तो सही होंगे एक गलत होगा तो वही गलत आपको चुमना है बार सागर परियोजना यह सौन नदी पर देखने को मिलेगी बिलकुश सही बात है माही परियोजना सिंधु नदी पर है यह गलत है आपका समराट असोप सागर यहलाली नगर नदी पर है राजगाट परियोजना बैतवा नदी पर है तो आप लोगों के मन में ये भी सवाल आता होगा कि माही परियोजना किस नदी पर है, तो माही नदी पर है, इस परियोजना के निर्माण 1972 में हुआ था, ठीक है? और मद्वदेश की धार जिली में आपको देखने को मिलेगा, अगला कुशेर है हमारे सामने मद्वदेश की स इसे चाई परियोजनाओं बा उनसे सम्मंदी जिलों की युगमों में कौन सा गलत है। बताएए इसमें आप देखेंगे कि पैंच परियोजना, छिदवाड़ा, थावर परियोजना, मंडला, कोलार परियोजना, ये आपको कहा देखने को मिलेगी। परियोजना सिहोर, ये कोलार परियोजना सिहोर ये सतना कहा है, किस जिले में आपको देखने को मिलेगी। तो सिहोर में है तो आप देखने सतना सौभाविक सी बात है कि गलत हो जाएगा। गलत ही पूछा है तो 3A, B और D ठीक है, लिकिन C गलत है इसमें। चलिए आगे चलते हैं, अंगला कुशन कहा रहा है मद्दपिदेश की नरवदा, घाटी, विकास परियोजना में निमलेकित में से कौन सी परियोजना सामिल नहीं है, महेसुर सागर या इंदरा सागर, उंखार सागर, रवी संकर सागर परियोजना, तो इसमें आप देखे गंग्रेल बांग जिसे रवी संकर सागर के नाम से आप लोग जानते हैं, जिसका नाम चतिजगर भारत में इसते सब रवी संकर सोकल की नाम पर पढ़ा था है, और यह चतिजगर का सबसे लंबा बांग भी माना जाता है, अंगला कुशन है हमारे सामने, एक पूच रहा है 2 दिसंबर 1984, 4 नवंबर 1984, 31 अक्टूबर 1984, 3 दिसंबर 1984, तो 3 दिसंबर 1984 होगा, और आप बताइए इसमें कौन सी गयस रिसी थी, एक कुशन्स कई बार पूच लेता है, इसे आप लोग मिक के नाम से भी जानते हैं, मैथाइल आईसो साइनाइट गयस थी है, ठीक है, यून यान यूनियन कारवाइड की फैक्टरी से निकली थी है, तीन दिसंबर की रात को, तो इसमें आप लोग जरूर याद रखिए, एक उट्चन्स पूच लेता है कई बार, मद्पदेश राज किसी उद्दोग, विकास की स्थाफना किस बर्स की गई थी, बताइए मद्पद 26 जनवरी 1956 और 12 फर्वरी 1962 बताईए यह 21 मार्च 1969 की बात हो रही है, यानि कि C उप्षन इसमें ठीक है आपका, 21 जनवरी क्या, 21 मार्च 1969, B उप्षन आपका, बिलकुल ठीक है इसमें, क्या लगाओगी, B उप्षन अंगला कुषन है, वारे सामने, मद्पदिष क कौन सा राष्टी उध्यान, 32 पाढ़ियों से घिरा हुआ है, 32 पाढ़ियों से घिरा हुआ है बांधवगण राष्टी उद्ध्यान, काना राष्टी उद्ध्यान और आप देखते हैं कि आपका फासल राष्टी उद्ध्यान, माधवगण राष्टी उद्ध्यान तो यह तो मुझे लगता है कि आपको मालू होगा कि बांधवगण राष्टी उद्ध्यान है 1960 में इसकी स्थापना हुई थी मरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा कौन? बांधव का ड्राश्टी है उद्ध्याद ए ओप्सन ठीक है मद्ध देश की पहली अंतर घाटी परियोजना कौन सी है? चोरल सिचाई परियोजना काली सरार सिचाई परियोजना देजला देवडा सिचाई परियोजना सिंगपूर बिराज परियोजना इसमें कौन सी देखने को मिलेगी? तो यह आप देखें कि चोरल पिदेश की पहली अंतर घाटी परियोजना है मान न दी ठीक है तो इसमें आप देखेंगे फहला ही ए ओप्सन ठीक रहेगा इसमें पेदेश में मद्द पेदेश में हर बारवे साल कुम का मेला कहा लगता है यह आप सभी जानती सांची उंकारिसो चितकूट उज्जन तोज्जन में लगता है महाकाली सुर मंदिर आप देखते हैं इन दोर में इस्तित लेज़र इन दोर में इस्तित लेजर करण परमाडू उड़्जा अनसंधान केंद ने बरस 1986 में कार करना शुरू की आई याए ASEA का पहला और विसका लेजर करण परमाडू उड़्या अनसंधान है दूसरा तीसरा चोथरा पाँच बार तो यह तीसरा है तीसरा है तीक है यह जरूर याद रखेगा एसिया का पहला है यह भी याद रखेगा बंबई हाई से प्राप्त प्राक्तिक गेस पर आधारी देश की पितम और वरक सैंत का निर्मान बद्पदेश की बिजय नगर में किया गया है यह किस जिले में पढ़ता है इसके बारे में पहले भी बता चुका हूँ कि कहां पढ़ता है तो यह आपका गुना में पढ़ता है ठीक है यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसके बारे में यह बारबार कुश्चन सारा है तो हो सकता है कि पूँच ले आप लोगों से गुना ही लगाएंगे आप क्या लगाओगे गुना ही अगला कुश्चन है मत्पदेश में लोग अदालत की सुरुवाद 13 अप्रेल 1986 को की गई थी राज में लोग अदालत का आयूजन सबसे पहले कहा हुआ था राज में लोग अदालत का आयूजन सबसे पहले कहा हुआ था छिदवाड़ा, विलासपूर, मुरेना, सहडोल तो आप लोगों को बता दूँ कि यह आप देखेंगे मत्पदेश में और वैसे देश में बात करें तो सबसे पहली लोग अदालत आयूजन 1982 में लेकिन इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले विलासपूर में, 36 गड़ में पढ़ता था छिदवाड़ा विलासपूर मुरेना पहले आप सभी जानते हैं कि संदुहजाल तक मत्पदेश का इस सा रहा है 36 गड़ तो विलासपूर होगा निम्न परियोजना है, मत्पदेश की सहित परियोजना है निम्न लेकित में से कौन सा भेमेल है यानि की गलत है कुर्ण नाला कुर्ण नाला परियोजना कहा है बताईए बैसे घाटी, चम्बल घाटी परियोजना के अंतर का गांधी सागर, राणा पिरताफ सागर, जभास सागर, कोटा वेराज, सागर कोटा वेराज, इनकी नहरें, मत्पदेश राजिस्तान जिससे लावनवित होते हैं, भागेदार हैं बावन थड़ी परियोजना की बात करें, मत्पदेश महराष्ट की बीच देखने को माही नदी, माही परियोजना, मत्पदेश राजिस्तान, सर्दा सरूबर, ए मत्पदेश महराष्ट, गुजरात, राजिस्तान, पैंच परियोजना, मत्पदेश की छिदवाड़ा, लूवर सउक्ठ परियोजना लूर कुलाब सउक्ठ परियोजना ये मध्द प्र हुडियाजा की बीश ओनमिलप परियोजना व्त रुपर पदेश की बीश रानीर ले जब परियोजना ये उत्पर प्तार पदेश की बीश इनके बा Joint me जरूर रखेगा तो इसमें ये आपका आप प्यूब करहां के लिए लिए गूत के लिए वहिद्व हेस्ट सेलों बाग के लिए मंष्ट को चैनल गुफान कर लोल डू न बासर घुफान है इव देखर हो नुमिल अ कि aven इस नुमिन गट मद्धिदेश का पहला आम बजट, बजट आप लोग देखते न, 10 जनवरी 1957 को किस ने विधान सबाब फेस किया था, मद्धिदेश का बजट की बात हो रही है, सुवाशंद सर्मा, मिसी लाल, गंगवाल, कुंजी लाल दोबे और रजनी सर्मा, 10 जनवरी, 1957 को, तो इसमें आप देखेंगे कि लाल गंगवाल होंगे, मिस गंगा गंगवाल साहब, लाल गंगवाल साहब, तीक है, यह भी याद रखें, राजनेतिक थे मद्धिदेश के, भारती राष्टी कॉंग्रेस से जोड़े हुए थे, साद अक्टूबर 1902 में इनका जनव हुआ था, ठीक है, 1956 में इने बित्वमंत्री बनाए गया था, तो इभी आप लोग याद रखेंगा, भी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें, काली सम्मान, कालीदा सम्मान किस्चेत में दिया जाता है, संगीत, नेत, साहित, सिनेमा, इनमें से आप लोगों को एक बताना हो, एक सही ही होगा यह की, कालीदा सम्मान किस्चेत में दिया जाता है, तो यह आप देखेंगे कि 1980 क्यासी में शुरू हुआ था, और सास्तिय संगीत, सास्तिय नेत, रंगमंच, देश सिकला के चेत में दिया जाता है, तो यह आप लोग जरूर रियाद रखेगा इसके बारे में, तो आप लोग क्या लगाएंगे, साहित लगा देना, क्या साहित, C ओक्सन ठीक है इसमें, C ही लगाओगे और क्या लगा सकते हो, चलिए अंगले कुश्यन की तरफ चलते हैं हम लोग, अंगला कुश्यन है, काना टाइगर एजर्ब किस बिदेश में देखने को मिलेगा, किस की बात हो रही है, काना टाइगर एजर्ब की बात हो रही है, मद्वदेश, उत्तर प्वदेश, चत्तीस गड़, और एक है आपका केरल, एक काना टाइगर एजर्ब आपको मद्वदेश में ही देखने को मिलेगा, कहाँ, मद्वदेश में ही है, नेशनल पार्क है, ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा इसके बारे में, काना टाइगर एजर्ब की बात हो रही है, उन्नेसो पच्पन में इसकी स्थाबना होई थी, मंडला जिले में आपको देखने को मिलेगी, वी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें, नेमले कितमें से कौन सा बांध बैतवा नदी पर नहीं है, बैतवा नदी पर बांध की पूँच रहा है, राजगाट, पारीचा, माताटीला बनसागर, तो बैतवा नदी यम्रन आएदी की सहाएक है, राजगाट बांध आप लोगों को देखने को मिलेगा, आप सभी जानते हैं, इसमें, माताटीला भी आप देखेंगे लेकिन इसमें पारीचा भी है, क्या है, पारीचा भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, बनसागर नहीं है, लेकिन याद रखेंगा इसमें, भगवाल सिर्पक का मंदिर ओंकर शुर कहां देखने को मिलेगा, भगवाल राम का मंदिर ओंकर शुर कहां देखने को मिलेगा, तहां इन दोर में खंड़वा सिवपुरी यह आप देखते हैं कि यह आपका नीमस तो सिवपुरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा मन धाता या सिवपुरी नामक दुईपरी या भगवान सिवप की बारे C ओप्सन ठीक है इसमें हिडोला महल मत प्रेश के किस जिले में इस्तिद्ध है हिडोला महल की बात हो रही है इसमें धार जाबुआ चतरफुर अली राजपुर यह कहां देखने को मिलेगा यह आपका है हिंडोला महल की बात हो रही है इधार में आपको देखने को मिलेगा मांडू होसंग साय ने बनवाया था इसे तो मांडू सहर के फिरमुग जगह है यहां लोग घूमने भी जाते है अंगला कुशन है कौन सा राष्टी उद्ध्यान मद्विदिस में नहीं है कौन सा राष्टी उद्ध्यान मद्विदिस में नहीं है तो इसमें आप देखेंगे माधो राष्टी उद्ध्यान, सत्पोडा राष्टी उद्ध्यान, या पैंच राष्टी उद्ध्यान, या बालमी की राष्टी उद्ध्यान तो आपको मालू होना चाहिए कि बालमी की राष्टी उद्ध्यान बिहार में देखने को मिलेगा ठीक है और 1978 में इसकी इस्थाफना हुई थी बाकिया आप देखेंगे तीनों मद्विदेश में देखने को मिलेंगे मद्विदेश के राच्की नित्य क्या है मद्विदेश के राच्की नित्य की पूँच रहा है माच मठ की फूल पत्ती जावरा तो आप सभी जानते हैं कि माच ही होगा मद्विदेश का राच्की नित कौन सा है और याप दिखिए कि इसमें अगर आप लोगों से कहा जाए तुमाच लगा देना इसमें राच्की नित की बात हो रही है मद्विदेश का देखें राच्की नाट अगर आप से पूँच रहा है तब तो आप देखें कि ठीक है आपका माच लेकिन आप लोगों को मालूब होना चाहिए कि राच्की नित पूँच रहा है तो आप देखेंगे इसमें राई अगर उप्सन दिया रहता है तो राई जरूर लगाया करिएगा और बुंदेल खंड के जो रहने वाले होंगे वो जानते होंगे हर फरप्पा आप देखते हैं कि राई आयोजित होती है होती है या नहीं होती है तो उसी की बात हो रही है कौन सा मिलान सही नहीं है बटाईए कौन सा मिलान सही नहीं है आपका यह आप देखेंगे कि आपका यह कहरा है आपका कि राने जल्पेपाद के नदी पर है कफिल धारा जल्पेपाद नदी किस पर नर्वदा पर है चचाई जल्पेपाद भीयर पर पाताल पानी जल्पेपाद किस पर है ये आप देखें पाताल पानी जल पर पात छपरा नदी पर है तो पाताल पानी जल पर पात की अगर हम लोग बात करें तो ये इन दौर में देखने को मिल लेगा पाताल पानी चोलर नदी पर आप देखेंगे ये जल पर पात देखने को मिलेगा तो इसमें D option लगा दिना बिल्कुर बाकी तिनों सही संबले थे मद्विदेश की स्थापना 1 November 1956, 1 December 1956, 1 January 1954 1 April 1956 तो यह तो आपको मालू होना चाहिए इतना भी मालू ना रहे तो फिर तो मुझे लगता है कि 1 November 1956 पुनर गटन 1 November सन 2000 में हुआ था 36 गड़ अलग हो गया था मद्विदेश की कौन सी जन जाती साज, बैक्च और बुर हर्देव की सराव वो मुर्गे से पूजा करती है जन जातीयों में अभी है आप देखे संस्किती के पिती अपना लगाओ है यह आप लोगों को मालू होना चाहिए ठीक है तो इसमें आप देखेंगे कि कौन सी जन जाती है बेगा भील कोल कोरकू ठाकुर देव दूला देव अन्न देव तहन के और बेगा आपको देखने को मलेगी साज बैक्च की पूजा करती है बेगा जन जाती के लोग नारियल बक्री मुरगा चड़ा कर उनकी पूजा करते है यह उप्सन बिल्कुल ठीक रहेगा मद्विदिस की गंगा किसे कहते है आप देखते हैं कि यहां पी कन्फ्यूजन है इसमें बड़ी और आप देखी कि सफाई की दरिष्टी से पूँच रहा है या किस की दरिष्टी यमना की या बिंद सीमाओं में सत्पुडा की रानी किसे कहा जाता है मन धाता को पचमडी को अमरकन टक को या आप देखेंगे की धूबगर की चोटी को होसंगाबर्द जिले में पचमडी है इस जिसे सत्पुडा की रानी की नाम से जानते हैं कौन पचमडी को ठीक है चलिए आंगे चलते हैं चम्बल नदी पर कौन सा बांध नहीं है गांधी सागर जवाज सागर राणा पिरताप सागर और इंद्रा सागर इंद्रा सागर बांध मद्देश की नरवदा नदी पर है खंडवा जिले में और बाकी सभी आप देखें गांधी सागर बांध चम्बल नदी पर है जवाज सागर बांध चम्बल नदी पर आपको देखने को मिलेगा तो इसमें आप लोग राणा पिरताब सागर भी चंबल न दी पर है तो इंद्रा गांधी इंद्रा सागर नहीं हो गए तो इसमें आप लोग D option लगाएंगी घाटी बनने जीब क्या घाटी बनने जीब अब भ्यारन मद्पदिस के किस जिले में देखने को मिलेगा ग्वालियर रतलाम छिदबाडा तो गाटी गाओं आपको मद्पदिस के ग्वालियर में देखने को मिलेगा यह option आपका बिल्कुल ठीक है क्या यह option चली अंगले question की दब चलते हैं एकवाल पुरुसकार किछशित में दिया जाता है एकवाल पुरुसकार कब दिया किछशित में दिया जाता है मद्पदिस सासन देता है 1986-87 में से शुरू किया था उर्दू साहित में रचनाते हों लेकन के लिए इस्ताबित किया गया था ठीक है साहित तो कलाओं की छित में उत्कृष्टा उसे जिनता को सम्मानित करने के लिए तो इसमें आप लोग उर्दू लगा देना उर्दू लेकन के लिए भरहूत इस्तूब मद्पदेश में किस जिले में देखने को मिलेगा भरहूत इस्तूब की बात हो रही है जावगा सतना सिवफुरी ग्वालियर यह आपको सतना जिले में देखने को मिलेगा और जो अपने प्राचिन बहुत दिस्तों कला किती हुआ अनपरातात्विक बस्तों के लिए पर सिद्ध है यह ओप्सन ठीक है SPMICL के अंदर का सुरक्षा पेपर मिल सुरक्षा पेंटिंग Meeting Corporation of India Limited मद्पधिस की किस जगए पर इस्तित है हौसंगाबाद, नैपानगर, स्यूफुरी या आप देखेंगे कि आपका उज्जेन आपके पास कुछ टाइम रहता है आप लोग बता दिया करिएगा तो आप लोगों को भाई यह हौसंगाबाद में देखने को मिलेगा यह ओप्सन बिल्कुल ठीक है इसमें भगवान सनी की बहन किस नदी को कहा जाता है भगवान सनी की बहन किस नदी को कहते हैं आप लोग नरवदा तापती माही या च्छेफरा तो हिंदू मानता नुसा तापती को सूर और उसकी एक पतनी च्छाया की पुत्री माना जाता है और यह सनी की बहन है थालेंड की तापी नदी का नाम भी आप देखे भारत की इसी तापती नदी के पर रखा गया है तो तापती ही होगा बी आप्सन बिलकुल से ठीक है इसमें तापती नदी को पुरानों में सनी दियों की का जाता है यह बैतूल जिले से निकलती है मदपदेश की खंबाद की कारी में गर जाती है ठीक है अंगला कुशन है आदमगड की पहाड़ियां मदपदेश की किस जिले में देखने को मिलेगी है आदमगड की पहाड़ियों की बात हो रही है किस जिले में देखने को मिलेगी है आदमगण हिल्स आपको कहां देखने को मिलेगा यह आप देखेंगी प्रागतिहासिक रॉक सेल्टर और रॉक आर्ट के लिए पिसिद्ध हैं यह पासाड़िव की कलाक्तियां साथी में निचले पुरा पासाड़ और मद्द पासाड़ और जार भी यहां खोजे गये हैं यह होसंगाबाद में आप लोगों को देखने को मिलेगी भागवारिया नित किस जन्जाती से संबंदित है यह ओप्सन कहरा है भील बी कहरा है गौन कोर को वेगा तो भागवारिया भीलों का एक पिसिद्ध नित है और यह मद्द पेदेश में जाबगा जले की बड़ी द्रोपत के इंद मद्देश में कहां देखने को मिलेगा आपको जबलपूर बहुपाल इंद और ग्वालियर बहुपाल में आप लोग देखेंगे और ध्रोपत के इंद और 1981 में इसकी इस्थापना हुई थी गुरू से सिपरंपरा पराधारित है यह यह वियाद रखेएगा विरहा विदेशिया नामक गायन तरीका मद्देश के किस छेत में देखने को मिलेगा आपको बोदनेरखंड, बगेलखंड, मालवा, निमार बगेलखंड इक छेत में आप लोगों को देखने को मिलेगा बी ओप्सन ठीक है मद्द इसमें केप्टन रोफ सिंग इस्टेडियम कहा है यह जो ध्यान चंद सिंग थे ना उसी नहीं के भाई थे इनहीं के नाम पर आप देखेंगे इस्टेडियम का नाम पड़ा ग्वालीयर इंदौर भुपाल बुरहन पुर्पुर तो यह आप लोगों को कहा देखने को मिलेगा ग्वालीयर में किर्कित इस्टेडियम है यह आप लोग जरूर याद रखेगा है एं किर्किट मैदान है और हॉकी से संबंदे थे are कप्तान रॉब सिंग तो यह जरूर याद रखेगा जचिन तेंदूलकर ने दुनिया का पहला दोबारा है जबtoo सब्सक्री किस्टेडियम में लगाए था संहीं 2016 की बात हो रही हिए कि न नेकर आसे स्टेडियом नेरू स्टेडियम है था भारत रतन से भी सम्मानित किये गए हमारे किरकेट का भगवान भी कहते हैं सचिंते अंदूलकर को तो बंदेल खंड मालवा नीमच तो आपको मालू है कि बंदेल खंड में आप लोग जाते हैं खासकर और श्या में भगव इनका मंदिर भी ये पूजा भी लोग करते हैं बंदेल खंड में ठीक है और शाब निबाडी जिली में पढ़ने लगा है पहले आप देखिए मार मेला मध्वदिस के किस्जिली में लगता है बालागाट सिवनी और चिदवाड़ा खंडवा तो चिदवाड़ा से 65 किलोमीटर दूर पान डूर ना की मुख्याले में गोट मार मेला लगता है और अनूठा मेला हर साल दूसरे दिन भाद पद अमस्या की दिन लगता है यह मेला जाम नदी के तरपल लगता है कहां छिदवाड़ा में सी ओप्सन ठीक है सहस्त धारा जल पर पात किस नदी पर है यह चोटे चोटे कुश्टन से लेकिन कई बार पूच लेते हैं चम्वाल नदी पर तापती नदी माही नदी नर्वदा नदी तो आपको बता दूं क सहस्त धारा का मतलग होता है एक हजार धारा है यह नर्वदा नदी पर लगता है नर्वदा नदी का है तो लिए के मत्रविदेष्ट सवय तो कि पुरानी जलबिद्धुत परियोजना कौन सी है चंबल गाटी पर आप देखेंगे परियोजना थी जल बिद्दूद परिवाजना और मद्झ विद्दीश की पहली जल बिद्दूद consistent ती इसकी शुरुबात उननिस सो त्रेपन चाहरानवे में की गई थी तो यह आप लोग बंसागर क्या इसमें से बंसागर लगाएंगे क्योंकि आप देखें बंसागर आपको कब दो उननिस सो एकानवे में और गांधी सागर 1960 में और आप देखेंगे इंद्रा सागर 2005 में राणी अवंती बाई 1988 में तो इसमें सबसे पुनानी पूछ रहा है तो इसमें आप देखें गंधी सागर होगी जल विद्दूत परियों नहीं है एक सो पंद्रें मेगावाट है इसकी चम्ता और मत्विदेश राजस्थान के बीच इसकी बराबरी हिस्सेदारी है तो इसमें सी ओप्सन क्योटी जल पर पात किसन नहीं परने कैना चन्था इन में से कोई नहीं तो क्योटी जलपबात के नाम से भी जानते आप भारत के मध्वदेश की राज़जिद्धी रीबाजिले में पर ऐस दृतकर बपने को दिये महें ये ओप्सन ठीक रहेगा सुंगर समराज की राध्धानी कहां थी विदीशा उज्जैन ग्वालियर इंदौर सुंगर समराज की राध्धानी को उच रहा है विदीशा थी ये काली दास ने अपने नाटक मालविक विकागिनी मित्रम में बसु दियो का यमनों के साथ दियोद्ध का जिक्रिवी किया है भरूत इस्तुक का निर्मार पुसमित ने करवाया था सुंग सास को ने अपनी राध्धानी विदीशा में स्थाविद की थी कर एक रेखा मत्रपदेश के कितने जलों से होकर गुजरती है ये पीछे आपको वता भी चुका हूँ बताईए ये सब महत्पूर कुश्चनस है और परिच्छा में पूँचे जाने की संभाव ना रहती है समझ रहे हैं 12, 13, 14, 15 तो आप सभी जानने ही कि 14 से जाती है 14 जलों से जाती है उज्जेन सामिल है रतलाम सामिल है आगर मालवा सामिल है राजगर सामिल है सिहोर, भोपाल, विदीसा, राइसेन, सागर, दमो, जबलपूर, कटनी, उमरिया, सहडोल ठीक है पहले साजाबोर से जाती थी ल आप राज्यों में, सबसे पहले कुजरा चलिए, फिर राजिस्थान, फिर मद्विदेश, फिर चतिस गड़, फिर आप लोग आ जाईए जारकंड, फिर पश्चे मंगाल, फिर तिपुरा, फिर मिजोरम, इस तरह से निकलते हुए चले जाईए अंगला कुशन है हमारे सामने, परवाज जोसी अवार्ड मद्विदेश में किस स्केल में दिया जाता है, तो आप सभी जानते हैं कि 28 अगस 2013 को पहली बार पुरुसकाद दिया गया था, और एक इस मलखंब में, मुक्यबाजी में, किर्किट में, होकी में, तो आप सभी ज में दिया जाता है, मलखंब में दिया जाता है, मलखंब अकादमी कहां है, इमद्विदेश में आप लोग बताईए, नेमलेगत में से किस साहितिकार को हिम तरंगनी के लिए 1905 में साहित अकादमी पुरुसकार मिला था, हिम तरंगनी के लिए बात हो रही है, बताईए साह हरी संकर परसाई पंडेत मांखनलाल चतुरवेदी सुबद्रा कुमारी चोहान और आप देखेंगे कि यह गजादन माधा मुक्ति वो तो मानः मांखनलाल चतुरवेदी थे बी ऑप्सन ठीक है इसमें हिम तरंगनी के लिए इनकी कविता थी साहित तक आदमी पूरुसकार और 1955 से याद देखें प्यारम हुआ है तो एक बर्स भारती भासाओं को सेश्ट किर्दियों को दिया जाता है इसमें पूंचे कभी कुश्चन्स तो बता देना पहली बार माखनलल चतुर वेदी को दिया गया था दूसरी बार किसे दिया गया था है आप लोग बताईए मद्वदेश की राज की नदी को से है मद्वदेश की राज की नदी की पहत हो रही होने लगी यहाँ बताईए मदवदेश की राजकी नदी को देखके बताईए आप नर्वदा तापती चिपरा वैत्वा तो वैसे तो आप सभी जानते हैं नर्वदा ही होगा राजकी नदी तो मदवदेश की जिसे रेवा की नाम से आप लोग जानते हैं नरवदा है अंगला कुश्चन है हिन्द युनानी सासक मिनांडर के सिक्की मत्रतिस में किस स्थान से मिले है जवलपूर बाला घाट चिद्वारा सागर कहां से मिले हैं मत्रतिस में तो बाला घाट से मिले हैं कहां से बाला घाट से बाला घाट लगा दीजिएगा बाला घाट क्या होता है वाला घाट से सिक्क्ये मिले हैं तो मिले है मद्विदेश की राज की ये फसल कौन सी है ग्यों, सोयाबीन, बाजरा, मक्का मद्विदेश की राज की फसल की बात हो रही है अगर आपको मालू होगा तो आपने क्या लगाया होगा बता दिया करिएगा लगा दिया करिएगा नीचे आपके पास खुला हुआ है सोयाविन आप लोगों ने लगा दिया होगा सोयाविन सबसे जाना होती है मद्विदेश की राजकी फसल है कुमारी नदी का उद्गम इस्तल कहा है कुमारी नदी की बात होनी लगी है इस तरह से मुझे लगता है जी कि आपका complete होना चाहिए कि option की आपको जरूरत ही न पड़े और आप दे दें आलसर सुपुरी का पुठा, पठार, भिंड, लहार, कुमारी नदी या दच्छन में मवू सहर के इंदौर के पास बिंद रेंज मद्ध पिदेश में दच्छ ड़लान से होकर गुजरती है चंबल उसकी सायग नदीया उत्तरपट मद्ध पिदेश मैं इसमें आप लोग देखेंगे तो फिर हाल क्या लगाओ कि कहां से निकलती है सेवपुर मेरा ने भेंड में बहती है तो कहां से सुपुरी लाहर भिंड तो इसमें आप देखेंगे कि से उपुरी का बठार होगा इसमें पित्थम स्वाधीनता अंदोलन के द्वारा सक्रिय स्थलों में से कौन सा मद्ध्रिस में इस्थित नहीं है महू, दूसरा है नीमच तीसरा आप देखेंगे कि इसमें मुरार, कालपी तो आपको मालू है कि महू, नीमच, मुरार ये मद्ध्रिस में देखने को मिलेंगे लेकिन कालपी नहीं है, कालपी उत्तर विद्ध्रिस में पढ़ता है, यह आप सभी जानते हैं, ठीक है? मद्ध्रिस का राज की पुस्प क्या है? सफेद लीली, कमल, गुलाब, और गेंदा, क्या है? मद्ध्रिस का पुस्प है, सफेद लीली आप लोग देखते हैं, किस पुस्प के नाम से जानते हैं, सफेद लीली के नाम से आप लोग जानते हैं से, और इसके बारे में कुछ और मद्ध्रिस अगर आप लोग पुएंट देखना चाहें, तो जरूर देख सकते हैं, उसमें कौन सा अपन वो, फैसा देना है आप लोगों को, लीली आम केंडी मम के नाम से जानते हैं, और यह लगबग पूरे मद्ध्रिस में देखने को मिलेगा आपको, लीली, सिउनी में सत्यागय कब हुआ था, 1910, 1914, 1912, 1916, तो आप देखेंगे कि, तूरिया जंगल सत्यागय, 1930 में हुआ था, सिउनी में, सिउनी में सत्यागय की बात हो रही है, और वैसे आप लोग मद्ध्रिदेश में अगर भात करें न सत्यागय की, 1916 में हुआ था, ठीक है, 1916 में, सिउनी में, ठीक है, और सिउनी में किस नेता ने गांधी, चौक पर नगम सत्यागय की या था, दुर्गा संकल से, मेहता ने, बीरों का कैसा हो बसंत, बीरों का कैसा हो बसंत, एक किसकी रचना है, सुमेद, सुबद्रा, कुमारी, चौहान, पंडित, माखनलाल, चतुरुवेदी, या आप देखेंगे, मेथली सरन गुप्त या सुमित्रा नंदन पंथ, तो आप सभी जानते हैं कि सुद्रा कुमारी चौहान साथ की है, बीरों का कैसा हो, जासी की रानी उनकी पे सिद्ध कभी ता थी, 16 अगस्त, 1904 में इनकी जनम हुआ था प्रियागराज में, और 15 फरवरी 1948 में से उनी में इनकी हत्त, मतला, मौत हो गई थी, ठीक है, अगला कुशेन है मारे सामने, उज्जन में कुम्र मेला किस नदी के किनारी लगता है, उम्र में, उज्जन में कुम्र का मेला, नर्वदा बैतवा, चंबल छेपरादो छेपला नदी के किनारी लगता है, उज्जन में, बारे साल में, चलिए, आंगे चलते हैं, NH3, NH4, NH4, NH5 नहीं गुजरता है बुचाए गुजरता है यह तो नहीं देखे मद्दपदेश में अगर हम लोग गुरनेवाले राश्टी राजमारगों की बात करें तो आप देखते हैं कि NH4, 6 भी जाता है भारत में एक एमद्दपदेश से जाता है NH44 देश में सबसे लंबा है यह भी मद्दपदेश से उकर गुजरत जाता है तो यह भी जाद रखे, NH3 भी जाता है और आप लोग देखते हैं NH3 आगरा मुंबई वाया इंदौर से उकर जाता है NH7 भी जाता है परारसी जवलपूर नागपूर कन्या कुमारी मद्दपदेश से जाता है NH12 भी जाता है जवलपूर से जैप और जवलपूर बाया कोटा इस तरह से भोपाल हो NH12 यह भी जाता है यह आप देज जवलपूर सिमगा से ऐसे NH25 भी जाता है लखनव कानपूर से बीच में आ जाता है NH26 जासी लखनोथ बायस तरह से जाता है NH75 भी जाता है या आप देखेंगे ग्वालिय जासी से होते हुए NH4 नहीं जाता है NH4 नहीं जाता है इसमें आप लोग 4 लगा देना NH4 नहीं जाता है एन्नेज फोर राजमाज एन्नेज अगर हम लोग बात करें तो यह भारत की अंडवा निकवाज दूर से मुझे में आप लोग देखेंगे इसी तो भी लगा दे न मद्वदेश की गुफाओं में किसका संबंद जैन धर्म से है कौन सी गुफा का संबंद जैन धर्म से है पांड़ाओ की गुफाएं ओदैगीरी की गुफाएं भार्थरी की गुफाएं या बाग की गुफाएं बताईए ओदाई गीगरी की गुफाएं आप लोग देखने को मिलेंगी मुकमंत्री अनपूर्णा योजना कब और कहां से शुरू हुई थी और आप लोगों को बता दू इस तरह की कुश्चन से पूचे जाते हैं आपकी परिख्चाओं में योजना हों तो आप लोग याद रखना ही है ये कब शुरू हुई थी ये ओप्सन के रहा है पांच अप अपरेल 2008 को दीवा से 12 अपरेल 2008 को रिवा से 26 अपरेल 2008 को भुपाल से तो 2008 में शुरू की गई थी लेकिन कब की गई थी यह आप लोग बताईएगा अन्य पूर्णा योजना की बात हो रही है सिवरा सिंग चोहान ने की थी इसकी चुरूआ है तो यह भी याद रखना चाहिए आप लोगों को यह बरस 2008 में लाग उकी गई थी है लेकिन कहां से शुरू की गई थी यह आप लोगों को बताना है आप देखेंगे कि अन्य पूर्णा योजना 26 अपरेल 2008 से की गई थी भोपाज से और इसमें आप देखेंगे कि इसका उदिस गरीवी रेखा से नीचे के परिवारों को सस्ता अना जो प्लब्द कराना है कुछ और योजना है महत्पुन इनके बारे में बता देता हूं इनसे कुछन्स पूचे जाते हैं मुखमंत्री आबास योजना मध्वदेश में कब सुरूई 2007 में सवय जलधारा योजना दिसंबर 2002 में मेरी मेरा खेती मेरी माटी योजना एक अपरेल 2014 में यंत दूत योजना एक रिसी यंतीकन द्वारा उत पादन में बिद्धी करने के लिए लागू की गई थी और पंच परमेशोर योजना एक नो फरवरी 2012 को ही थी और इसका उद्धेस यही कि गाउं में आधरबुस विधाओं की रवब दद्धा हो गाउं में रोजगार की अउसर की विद्धी हो ग्राम बासियों का आर्थिक विकास हो लेकन कितना हो पाया यह कहनी सकते हैं सूरतधारा अनपूरा योजना एक आप देखें दोजार एक दोमें की गई थी शुरू अनुसूचित जंजाती ऑड़नुसूचित जाती के लगूँ और सिमध किसकों को आलापकारी फसलों किस्तान पालापकारी दलहन तलहन खादन फसलों के उननत भी ज़ोर्पद कराने के लिए खेत तालाव योजना 22 माई 2006 को बलराम ताल योजना माई 2007 से मुखमंत्री खेत योजना 2013-2014 से और यह आप देखना चाहिए आप लोगों को ठीक है इनके बारे में याद रखेगा और मुखमंत्री अनपूर्रा योजना 2008 से सुरू हुई थी अगला कुशन हमारे साम परियोजना 15 दिसंबर 2006 को राष्ट को संबर्पित की गई थी या किस जिले में है बार्ड सागर परियोजना की बात होने लगी है और आप देखेंगे सीधी सहडोल सतना जबलपुर यह बार्ड सागर परियोजना कहां है सहडोल में आपको देखने को मिलेगी यह बार्ड सागर परियोजना सहडोल जिले में देखने को मिलेगी बहुत देशी अभिएद नदी घाटी परियोजना है मद्विदिस का पहला मदर मिल्क बैंक किस जिले में खोला गया मदर मिल्क बैंक की बात हो रही है वहफाल इंदौर होसंगाबाद और चोत्रा है आपका विदीसा तो आप देखेंगे कि यह कहां खोला गया था होसंगाबाद में सी ओप संठीकस में देश का पहला पुरा तात्विक पार्ग कहां है देश का पहला पुरा तात्विक पार्ग कहां देखने को मिलेगा रीबा पन्ना दमो भोपाल देश का पहला पुरा तात्विक पार्ग कि बात हो रही है तो दमो जले में देखने को मिलेगा यह उन्निस सो नौ में की गई थी esकी इसकी स्ताफना देश का पहला पुरा ताट पार्ग दमो जले के संगरामपुर में बनाया गया तो polished तो सी ओपसन ठीक है में देश का पहला रामाईड मियूजियम कहां इस्ताफित किया गया था पत्ना गोरकपुर और्चा सरा– या भोपाल में देश का पहला तो यह आप लोगों को मालू होना चाहि Hm भोपाल में 3.2ी की लागास से देश का पहला सिरीराम संग्राले बनाय गया है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा तो इसमें लगा देना आप लोग अगर मद्विदेश के हम लोग संग्रालाओं की बात करें ना तो एक संग्रालाओं भी देख लीजिए आप लोग आ पोविदेश के लगा है क्योंकि आप देखें के संग्रालाओं के राज इसतरी अभी मद्विदेश मीं राज आदिवासी संग्रालाओ है बहुपाल में आपको देखने को मिल जायाएगा अधिए इंद्रा गांधी मानोर संग्राले ये आप लोग मयूजियम MP में ही देखने को मिलता है भूपाल में देखने को मिलता है आपको उसक्वी स्ग्राले जरूर संग्राले धार में आपको। गुप्त चंदेल कल्चोरी काल की पासान पीति माय देखने को मिलेगी और देखिए जहांगीर महल संग्रालय औरचा में देखने को मिलेगा 1990 में स्थापित किया गया था और संग्रालय में स्थानी आवास आसपास की पासान पीति माय सती स्थम लेक और देखने को मिलेंगी तो याद रखेगा, इस तरह से, चलिए बहुपाल लगा दिए, इसमें देश का पहला रामाईड में उज्यम कहा है इस्ताफित किया गया था, बहुपाल में आप देखेंगे, आप लोगों से पहले भी का है, कि देखें इसमें अगर कोई questions रहता है, उसके answer दो रहते हैं, तो यह आयोग पर निर्भाव रहता है, कि वो उस questions को हटा देते हैं परिक्चा में से, या आप देखें कि दोनों जो option, जैसे आप माल लिजे देश का पहला परहला रामाईड में इसमें आप देखें कि ओर्चा भी कई पुस्त के बता रहे हैं, भोपाल भी बता रहे हैं, तो आप देखें कि ओर्चा जिन्होंने लगाया होगा, उसका भी सही होगा, जिसने भोपाल लगाया होगा, उसका भी सही होगा, तो इन्हें आप लोग जरूर देखिएगा, और अधिकतर पुस्तर्क में आप लोग ओर्चा देखते हैं इसमें अंगला कुष्टर ने भारत का सबसे बड़ा गुलाब उद्घाटन मापकरी उद्ध्यान मेकदूर्थ गाइडन कहा है यह आप देखेंगे कि एक इंदौर जबलपूर वेंगलोर अहम्दाबाद तो इसमें इंदौर लगाओगी लेकिन आपको पता है आपको मालू होना चाहिए कि भारत का सबसे बड़ा गुलाब उद्ध्यान गाइडन एक आपका चंडीगड में भी आपको देखने को मिलेगा तो बड़ा ध्यान से पढ़ा कर ये गाइन है मद्ध्ध्ध की पश्चिम में कौन से दो राज्यों की पिदेश की सीमा इस पास करते है मद्ध्ध्ध उत्तर पिदेश बिहार राजिस्तान गुजराद उत्तर पिदेश चतिसगर या राज तो आप देखें राजिस्तान गुजरात की सीमा लगती ही यहां इस तरह उपर आप देखेंगे कि आपका राजिस्तान नीचे गुजरात सबसे कम सीमा गुजरात की लगती है भारत का हिदय पिदेश किसे कहते हैं तो आप देखते हैं कि मद्धविदेश की अवस्तिती आप लोग देखें तो बीच में आपको देखने को मिलेगा तो मद्धविदेश को ही हिदय पिदेश आप लोग कहते हैं इसकी PDF टेलीग्राम पर डाल दिये, तो आप से डाउलोड करके आप लोग पढ़ते रहिएगा, मद्विदेश की पूर्ख से पश्चिम की लंबाई क्या है, यहां से यहां तक जो मद्विदेश पहला हुआ है, उसकी लंबाई क्या है, उपर से नीचे पहला हुआ है, उत्त 870 है या आपकी 605 है, कितनी देखने को मिलेगी, तो यह आप देखेंगे कितनी, पूर से पश्चिम 870 किलो मीटर फैला हुआ है, चोडाई आप देखेंगे वो तर से दच्चिन में 605 किलो मीटर है, ठीक है, और 38,245 किलो मीटर में फैला हुआ है, भालत की कुल छेतफल का 9.38 है, चेतफल की दृष्टी में दूसरा मद्विदिस बड़ा राज्य है, तो आप लो 870 देखेंगे, वो तर से दच्चिन 605 किलो मीटर है, तो यह भी याद रखेगा, अंगला कुशिन है हमारे सामने, यह आप देखें मद्विदिस का जाबुआ, जिलात किन दो राज हर जिले को अपना याद रखे, किस से सीमा लग रही, कितने राज्यों से लग रही है, गुजरात चत्तिसगर्ण, और आप देखें, गुजरात राजिस्तान, राजिस्तान उत्तरपिदिस इन में से कोई ने, अगर आप लोग जाबुआ की अवस्तिती मद्विदिस में द राज्यों से लगती है, गुजरात और राजिस्तान, अली राजपुर की सीमा आप देखेंगे, गुजरात और महराष्ट से लगती है, बालाघाट की सीमा आप देखेंगे, कि आपकी महराष्ट और चत्तिसगर्ण से लगती है, सेंगरौली की सीमा उत्तरपिदेश और च साथ हो रही है किस नदी पर है कैन नदी पर है नर्वदा पर वैत्वा पर सौन नदी पर किस पर देखने को मिलेगा तो वार्सागर या बांग सागर बांग भी कहते हैं बहुत देशी है नदी घाटी पर योजना है और आप देखेंगे सौन नदी पर मददेश में देखने क लेकर को मिलेगा किस पर सौन नदी पर तो डी option आपका विलकुझ ठीक रहेगा इसमें क्या सौन नदीपर है वार सागर बांग कर चलिए अंगला कुष्चन है मारे सामने मदविदिस में होलकरों का महल कहां आपको देखने को मिलेगा होलकरों का महल इंदौर में है रतलाम में है या आप देखे कि विदीसा में है या जाबुआ में होलकरों की बात हो रही है होलकर एक बंस रायन उसी की बात हो रही है तो यह तो आपको मालू होना चाहिए इंदौर में ही होगा और कहां जाएंगे इंदौर में ठीक है होलकरों की बात होलकर बंस एक पितिष्ठित बंस भी था होलकर राओ मलार राओ सिप्यारम हुआ था तो इंदोर होगा इसमें मतवदिस में चलाया गया Operation Play Field किस से संबन्धित है पिले फेल्ड की बात हो रही है किस से संबन्धित है या आप देखेंगे कि सिक्षण सुधार से संबंदित, नैतिक सुधार से, खेल सुधार से या स्वास्त सुधार से एक खेल सुधार से आप देखेंगे, किस से खेल सुधार से, ऑपरेशन पिले फील्ड, किस से खेल सुधार से संबंदित, अंगला कोशन ने माखनलाज चतुरविदी का जनब मद्धिदेश कि किस जिले में हुआ था? मुझे लगता है कि इस तरह से आपका होना चाहिए, तो आप देखेंगे कि माखनलाज चतुरविदी का जनब मद्धिदेश कि होसंगाबाद जिले कि बावई नामकिस्थान पर हुआ था, तो ये भी आप लोग याद रखेगा, कहां पढ़ता है होसंगाबाद में, और जनब 4 अपरेल 1889 में हुगा था, 30 जनबर ये 1968 में की डेथ हो गई थी, होसंगाबाद आप लोग लगा देंगे, इन्हें पदम भूसन भी मिला हुआ था, साहे तक अदमी पुरुसकार भी मिला था, मद्धिदेश का पहला सिल्फ गिराम इस्ते थे, मद्धिदेश का पहल चतरपूर, बहपाल, या आप देखेंगे, इंदोर आइसेंट, तो चतरपूर में आप देखेंगे, मद्धिदेश का पहला सिल्फ ग्राम चतरपूर में देखने को मिलेगा, खजराहु के मंदिर भी आप लोग देखने जाते हैं, तो वसी जले की बात हो रही है, चलिए अंगले कुश्चन की तरफ चलते हैं? अंगला कुश्चन आप देखेंगे कि ओर्जा राजधानी की रोम में मत्पधेस का जिला जाना जाता है मंदला ओर्जा राजधानी की रोम में मंदला, सिंगरॉली, कटनी और बाला घाठ तो इसमें आप देखेंगे कि क्या होगा सेंग रॉली को जाना जाता है ओर्जा रादधानी के रोम है अंगला कुशन है किसमें 1810 में लसकर गौालियर को अपनी रादधानी बनाया था गौालियर को दौलत राव सिंदिया और आप देखेंगे कि दौलत राव सिंदिया, माधव राव सिंदिया या फिर आप देखें इसमें जीवाजी राव सिंदिया और एक हैं आपके माधव जी सिंदिया, माधव राव सिंदिया तो बताए तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे लस्कर गौालियर को राधधानी बनाया था ठीके इसमें आप लोगों को क्या लगाना है इसमें क्या लगाओ गया उच्जें से गौालियर लाये थे कौन लाये था गौालियर राजिकी को राधधानी बनाया था गौालियर ग्वालियर से पहले सिंधिया राजवंस की राध्धानी उन्जेर हुआ करती थी लेकिन उत्तर भारत में हिंदू सबराज का प्रभाव बढ़ाने के लिए राध्धानी ग्वालियर बनाई गई थी सिंधिया राजवंस की संस्ता बग महाराजा राणुजी सिंधिया ने करवाया था तो यह भी याद रखेगा इसे भी कुश्टेंस कई बार पूछ लेते हैं तो इसमें आप देखें कि दौलत राव सिंधिया आउंगे ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा अंगला कुश्चन होगा हमारे सामने क्रांती दल का गठन कहां हुआ था क्रांती दल गठन कहां हुआ था यह आप देखेंगे कहां किया गया था यह आप देखेंगे जबल पूर में किया गया था कहा जबल पूर में किया गया था यह ओप्सन ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे सामने क्या पूछ रहा है, यह कह रहा है कि जंगल सत्यागय की नेता कौन थे, जंगल सत्यागय की नेता कौन थे, तत्या टोपे, वक्तार सिंग, गजन सिंग कोर को, और उक्त में से कोई नेता, सभी, यहां तो सभी लगा होगे, यह आप देखेंगे कि यह जंगल आदिवासियों क ने किया था यह MP में कौन थे और आप देखेंगे कि यह जंगल सत्या गया मत्वदेश में तूरिया अस्ति उन्ही ओगोडा डॉंगरी से हुई थी और बंजारी सिंग कोर को और गजन सिंग कोर को ने किया था इसके ने 1930 की बात है तो इसमें आप लो गजन सिंग कोर को लगा देना किसे किसने 1920 में जबलपूर में कॉंग्रेस का परांती अधिवेशन बोलाया था कॉंग्रेस का परांती अधिवेशन बोलाया था यह आप देखें कि गंगा धर चिटनिस या फिर इसमें आप देखेंगे दूसरे हैं पंडित सुंदरलाय सलमा, नरायन सिंग, हरी सिंग गौर, तो यह आप देखें कि गंगा धर्चितनिस है, इन्होंने 1906 में गंगा जब लगों प्रांति या दिवेशन बुलाया था, 1906 बता रहा है, कव? 1906 में, ठीक है? तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसमें, स्रियोनी में सत्यागया आप देखेंगे होता है, 1916 में, अधिवासियों में जंगल सत्यागया कब हुआ था? अधिवासियों ने 1930 में, जबलपुर में हॉम रूली किस्तापना, 1915 में हुई, गांधी इजने सेविडेया अंदोलन की सुरात कहां से की थी और ग्वालिया में सिंधिया बंस की स्थावने किसने की थी, दौलाव राव सिंधिया नहीं, और 1817 के विद्रों में पिदेश की सबसे पहले विद्रों कहा हुआ था? नीमत चाहुनी में, तो यह भी याद रखिये गए इसमें, तो इसमें आप लोग क्या लगाओगी? तो इसमें पंडित गंगाधर चिठने सोंगे इसमें, ठीक है? तो इसमें ए ओप्शन लगा देना, अंगला कोशन है हमारे सामने, तिप्पुरा किस राजी की राध्धानी थी? तिप्पुरा, ए आप देख रहे हैं कि परमार या कल्चोरी होलकर सिंधिया, तिप्पुरा किस राजी आप बंस की देख लिए बंस भी लिखते आता है? इसमें क्या लगाओगे? परमार या कल्चोरी? तो इसमें आप देखेंगे तिप्पुरी के कल्चोरीयों, तिप्पुरा नहीं, तिप्पुरी होगा इसमें, तभी आप देखेंगे कल्चोरी लगा देना, और तिप्पुरी के कल्चोरीयों के बंस का पिथम ब्यक्ति को कल्स पिथम था, तिगवा किस जिले में इसते थे मंदिर है ये तिगवा मंदिर जबलपूर इंदौर मुरेन ग्वालियर तो ये जबलपूर में देखने को मिलेगा एक प्राचीन पुरातात्वी किस्थल है हिंदू मंदरों के भगवसेस बिद्धमान है या तो जबलपूर में ये देखने को मिलेगा भरूत के इस तूप की कुछ किस ने की थी भरूत के इस तूप की कुछ इसमें आप देखेंगे कि मद्वदेश के सतना जिले में आप लोग देखते ना बहुत इस्तूप और कलाकितियों के लिए पे सिद्ध है और कनिंगम ने सरपितम 1873 में इसे इस्तल को पता किया था कनिंगम ने ए ओप्सन ठीक है इसमें प्राचीन भारत में सत्ती पित्था की पिछलन की पित्थम पुरातादविक साक्चि कहां मिले हैं तो इसमें एरन होगा ठीक है और आंगे देखेंगे ताम पासान संस्किती से संब्रद स्थल काय था निमलिकित में से कहां देखने को मिलता है आपका काय था भोपाल जबलपूर ग्वालियर और उज्जेन तू कहां लगाओगे इसमें तो आप देखेंगे कि क्या ताम पासान संस्किती थी काय था तो यह आपको उज्जेन के निकट ताम पासान कल की संस्किती थी यह काय था संस्किती अनूब किसका प्राचीन नाम है अनूब किसका प्राचीन नाम है नर्वर का दमोय का यह आप देखें खजुराहो निबाड निबाड का आप देखेंगे देखने को मिलेगा निबाड के नाम से भी इसे जानते हैं तुमेन अवलेक क्या तुमेन अवलेक कहां इसते थे यह कहां दतिया गुना जवलपुर तो तुमेन अवलेक गुना में देखने को मिलेगा गुप्तबास से संबन्देत है यह ठीक है तो यह भी याद रखेगा अंगले कुष्टन की तरफ चलते हैं एक रहा चरहुन पाद्युका गोली कांड कहां हुआ था रीवा ग्वालियर सागर या चातरपुर चारहुन पाद्युका तो यह चातरपुर में हुआ था 1931 में चातरपुर सहर में चरण बाद्युका नामक एक नामकिस्तान पर रियासत की ब्रोध में एक बड़ी आयवित हो गई थी बेटिस पुलेस ने चातरपुर में गोली चला दी थी इसा ही चारहुन पाद्य का अत्याकांड भी कहते हैं थाकुर रणमसिंग ने सुतंता के लिए संगरस कहां पर किया था थाकुर रणमसिंग ने सागर रीवा पनना सतना आपको सतना में देखने को मिलेंगे कहां के सतना में और आप देखेंगे कि 1857 में सतना जले के मनक खरी ग्राम के निवासी ठाकुर रर्मसिंग ने अंग्रेजों के खलाबे आप देखेंगे एक तरह से विद्द्रो किया था बीरंग ना अवंती भाई किस स्थान से संबंदित हैं मंडला जवलपूर जवलपूर बालागाट सीवनी तो कहां से संबंदित हैं सिवनी जिले में जनमी थी ये लोधी भारत अवंती भाई लोधी भारत की पिथम सुतांते संगरा में महत्पूर्ण भूमी का निवाई थी इनों ने तो ये सिवनी देखेंगे आप लोग भोपाल प्रजा मंदल की स्थाफना कब हुई थी भोपाल प्रजा मंदल की स्थाफना कब हुई थी 1927, 1928, 1938 इनमें से कोई नहीं तो 1938 में आप देखें हुई थी जवाहलाल नहरू की अध्यक्ष्टा में अकिलभातिये देशी राज्यो लोग परिशन से पेरित होकर 1930 में भोपाल राज प्रजा मंदल की स्थाफना हुई थी चावल अनुसंधान संस्थान कहां है देखने को मिलेगा खरगोन बाला गाट या फिर आप देखेंगे कि यह आपका बढ़वानी सिवनी चावल अनुसंधान संस्थान की बात हो रही है एक हैदराबाद में भी है तो यह भी याद रखिएगा ठीक है एक ओडिसा में भी है देख लिए और अगर आप देखें मद्विदेश में पूँचे तो बढ़वानी में आप देखेंगे ठीक है बड़े द्यान से पढ़िएगा कुश्चन वह मैं पर आके कई बार पूँच लेता है आम अनुसंधान के अंद अब आप देखें ओप्सन के हिसाब से लगाएंगे ना आप तो ए नर्सिंग पूर गोविंदगर रीवा बावई होसंगवाद टिमर्डनी हर्दा आम अनुसंधान के अंद की बात हो रही है आप लोगों को बैंगलोर में भी देखने को मिलेगा फलों के राजा की नाम से भी आप लोग आम को जानते हैं लेकिन अगर बात करें तो आप देखेंगे यह आप लोगों को आम अनुसंधान के अंद कहां देखने को मिलेगा यह से आप लोग राज की बात करें तो आप लोग इसमें उत चलिए देख लिए ये आप लोगों को मालू होना चाहिए क्या कि मद्ध प्रदेश में टेशू कल्चर प्रियोग साला अपकी कहा है बैतूल में आप लोगों को देखने को मिलेगी केंदरी किसी अभियांत की साथ संस्थान कांबोपाल में देखने को मिलेगी राश्टी हार खरबदबार अनुसंधान केंद ये आपको जवलपर में देखने को मिलेगा अंगूर अनुसंधान केंद रतलाम में देखने को मिलेगा मद्ध विदेश में धान अनुसंधान केंद बढ़वानी में मद्ध विदेश में कपार अनुसंधान केंद खरगोन में केंद रिया अलू अनुसंधान केंद ग्वालियर में और डॉक्टर साव अंबेड कर राष्टी ये सामाजी बिग्ज्यान संस्थान इंद और में मद्द्द देश की विथम लियाने पिरयोखसाला कहा है आपको सागर में टिक है तो ये OUT रखेगा तो ये भी याद रखेगा तोलसी सोथ संस्थान बता चुका हूँ राष्टी गामदेनीं सेंटर टार सी राष्टी बिद्दूशnya बिच्रा सेंस्थान नुस अनुसंधान संस्थान शेहोर में, गन्ना अनुसंधान के अंदर नरसंगपुर में, ठीक है, तो यह आप लो याद रखेगा कुछ, कपास अनुसंधान के अंदर खरगोन में, और लेजर करन उर्जा अनुसंधान के अंदर इंदर में, यह कुछ यांस कई बार कुछ लेगा इस तरह के, यह आप देखें कि गोबिंदगर रीबा लगाओगे इसमें, ठीक है, कपास अनुसंधन के अंदर कहा है, बताईए, खंडगा, खरकॉन, बढ़वानी, कहां लगाओगे, या भुरहानपूर, खरकॉन में लगा देना ये, मद्विदिस में मिट्टी, परिक्षण, पिसीक्षण संस्थान का है, बताईए, बताईए, मद्विदिस में मिट्टी, पिसीक्षण, या परिक्षण, परिक्षण, पिसीक्षण संस्थान की बात हो रही है, बहुपाल इंदर, गौालियर और जबलपूर, बहुपाल में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, सिहोर में पावर खेड़ा और है, तो यह जरूर याद रखे, कई जगर आप देखेंगे, तो इसमें तो फिरहाल आप लो, क्या लगा देना, बहुपाल ही लगा देना, मदवधे से में राष्टी ये सुयावीयन अनुसंधान के अंद का है, राष्टी ये सुयावीयन सनस्थान की बात हो रही है, बहुपाल, इंदर, मंदसोर, या फिर आपकी एक है उज्जन, दिवास, बताईए, इंदर में हो गई, ठीक है, कहां इंदर में होगा, चलिए आंगे चलते हैं मेर्दा परदन की सरवादिक समस्या का है भेंड मोरेना बैतुल और संगवाद रीवा सतना सिवनी बाला गात तो आप सभी जानते हैं भेंड मोरेना ही होगा इसमें चमल लदी भीयार बन जाते हैं वाँ डांकू छप जाते हैं फिर मद्विदेस खन परचपन 1965 कप की गई थी 1962 में की गई थी वी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें अंगला कुशन है हमारे साम्पोण मद्विदेश में संपोण को वेला किन चत्टानों से प्राफ्त होता है अगने चत्टानों से बैसाल्ट बालुए या आप देखेंगे टर्सरी किस तरह की चत्टानों से प्राफ्त होता है गौडवाना गौडवाना से होता है यह आप लोग जरूर ही याद रखेगा लेकिन इसमें आप देखेंगे कि क्या पुंचरा है अगने या चत्टान बैसाल्ट इस तरह की चत्टानों से पुंचरा है अगने पुंचरा है अगने पुंचरा है अगने पुंचरा है अगने पुंचरा है ऑपन अगने रादा र dismiss में आप लेकिन आ ख मथ Heck लोगती शचरा है अगने ञितना रेका इसक्त्तम है बड़्ीन दॉतों है आमे आपने पुंचरा है Chand leg ok तो इसमें आप देखें कि तर्शरी चत्रान लगा देए ना सिंध नदी का उधगम कहा है सिंध नदी का उधगम इस्तल की बात हो रही है एे option इसमें कहरा है आप से काक्री वर्डी कि कंवरा एक सिन ओणन्ज तीस राइं के мире कशन कर आ़ म्हादेव परवत सिंध ना कि सिंधू याद रखेगा मद्ध विदेश उत्पर विदेश में बहती है सिंध ठीक है और विदीशा जिदले से निकलती है यमना में मिल जाती है तो यह भी आप लोग याद रखेगा यह आप देखेंगी विदीशा जिले की सिरोण तहसील से निकलती है मालवा के पठा से तो इसमें आप लोग भी लगा देना युनेश को द्वारा गोसित विस्से धरवर सूची में समलित नहीं है खजुराहो सांची भीमबैट का आजमगर की पहारी है तो आप देखते हैं खजुराहो है, सांची का है, भीमबैट का का ही आजमगर की पहारी नहीं है और इनके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ कब-कब सामिल किया गया है नहीं क्योंकि इनसे कुश्चन कई बार पूँच लेता है तो खजुराहो का 1986 में, सांची का 1989 में, भीमबैट का को 2003 में सामिल किया गया था युनेसको की विश्च से धरवर इस्थल में मुक्तागिरी तीर्थ इस्थल कहा है, मुक्तागिरी तीर्थ इस्थल कहां देखने को मिलेगी दतिया में, बैतूल, सौनकक्च या उदैगिरी कहां देखने को मिलेगी बैतूल में देखने को मिलेगी है, ठीक है अंगला कुछन है भारत भावन भौपाल की स्थापना कब हुई थी भारत भावन भौपाल की स्थापना कब हुई 1989-1982 और 1992 या इन में से कोई नहीं तो 1982 में हुई थी ठीक है मद्वदेश का सबसे पूरी भी जिला कौन सा है मद्पिदेश का सबसे पूरी भी जिलागर आप लोग देखना चाहें तो मैं आपको बड़े ध्यान से पढ़ लिए इसलिए बोल रहा हूँ और भी बालागाट, सिंगरोली, मुरेना, अली राजपुर मुरेना तो उतर मिदेखते हैं, अली राजपुर, आप लोग कहाँ देखते हैं एत पशिम में देखते हैं, सब बालाघाट आप लोग देखेंगे नीचे एक तरसे आप देखेए छथिछ गड़ के लेकिन आप लोग देखेंगे पूर में देखने को मिलेगा जंतर मंतर ओज्जेन की रिमाता जीवाजी राव सिंदिया पतंजी सवाई जैसिंग मत्पदे सासन तो यह आप देखेंगे सवाई जैसिंग ने बनवाय था ओद्धोगे विकास केंद मालनपूर कहा है यह कुश्चन से भी कई बार पूँच लिया है बताएए ओद्धोगे विकास केंद मालनपूर जाबगा जिले में है धार में है पन्ना में है भिंड में है चलिए भिंड बालो तो भिंड में आप लोग देखते हैं मालनपूर मद्गदेश का सबसे बड़ा कुईला चेत कौन सा है सिंगरॉली सुहागपूर तवा काना घाटी बताएए मद्गदेश का कुईला चेत कूच रहा है सबसे बड़ा कहां देखने को मिलेगा सुहागपूर कोल फिर्ल देखने को मिलेगा बी ओप्सन ठीक है चंदरी असोक नगर की कलेकी निर्माता कोन थे चंदरी के कले के ये आफ लोग देखेंगे टिक है चंदरी असोक कि बात हो रही है असोक नगर की राजबसंती या किर्ती पाल जै सिंह मांस सिंह तॉमर कौन होगे चंदेरी का प्रिमुकासन बुंदेला राजपूत अंद्वारा बनवाए गया था दुरुखपितिहार राजा अंद्वारा भी बनवाए गया किस राजा ने बनवाए था चंदेरी के किले को चले बताइए इसके बारे में भी उच्चनदेरी के लासी उपरी से 130 किलोमीटर दूर देखने को मिलेगा तो यह भी याद रखिएगा झाल दूर दूर चंदेरी से 150 किलोमीटर थाजने को यह आप देखे चार हिस्सों में बटे हुए इसमाहिल का निर्माद 1445 में करवाय गया था और निर्माद 11 सतीब किर्थी पाल महराज ने तो भी आप्सन रहेगा निमलिकित खनीजबा उत्पादक जले सही है एसवस्टर सीधी ग्रेफाइड बैतोल लोहा सतना बॉकसाइड इंदोर बताईए क्या लगाओ गे भाव इनमें क्या सही होगा कई बार कुश्टन से इस तरह की पूछ लेता है आप लोग से और फिर खश्ट जाते हैं आप लोग तो हर उसे याद रखा करिएगा तो यह आप देखेंगे कि मद्वरेस की उड़ाइड बाकी तो सब बेकार हैं लेकिन आप देखते हैं कि गिरफाइड बैतूल में जरूर पाया जाता है कैन नदी का उद्गम स्खल पूछ रहा है आपसे सत्पोडा परवत कैमूर परवत मेकाल परवत महादिव परवत यह आप देखेंगे कि मद्वरेस उड़ाइड परवत कैमूर मेकाल महादिव यह कैमूर से इंखला से निकलती है कहां से कैमूर से कैन नदी और यमना नदी की साहग नदी है कटनी जिले से मद्विदिस का पिथम राष्टी उद्ध्यान काना पैंच बताईए और या फिर आप देखेंगे इपन्ना या माधाओ कौन सा है तो आप देखेंगे कि पहला काना किसली राष्टी उद्ध्यान था 1905 पर में इसकी स्थाफना हुई थी माधाओ राष्टी उद्ध्यान की आप देखेंगे इपन्ना था तो आप सभी जानते हैं कि किसका था बंदेला यह होगा और बंदेला बंस की राजया द्वारा ओर्चा को बंदेलखन की राध्दानी भी बनाया गया था तो इसमें बंदेला लगा देना यह आप देखें कि गलत है यह बैतवा कहां से निकलती है सौन कहां से निकलती है काली सिंद्ध से कहां से निकलती है ताफ्ती नदी कहां से निकलती है इनके बारे में आपको बताना है क्या बताना है बताना है कहां से कौन से नदी निकलती है बताईए अगर हम लोग बैतवा की बात करें न सबसे पहले तो बैतवा आपकी कहां से निकल बैतवा की बारे में याद रखें पहले तो ए बैतवती के नाम से आप लोग इसे जानते हैं और ए आपकी कुमारा गाओं राय से इंजला मत्पदे से निकलती है और यमना में मिल जाती है तो पहला ठीक हो जाएगा इसमें फिर दूसरी आती है आपकी सौन नदी ये कहां से निकलती है सौन नदी आप देखेंगे कि ये आपकी सौन नदी भारत ये आपकी मदपदेश उप्तरपदेश में बहती है अमर कंटक से निकलती है और इसलिए आप से पूछ रहा है, काली सिंधी की बात करें, काली सिंध, तो यह आप देखेंगे कि यह भी मद्ध प्रदेश में, यह आपकी बागली मद्ध प्रदेश से निकलती है, ठीक है, चम्बल में मिल जाती है, और तापती नदी, यह आप देखेंगे मुल, तापती नदी, खम्बात की खाड़ी में गर जाती है, मुलताई पहाड़ियों से निकलती है बैतूल से, तो इसमें सी लगा देना, ठीक है, सी गलत है बाकी तिनों, बिलकुश सही है, भगव और यह हाट किससे सम्बन दे थे? भेल जनजाती, किसले भील से जनजाती से? मेहर का पिसिद कारण क्या, संदर मंदर के लिए पिसिद संगीत के कारण, पिसिद बन और जियुतिलिन के कारण? तो आप देखते हैं संगेजीत की राध्धानी कहते हैं आप लोग प्रिगे निम्ने में से किस गाय का जनब मदकदिस में नहीं होगा है उस्ताज हापिज अली खा या आप देखेंगे लता तांसेन या उस्ताज अदाउद्दिन खा लता मंगेश कर तो इन सब के बारे में आपको बता देता हूँ थोड़ी थोड़ी जानकारी उस्ताज हापिज अली खा की अगर हम लोग बात करें तो इनका जनम ग्वालियर में हुआ था 1888 में 1972 में इनकी डेथ हो गई थी नई दिल्ली में तो इनका तो मद्वदेश में हुआ है दोसरे हैं तान सेन तो ग्वालियर में इनका जनम हुआ था सन 1500 में और 26 अपरेल 1586 में आगरह में इनकी डेथ हो जाती है उस्ताद अलावद्दीन खा तो यह आप देखेंगे कि इनका जनम बंगला देश में हुआ था और मेहर में इनकी डेथ होई थी और लट्ता मंगेसकर की अगर हम लोग बात करें तो यह आप देखेंगे कहां इन दौर में हुआ था तो इसमें आप देखेंगे किसका अलावद्दीन उस्ताद अलावद्दीन खाँ होगा से ऑप्सन लगा देना तकि तीनों का जनब मदप्रेश में हुआ तांसयन का जनब कहां हुआ था इसका तांसयन की बात हो रही है मेहर भीयट पचमणी उमरिया तो गट वालियर में हुआ था ठीक है यह भीयट आप लोग लगा दे ना ग्वालियर भी एट में और ग्वालियर है तो ग्वालियर लगा देना, अंगला गूशन है हमारे सामने, निमलेकित में मद पदेश का पेसेदि लोग साहतिकार नहीं है, पताईए, साहतिकार नहीं है, जगनिक संत सिंगा जी, संत कालू जी, या फिर आप देखेंगे, इसमे एक है आपका इसुरी कौन होंगे इसमें क्या इससे लोग साहितिकार नहीं है पूछता है लोग साहितिकार नहीं है तो इसमें क्या लगाओगे इनके सब के बारे में बता देता हूं तो आप लोग समझ जाएंगे मद्ध पदेश के पिसेद लोग साहितिकार नहीं है तो आप देखें जगनिक तो तो इसमें आप देखें जगनिक संथ सिंगा जी और इसुरी हैं लेकिन संथ कालू जी नहीं है ठीक है यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा और आप देखते हैं कि चली अंगले कुशन की तरफ चलते हैं और कहीं गलती हो जाती तो आप लोग बता दिया करिएगा चंदेल वंस की राध्धानी चित्कूट नोहिटा उद्यगिरी या आप देखेंगे कि एक है आपका बांधो गड़ क्या थी चंदेल वंस की राध्धानी की बात हो रही है और वैसे खजुराहू का नाम इसका था है जिसके बाद बगलकर महुबा कर दिया गया था ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा चित्पूर नोटा उद्यगिरी कलेंजर पर भी आप देखेंगे उन्हें सासन किया था महुबा कर दिया गया था इसे आप देखेंगे अगर हम लोग चंदिल बंसकी राध्धानी देखें तो तीन खजराहो एक बास्तु राध्धानी महुबा राजस्त राध्धानी कलिंजर सेन राध्धानी थी ठीक है तो यह सब याद रखेगा नाम कहां कहां से आप देखे किस तरह के कुश्चन्स पूँच लेता है संकराचार की गुफाएं कहां देखने को मिलेगी कहां संकराचार की गुफाओं और जैन में पचमड़ी में और उंकारिसुर में बैतूल में यह कहां है संकराचार की गुफाएं तो उंकारिसुर में जिलाखंडवा पूरवी निवाड में देखने को मिलेगी तो इसमें सी ओप्सन ठीक है आपका अंगला कुश्चन है आपका मत्वदेश हिंदी गरंत अकादमी भवबाल की स्थापना कव हुई एक 1994-1984-1996-1989 में तो इसमें 1969 में हुई थी जबालाल नहरू किसी विस्विध्यारे कहां है बताएए यह आप देखते हैं कि जरीबा सागर जबलपुर भवबाल तो इस जबलपुर में और 1964 में इसकी इस्थापना हुई थी कब हुई थी 1964 में इसकी इस्थापना हुई थी तो यह भी आप लोग याद रखेगा जबलपुर को नया एक राध्धानी भी कहते हैं भाई गुट की मुख विरांच भी आप लोग देखते हैं अंगला कुशन है हम देखेंगे मद्वदेश की प्रमुख जन जाती पीछे बता चुका हूँ आप लोग बताईए आपसे कुशन से मेरा है कौन सी है गोला गदेडू उस्सव किस जन जाती से संबंदित नहीं है गोला गदेडू उस्सव किस जन जाती से संबंदित है या नहीं है बताईए एक गोल गदेरू बिवा भी कहते हैं इसमें आप देखे किस जन्जाती से सम्मंदित है यह पूँचना चाहिए तो भील से सम्मंदित है भील जन्जाती से सम्मंदित है किस जन्जाती में सेवा बिवाह की पिता है एकिस जंजाती में सेवा पभा की पित्था आप लोगों फोर देखने को मिलेगी घॉंड भेल कोल तो आप देखेंगे कि सेवा भिवा अद्वासी जंजाती गरासिया में पिछले तेक विवा है गरासिय जंजाती वर अबधू के घर पर घर जमाई बन कर रहता है, उसे सेवा विवा कहते है, गरासिया, टीक है? तो यह आप लोग जरूर एयाद रखेगा, गरासिया जंजाती में है यह पता, इसमें? गरासिया में, अमीर खा समारू कहा होता है? अमीर खान समारू कहा होता है? बोपाल इंदौर ग्वालियर धार इंदौर में होता है ठीक है? अंगला गुश्चन है हमारे सामने 2011 की जिनकर्णा के अनुसार मत्वधिस में सबसे जानदा जनसंख्या बाला जिला कौन सा है? बताईव ग्वालियर इंदौर बोपाल गुर्षानपुर तो यह तो आपको मालू होगा कि क्या है? इंदौर ही डेखने को क्या? इसमें तो इंदौर है आपका इंदौर में आप देखेंगे सबसे जानदा अगर आप देखें कि क्या? मद्वदेश की जनसंख्या जनकरना 2011 अभी तक आप देखते हैं कि हुई है क्योंकि 2021 का आकड़े नहीं आया है तो एक जनकरना पर हम लोग के एक सामान नजर डाल लेते हैं मद्वदेश में पिथम जनकरना अठाली 1811 में हुई थी या जो याद रखेगा 1880 में वैसे आप देखे कि जनकरना अठाली 1872 में हुई थी पहली बार देश की बात अगर लोड मेऌ की समय लोड रीप्वन के समय से 1881 से नेमिज जणकरना हुई थी अगर मद्कदेश की पिथम जर्गना की बात करें तो 1881 में और 2011 में जो जंगरना हुई वो 15 भी जंगरना है मद्कदेश में और जंगरना कार आप सभी जानते हैं कि दस साल में होता है हर दस साल में यह आपको मालू होगा और इस सरकार करवाती है और जंगरना कार जंसंख्या अध मत्वधिस की जंगरना 2,11 के हिसाब से देखें तो 7,26,26,0809 देखने को मिलेगी ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा और इसमें आप देखेंगे पुरसों की बात करें तो 3,26,012,306 देखने को मिलेंगे और महिलाएं 3,50,014,503 है तो यह भी आप लोग याद रख देखेंगे और इंदोर सबसे जांदा देखने को मिलेगा 32,6,697 देखने को मिलेगा फिर दूसरे नेंबर पर जबलपुर का नमबर है तीसरे पर सागर चौतरे पर भोपाल पांचवे पर इंदोर है नियूंतम जनसंख्या में आप देखें तो हर्दा पहले पर इसकी जन जनसंख्या में भी छोटा है लेकिन अगर निवारी नहीं दिया गया है क्योंकि नई जनकरना होगी उसके हिसाब से आंकरे आएंगी तो हर्दा लगा देना ठीक है तो यह भी याद रखेगा और सरबादिक छेदफल आप सभी जानते हैं कि छेदवाड़ा का है और समसे कम दिया का है लेकिन आप देखे अगर उसमें दिया भी जगया है दिया गया निवारी दिया गया तो निवारी आप लोग लगाईएगा 2011 की जंकरना के इसाब से दिया है ठीक है लंगानपाद अगर आप देखें तो 931 से मद्दरीस का लिंगनपाद एभी आप लोग याद और बाला घाट में सबसे अच्छा लिंगन पाथ है, सरवादिक लिंगन पाथ, बाला घाट में 1021 महिलाए हैं, 1000 पुरसों पर, सबसे कम भिंड में 837 है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है, और भोपाल में जन संक्या घनत की बात करें तो सबसे जन्दा भोपाल में 855 ब और भोपाल और सबसे कम आप देखेंगे, अली राजपुर में देखने को मिलेगा, चलिए तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, चलिए अंगले क्विश्टिन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, मद्विदेश की राच्की ये खेल क्या है, मद्विदेश का राच्की ये मद्विदेश में कौन सी मिट्टी सबसे जानदा पाई जाती है, चिकनी मिट्टी, लेटराइड मिट्टी, या लाल मिट्टी या आप देखें काली मिट्टी, काली मिट्टी पाई जाती है, D option T है, मद्विदेश का पहला जीवास्मराष्टी उद्ध्यान किस जिले में ह मद्विदेश का राष्टी उध्यान पहला जीवास में राष्टी उध्याई बाला घाट सीवपरी या देनोरी ग्वालियर देनोरी में आप देखने को मिलेगा ए C ओप्शन ठीक है समे मद्विदेश का छेटफल अगर आप देखें तो हेक्टर में पूँच रहा है बताईए मद्विदेश का हेक्टर में पूँच रहा है जरूर आप लोग याद रखेंगा कोश्टन्स पूँच लेता है और आगर आप देखेश छेथफल में अगर हम लोग वैसे बात करें तो 3,00 लाग और ये 3,00,8,245 बर किलूमीटर में आप लोग देखेंगे 245 बर किलूमीटर मैं पहला हुआ है लेकिन मद्वदेश का हेक्टर में अगर पूछे तो पताए क्या लगा होके 308 लगा दे न लगभगी तो लगाओगे और क्या लगाओगे लगभग लगाती है न इसलिए बोल रहा हूं ठीक है चलिए आंगे चलते हैं मद्पदेश की सरकार की कल्प बैक्च योजना की बात हो रही है यह आप देखेंगे कि ए ओप्सन इसमें कह रहा है रेसम के लिए बहतर गुडबत्ता कीड़े में पिजनन डेहरी और पसुधन का विकास अनुसासित जाती और अनुसुचित जन्जाती के बेरोजगार युवाओं को खुद का ब्योसाय सुरू करने के लिए रक्सा टेंपो पिदान करना भूमी खरने के लिए दस साल के लिए गाज देना और रेसम के लिए आप देखिए हैं ठीक है तो यह ओप्सन ठीक रहेगा मत्वेश सरकार की द्वारा चलाएगी मापी यह बताए रेसम के लिए आप देखिए पवन पुत्र स्क्रीम है अनुसूचित जाती और जजाती के विरोजियारों को एक तरह से ब्योसाय सुल करने के लिए रिक्सा और टेंपो दोना वो बसंद्रा इसकी भूमी ग्रेंड और मादा और यह उजना दुख पसूबल से सम्मंदित है तो इसमें तो यह ओप्सन लगाओगे आप लोगे मद्विदेश के पहले मुक्षिन यादिश का नाम का जश्टिस कार्दू जश्टिस खान विलकर या इन मैसे कोई नहीं तो आप देखते हैं कि एह में हिदायत उल्ला है थे ठीक है मुक्ष नियादिश मद्विदेश के पिदेश में कौन सा जिला सहत का सबसे बड़ा उत्पादक है मुरेना और संगबाद सिवपूरी या आप देखेंगे च्छतरपूर तो आप देखेंगे कि मुरेना सहत के लिए सबसे जानदा आप देखते हैं या मुरेना यह उप्सन ठीक है समय अंगला गुष्य ने मद्विदेश में नरवधा नदी की लंबाई कितनी है मद्विदेश में नरवधा नदी की लंबाई गुंसरा है 1078 किलोमीटर 1077, 1066, 1055 1000 1070 आप लोगों को देखने को मिलेगी ठीक है दस सततर है बी ओप्शन ठीक है बा या भी मद्वदेश के विधान सभा के पहले speaker कौन थे पहले speaker अध्यक्ष की बात हो रही है और जो विधान सभा सदस्थ होते है ना उनी के द्वारा इनका चुनाव किया जाता है पंडित कुंजिलाल दुबे डॉक्टर सीता राम सीता सरनसर्मा डॉक्ट इस और दास रोहिनी कासी परसाद पानने तो आपको बता दूँ पंडित कुंजिलाल दुबे थे ठीक है 1956 से संतावन तक रहे थे उसके बाद भी आंगे विए रहे लच्छी वाई नेशनल इंस्टिटूट और फिजीकल एजूकिसन मद्विदेश में कहां देखने को मिलता है घोपाल में है गौालियर में है देवास में है या आप देखेंगे कि आपका अलीराजपुर में इसको एक विश्चन का ही एकजाम में पूच लिया गया है तो यह आप लोगों को कहां देखने को मिल जाएगा गौालियर में ही आपको देखने को मिलेगा यह ठीक है गौालियर में है जन संक्या की दिरिष्टी से मद्वदेश का कौन सा इस्थान है यह आप लोगों को पीछे बताया है याद हो अगर आप लोगों तो आप लोग बताईएगा कौन सा है छेतपल में तो दूसरे नमबर पर है हम लोग लेकिन जन संक्या की मामले में किस नमबर पर है चलिए तो पांच बाह हमीं बता देते हैं मद्वदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहते हैं, मद्वदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहते हैं, कैन, वैतवा, चंबल, नर्वदा, किसे कहते हैं, तो नर्वदा ही को कहते हैं, ठीक है, मद्वदेश की जीवन रेखा, D या D option है कालीदा समारो कहा होता है बहपाल गॉालियर ओजेन इंदॉर बढ़ाईए ओजेन में होता है फिती वर्स ओजेन में मदविदेश का सबसे उचा बांध काउन सा है मदविदेश का सबसे उचा बांध काउन सा है मद्विदेश का सबसे उचा बांद पूच रहा है इंद्रा सागरबान, गांधी सागरबान, बैरग बांद, इंद्रा सागरबान देखने को मिलेगा माखनलाल चतुरवेदी, समारो, पिदेश के किस जिले में होता है माखनलाल, चतुरवेदी, समारो, मद्विदेश के किस जले में होता है छेदवाड़ा, जवलपुर, ग्वालियर, पालगहट तो यह आप देखते हैं, जवलपुर में होता है मद्विदेश का सबसे उंचा, सबसे लंबा बांध कौन सा है मद्पदेश का सबसे लंबा बांध कों सा है बताईए पहला ओप्षन आप से क्या कह रहा है इंदरा सागर, बर्गी सागर, बन सागर और गांधी सागर तवा नदीबर बना तवा मद्पदेश का सबसे लंबा बांध है इसकी तवा बांद की को लंबाई 332 मीटर आपको देखने को मिलेगा 322 मीटर ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा बरगी बांद इसमें बरगी बांद लगा देना भी ओप्सन लगा देना ठीक है ओप्सन देख लाए ना जो जिस हिसाब से है वही लगाना परेश्थान मत होना अंगला कुष्टन है छेटपल की आधार पर मत्पदिस का सबसे बड़ा जिला तो यह आप सभी जानते हैं कि कौन सा है छेटवाड़ा ही देखने को मिलेगा अभी बता चुका हूँ आप लोगों को पाताल कोट घाटी मत्पदिस के किस जिले में देखने को मिलेगा पाताल कोट घाटी की बात हो रही है छेटवाड़ा बैतूल बाला घाट गौालियर छेटवाड़ा जिले में आप लोग देखते हैं इसे मत्पदिस की सबसे उची चोटी कौन सी है बताए धोफगड़ गुरु सिखर पारसुनाद कल्सु भाई यह सब आप लोगों को मालू होना चाहिए धोफगड महादिव पहाड़ियों का और पूरे मत्पदिस का उचितम बिंदु है सत्थ पुड़ा सिंखला में पचमड़ी में इस्तित्थ है इसकी उचाही तेरे सो बावन मीटर है ठीक है धोफगड अंगला कुश्य ने मत्पदेश की बित्त आयोक का पहला कारकाल क्या था बित्त आयोक का पैसे की विवस्ता की बात हो रही है बटवारे की एक अपरेल 1966 से 31 मार्ज संद दोहजार था एक उननिस सो क्या लगाओगे तो 1995 में गठित किया गया था यह आप लोगों को मालू होना चाहिए मत्पदेश रवाच्चन आयोक की बात हो रही है निर्वाचन आयोक आप लोग देखते हैं बित्त आयोक भी आप लोगों को मद्पदेश में देखने को मिल जाता है सूचना आयूग भी मद्वधिस में देखते हैं आप लोग इन सब के बारे में अगर आप लोग कहें तो बता देता हूँ आपको एक एक करकी सभी के बारे में देखिए अगर हम लोग राज निर्वाचन आयूग की बात करें तो अनुचे 243 की अंदरगत आप देखेंगे कि इसका राजपाल निउक्ती करता है चुनाओ आयूग की बस्ता की गई थी जो आप देखते हैं कि आज के सरपंच वरपंच की चुना होते हैं न उनी की बात हो रहे है और 1994 में आप देखिए इसकी स्थापना हुई मानौ अधिकार मध्यपदिस मानौ अधिकार आयू की बात करें तो अब 13 सेप्टमबर 1995 को किया गया था इसका गठन राज सरकार द्वारा और राज महादिवक्ता अनुचे देख सततर की अनुसार महादिवक्ता विधान सभा का सततर नहीं होता है लेकिन आप देखिए इसकी नहीं उक्ति होती है ठीक है टोई आप लोग जरूर याद रखिएगा वित्तायो ग्यारे 14 जून 1994 को किया गया था गठन इसका मद्वदेश में ठीक है तो लेकिन आप देखेंगे कि यह पहला इनका था एक अपरेल 1996 से 31 मार्च 2000 तक ठीक है तो आप लोगों को 1900 यह आप देखेंगे पंचार में मैं गठित किया गया था अगर इसमें देखेंगे कुश्चन्स पूचे आप लोगों से कि मद्वदेश में पिथम राज बित्तायों ने किस बस अपनी रिपोर्ट पिस्तुत की थी तो आप लोग 1996 लगा देना वैसे 1995 से सन 2000 की बीच आप लोग देखेंगे ठीक है और आप देखें चुनाओ आए उस पर बित्ता आपका जो परिक्षा घरवाता है उस पर छोड़ देना चाहिए क्यूंकि आप देखते हैं बहुत परेसानी देखी जाती इस तरह की कुश्चन्स जब फसाने वाला पूंच लेता है तो अंगला कुश्चन है उत्तरपिदेश मद्पिदेश का सयूख प्रोजेक्ट कौन सा है राजघाट माता ठीला बंसागर बताएए प्रोजेक्ट कौन सा है राजघाट आप लोग देखते हैं बैध पान अधी पर है ना चन्देजी से 14 किलो मीटर दूर अगला है Madcadisi के साची में किस समुदाय का पिसिद पर रेटनिस्ताल है? हिंदू, मुसलिम, बहुत इसाई साची आप देखते हैं की बहुत दों के लिए पिसिद्ध है किसके लिए है? बहुत के लिए पिसिद्ध है चित्गुप्त मंदिर की बात हो रही है, बताईए इसमें, बिदीसा खजुराहो सत्ना गुवादियर, चित्गुप्त मंदिर, खजुराहो में आप लोगों को देखने को मिलेगा, चित्गुप्त मंदिर, निरंधार पिसास सेली का एक मंदिर है, खजुराहो में, ठीक है, कुष्यान BM का मंदिर है। म Спाहसा में मंदिर के या बहसाहिए और इंसे नाम सास बाहई दिया गया है निर्मेट हिंदु मंदिर है का हूँ ग्वालियर में जाएंगे तो आप लोग देख सकते हैं मद्विदेश का सौमनाद किसे कहते हैं मद्विदेश का सौमनाद किसे मंदिर को कहते हैं बताइए इसमें आप देखेंगे कि आपका क्या होगा भोचपुर को किसे भोचपुर को कहते हैं यह आप देखेंगे कि बैतवधी नदी के किनार इवसा उत्तर भारत का सौमनाद भी कहा जाता है इसे चले एंगला कुश्चन है मत पर इसकी किस सहर में तांसें का मकबरा आप लोग देखते है तांसें का मकबरा पूँच रहा है ग्वालियर मुरेना जाबुआ भोपाल तो यह तो मालू ही होगा आपको क्या लगा है आपने ग्वालियर आप देखेंगे क्या ग्वालियर तांसें का वच्पन का नाम रामतनू था और तांसें संत संत मुहम्मद गौस की जिस्टे थे ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे सामने चंबल लदी का उद्गम इस्थल का है चम्बल नदी का उद्गम स्थाल आप से पूँच रहा है तो इसमें आप देखेंगे कि जाना पाओ की बाहर ये मद्दपदे से निकलता है दच में महू सहर की इंदौर के पास थे ठीक है अंगला कुशन है जहाज महल कहां देखने को मिलेगा जहाज महल आपको कहां देखने को मिलेगा असीगड, मांडो, ग्वालियर, पच्मरी तो यह आप तो जानते होंगे कि जहाज महल मांडो में देखने को मिलेगा धारजली में मांडो गड में मांडो में अंगला कुशन है मांडो गड़िस के निमलिकित परेटर इस तलों में से कौन अपने मंदिरों के लिए पिसिद्ध है मंदिरों के लिए कौन पिसिद्ध है मुझे तो लगता है कि एक ही है उसका नाम है खजुरा हो यह और कोई बताई खजुरा हुई है यहां आप देखते हैं बहुत सारी मंदिर आप लोग देखते हैं सी ओप्सन ठीक है मांड़िस के निमले के निमले जिलों में से किस जिले ने में सदुवडा परव सिंखला नहीं है हर्दा वैतूल और खंडवा छिद्वाड़ा बताईए तो इसमें आप देखेंगे कि कौन होगा हर्दा होगा निमले कित्र में से सारुजनिक पितिश्ठान नहीं है यह आप देखेंगे सारुजनिक पितिश्ठान नहीं है कौन सी नहीं है पूँच राय तो इसमें आप देखेंगे जब भूल भोपाल लेदर इसमें गवालियर ओर्डिनेंस फैक्टरी है जबलफुर एलकुएट फैक्टरी है निमच भारत हैवी लेक्टिकल से इसमें लिमिटेड भोपाल लेदर फैक्टरी नहीं है सतनावे सन 1873 में भरूत इस्तूप की कोछ किस ने की थी मनुभावी असो कनिंगम हैलियर डोरस बताई इसमें इसमें क्या होगा तो मुझे लगता है कि लगा दिया होगा आप लोगने क्या लगाया बताई इसमें लगाया होगा आप लोगने अलेकजिंडर कनिंगम सी ओप्सन ठीक है भारत का लेजर करन परवाणू उर्जा नुसंधान केंद मत्पितिस के किस नगर में स्थाफित किया गया है जवालपूर जवालपूर उज्जेन इंदौर और भोपाल बताईए कहां देखने को मिलेगा यह आपको कहां देखने को मिलेगा इंदौर में देखने को मिलेगा अंगला कुश्य ने कौन सी परियोजना मत्पितेस तथा गुजरात की सयुक्त परियोजना है नर्बदा घाटी तुंगद्दा तावा नदी महा नदी सरदा सरोबर बांग गुजरात मत्पितेस की रासरकारों ने सरदार सरोबर परियोजना और नर्बदा सागर परियोजना बनाई हुई है नर्बदा घाटी मत्पितेस राष्टी गरामी रोजगार गारंटी योजना को लाउग किया था मत्पितेस ने कि दो मार्ट 2007 को एक जन्वरी 2008 को दो फर्वरी 2005 को बारे फर्वरी 2006 को तो बदाएए यह आप देखेंगे कि दो फर्वरी 2006 को इसमें शुरू किया गया था मद्देश में ठीक है तो यह आफ लोगों को मालू होना चाहिए फर्वरी 2006 में तो अगर दो फर्वरी नहां दिया हो आप लोगों को तो फर्वरी 2006 में आप देखेंगे इसे तो फर्वरी 2006 दिया हो तो आप लोग डी लगा सकते हैं लेकिन याद रखें दो फर्वरी 2014 क्या करें आप देखेंगे कि और आप देखिए कई लोगों ने इसमें दो फर्वरी 2005 भी मारा आयों ने देख लिए तो यह भी क्या करता है बड़ी परेशानी है देखिए बिलाई इस पात कारखानी को पादन में कब शुरू हुआ था कि दो दोजार उननीस सो सतर भेलाई इस पात कारखा ने उत बादन की बात हो रही है और इस ओविए संकी मदस से किया गया था इसमें आप देखने को मिलेगा बदाख इसमें आप देखिए उमरिया आप लोग लगा देंगे क्या उमरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा बी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें पिदेश का एक मात घड़ी कारखान बनाने वाला कारखाना कहा है मत पिदेश में चोटे चोटे कुश्चन से इस तरह के कूछ लेता है कई बात होसंगाबाद, हर्दा, बैतूल, उजयन तो यह आप लोगों को कहा देखने को मिलेगा बैतूल क्या देखने को मिलेगा बैतूल ठीक है, C-Option ठीक रहेगा इसमें इसी आगर सबसे बड़ा सुयाबीन सेंध मद्वित इसमें कहा इस्थाफित किया गया है, भोपाल, धार, उजयन और इंदौर वाट आईए इसमें भोपाल, धार, उजयन, इंदौर तो उजयन में आप लोग देखेंगे इससे ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने मद्वित इसके किस जिले में अखवास काज का कार खाना है रायसेन, गुर्हानपूर, जाबुआ, भोपाल बताईए किसमें लगाओगे इसमें तुष्ट में आप लोग देखेंगे गुर्हानपूर नयापा नकर आप लोग सुनते हैं ना उसी की बात हो रही है राजमेसुस्क बंदर का स्थापित है मुरेना धार पीथमपूर या आप देखेंगे गुना कहा देखने को मिलेगा आपको यह देखने को मिलेगा आपको पीथमपूर मद्पदेश में इमपूरियम का नाम है मिगनैनी बसुधा कलमाई इमपूरियम का नाम है मुरेगनैनी ठीक है अंगला कोश्चन है हमारे सामने ग्यारवी पंचवर्सी योजना में विकासदर कितनी निर्धारित की थी मद्पदेश में इस तरह के कुश्चन से भी पूँच लेता है कही बाद बताएए और यह MPPSC में भी पूँचे हैं इस तरह कि आप देख रहे हैं तो आप देखेंगे 8.1% या लेकिन उस ने के बाद 7.9% की विकासदर हासिल की थी तो 7.9% की प्राप्त की थी और रखी कितनी गई थी भारत की बात कर रहा हूँ मैं ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा 7.6 रखी गई थी मदबदेश में तो C ओप्सन रहेगा इसमें राज में 11.5 वर्षी योजना में सरवाधिक बजट किस छेत में दिया गया था परिवान समास समाजिक सिवाएं सिचाई और आप देखेंगे उर्चा मदबदेश में किस बताईए समाजिक सेवाओं में ही दिया गया था ठीक है वी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें चलिए अंगला कुशन सत्ना इस्ति सिमेंट का रखाना किस कंपनी से ने स्थापित किया है सत्ना का रखाने की बात हो रही है इसमें जेपी सिमेंट द्वारा अलटा टेक द्वारा या आप देखेंगे और किसी के द्वारा तो सत्ना का नाम सात स्माट सहरों में भी है बिड़ना घराने के सिमेंट के दो कार खाने यहां देखने को मिलेगे तो विद्ला का और पिसन द्वारा ठीक है यह आप लोगों को को याद तो रखना चाहिए इसमें विर्ला कॉर्पोरेशन अंगला कुश्चन है रक्षा गाड़ी कारखाना किस सहर में देखने को मिलेगा रक्षा गाड़ी कारखाना इन दौर में एट आरसी में जबलपुर में या या आप देखेंगे ग्वालियर में या बताईए और अच्छा गाड़ी तो यह तो आपको मालू है जबलपुर में यह होगा C option ठीक है इसमें मद्विदिस में सरपितम सूस्ती बस्त मिल कहां इस्ताबित की गई थी सूस्ती बस्त मंदस और राजगर बुरहनपुर या आप देखेंगे कि आपका एक जाह हुआ तो यह आप देखेंगे कहां की गई थी मद्विदिस में इसमें तो आप लोग बुरहनपुर ही लगाएंगे मुझे लगता है बुरहनपुर ही रहेगा आपका मद्विदिस के किचली में सरबादिक उद्द्योग घनत है रतलाम भुपाल इंदोर धार बदाईए तो इसमें आप देखेंगे चिदवाडा में है बैसे आप लोग देखें तो ठीक है उचिदवाडा ना हो तो फिर क्या लगाओगे आप लोग तो फिर तो आप लोग इंदोर लगादेना भाई क्या इंदोर लगादेना कि धार में भी है और यह हैं आप लोगों को जरूर मालु होना च्छी कही में आप देखें धारवी में भी बता रहा है Dame kis Jilay में है तो इसमें आप देखेंगी धार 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 तो धार लगा ना इसमें आप देखेंगे इन्दोर एक अधिक पर अंसर धार ही बताए जा रहा है ठीक है तो इसमें परेशान नहीं हो नहीं वरना कुछ शन्स गलत कर बैठें क्योंकि आप देख रहे हैं कि दो दो जगह रहते हैं लेकिन आप देखें फिर भी आयों जो सही मान रहा हो ही लगाएंगे हम लोग आप्टिकल फाइवर कारखाना मदवरिस कि राज में कहां इस्थाबित किया गया आप्टिकल फाइवर कारखाना उजयन रतलाम भोपाल या आप देखेंगे इंदोर अप अप्टिकल फाइवर कारखाना कहां है अब भोपाल में आप लोग देखेंगे से ठीक है भोपाल होगा इसमें यानि कि आप देखें सी आप्शन आपने लगा दिया होगा इसमें अंगला कुछिन है हमारे सामने मदवदेश के किस सहर में क्रिस्टल आईटी पार्क बनाए इंदोर में के इंदोर में बनाए गया है ठीक है अंगला कुछिन है मद्वदेश योजना मंदल मद्वदेश में योजना मंदल का गठन किस बार्स हुआ था 1906-1980-1972 24 अक्टूबर 1972 में D option रहेगा साथ मार्ट 1903 में पितम पंचवर्शी योजना के ताहित गांदी सागरबान का अरसल नयास किस ने किया था बताए डॉक्टर राजिन पे साथ भीमराव मेटकर पंडिजवाहलाल नहरू इन में से कोई नहीं तेन है तो पंडिजवाहलाल नहरू ही होंकि इन्होंने नीव रखी थी इसकी पंडिजवाहलाल नहरू ने अंगला कुश्चा ने मद्वडेस राज में दूसरी पंचवर्शी योजना की सही आओधी क्या है मद्विदेश राज में पूँच रहा है 1965-1965-1965-1970-1956-1961 तो आपको मालो होगा तो आपने लगा दिया होगा 1956-1961 56-61 यानि की D होगा इसमें 56-61 चली अंगले कुश्यन हमारे तरफ है मद्विदेश राज्य में मुख्ध मंत्री ग्रामी सड़क योजना कब सुरू की गई थी ग्रामी सड़क योजना की बात हो रही मुख्ध मंत्री सड़क योजना है आप लोग देखते न सड़क बनती हो सीगी 2011 बारे में शुरू की गई थी और इसका उद्देश सामान वरक की गाओं में 500 सिर्कम की जनसंख्या और 250 से कम जनसंख्या वाले आदिवासी बहूर राजस वाले गाओं में सड़क का निर्मार करना 2010-11 में सुरू की गई थी ठीक है 2010-11 तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा मैसेज भी खूब आते हैं मत्वदेश की राम रोटी योजना किस से के लिए चलाई गई राम रोटी योजना गरीब गरामी गरीब लोगों के लिए सहरी गरीब लोगों के लिए या आप देखेंगे कि अनाथ बच्चों के लिए बालकों के लिए इनमेंसे कोई नहीं बताईए किसके लिए चलाईगी भाई यह सहरी गरीबों के लिए किसके लिए सहरी गरीबों के लिए सहरी गरीबों के लिए बी ओप्सन ठीक रहेगा इसमें अंगला कुशन है मद्विदेश में स्यामा पिसाद मुखर जी चात्विती योजना किसके लिए चलाई गई अनुसोचित जाती जन जाती के चात्चात्राओं के लिए चात्राओं के लिए और सभी बर्गों के चात्राओं के लिए उप्यव्त में से सभी जो मद्विदेश में सरवादी का अंग पराप करने वाले किरसी विज्ञान वड़ज जो कलास अंक्यार के विध्यारती जिनके पालग या अभी पालग तीन लाग की बार से काधिस से कम पालते हैं यह अनुसुचित जाती के चात्रों के बरावा चात्रविदी प्यदान की जाएगी ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसमें जानि कि इसमें आप देखें सभी बर्गों के चात्राओं के लिए सी ओप्सन रहेगा मद्विदिस राज्य में दीन द्याल अंतिवदर उप्चार युजना कब सुरू की गई थी बदाईए साथ आठ बदाईए दोजार चार तो दोजार चार से सु ठीगा इसमें आप लोग डी लगा देना राज में पिदान मंत्री गरामोद युजना कब सुरू ही मद्विदिस राज में है दोजार एक दोजार एक है सथ जार दोजार ज़ार दस ग्यार ये दोजार पांच चार पांच या दोजार नोधस बताईए Hep को नौदस में कई थी ये आप लोगों को पता है है 아닌 हैं नोधस में कई नक्रेदरम्लाउड गये विधा चलिए आगे चलते हैं मद्ध देश में भगोरिया नित किस जली में लगता है भगोरिया नित भगोरिया नित है अली राजफुर, भौपाल, उज्जयन जाबुगा तो जाबुगा में देखने को मिलेगा है जाबुगा में देखने को मिलेगा डी ओप्सन बिल्कुल सही है मद्ध देश में धिम राई कहां का लोगने थे मालबा, भौपाल, का लोगने, बुंदेलखंड या इन्मे से कोई नहीं कहां देखने को मिलेगा है धिमराई बुंदेलखंड में ही देखेंगे आप लोगने बुंदेलखंड में ठीक है, सी ओप्सन ठीक रहेगा मद्ध देश में पगल्या, किस अंचल की लोक्स चित्तिकला है पगल्या, पगल नहीं, पगल्या बुंदेलखंड निवाड मालवा बगल्या कहां देखने को मिलेगी है मालवा में देखेंगे यह तो आप लोग कहां मालवा में सी ओप्सन ठीक रहेगा निमले खेद में से भीलों का प्रमुक नेत कों सा है भील जर्जाती की बात हो रही है परदोनी कर्मा, भगोरिया, दसहरा नेजा यह आप देखेंगे कि इनके अगर हम लोग भीलों के प्रमुक नेत्तों की बात करें न तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा परदोनी कर्मा, भगोरिया, कौन होगा इसमें से गैर, धूमर, नीजा, गवनी, अथ, याना यह भी देखने को मिलेंगे, घूमर, भील जंजाती का पारवन पर एक लोग नित्त है, ठीक है, और इन में से आप देखेंगे भगोरिया, अंगला कुष्ण ने मत्कदिस राजी की कौन सी जंजाती बेगा नित्त करती है बेगा जंजाती, जारवा जंजाती, संथाल जंजाती, हो जंजाती बताइए बेगा जंजाती होगी इसमें इह ओप्सन खीक है इसमें मत्कदिस में होलकरों का महल कहां पर है यह आपको पीछे भी बता चुका हूँ आप लोग बताईए क्योंकि अगर आपने देखा होगा तो अच्छे से बता पाएंगे मत्परिस के किस से लालीक में से मंदिर निर्मार का उलीक मिलता है राजगार, इंदरगार, गुडांग और असोक नगर बताईए कहा है किसमें देखने को मिलेगा इसमें आप देखेंगे कि इंदरगड में देखने को मिलेगा इसमें इंदरगड में और मध्विदिस में कहां पर गरोड इस्तम है गरोड इस्तम की बात हो रही मध्विदिस में कहां देखने को मिलेगा वहपाल चित्खूट, विदीसा, सिवपुरी विदीजा में ही देखेंगे आप लोग, आधुनिक वेसनगर के पास इस्तित है, हैली डॉरस सिस्थम, ठीक है, तो इसमें आप लोग विदीजा ही लगा देना, क्या लगा होगे विदीजा ही लगा होगे, ओंकारिसुर किसलिए पे सिद्ध है, सिद्ध, नात मंदिर के कुष्टन्स अलग था वहां बताई यह किसके लिए पर सिद्ध है उंकारे सुर्फ कि उंकारे सुर्फ एक हिंदू मंदर है है खंडबाजले में पड़ता है इस किसके लिए है बटाई जी तो यह सभी के लिए सिद्ध नाद मंदर भी महादियों मंदर संकराचार की गुपा है सभी के लिए है मद्विदेश के बेड़ागाट में क्या है दुमाधार प्रपात 64 मूर्तियों बाला चुष्ट, 64 योगनी मंदर, गौरी संकर का मंदर क्या लगाओगे दुमाधार जल पर पात तो है ही इसमें कौन सी सक है लेकिन आप देखेंगे 64 मूर्तियों बाला चुष्ट, 64 योगनी मंदर भी आपको देखने को मिलेगा गौरी संकर तो इसमें CD ऑप्सन लगा देए ना भाई मद्धिस का अजन नगर क्यों कि सिद्धे कुमे मेला के कारण महा कालिसुन मंदर के लिए, जंतरवंतर के लिए तो ये तो आप सभी जानते हैं कि सभी के लिए होगा यानि कि आपका D option रहेगा सबके लिए है इसके एक-एक के लिए थोड़ी है किस सासक ने गुजरी महल का निर्माड करवाय था बताईए अकवर ने सुराज सेन ने मान सिंग ने तेज महल ने गुजरी महल का निर्माड आप देखें राजा मान सिंग के द्वारा करवाय गया था ठीक है बंदरवी सदापदी में अपनी पत्नी मेगनैनी के लिए बनवाय था ये गुर्जर राज कुमारी थी और इसलिए इसका नाम गुजरी महल पाड़ा मद्वदेश के भी मेट का की पिसिद होने का कारण क्या है बहुत पितिमाय गुफाओं की सेलचित खनिच का उत्पादन और सोन नदी उत्गम बताईए इस में से क्या अलगा होगे चार में से एक उप्शन चुनोगे तो आदी मानो द्वारा बनाएगे सेलचित और सेलाचनों के लिए पिसिद है ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिए बी उप्शन ठीक रहेगा मद्वदेश में रामगड मंडला की रादधानी इनने किस के साथ युद्धि किया था बताईए मराटों के साथ या आप देखेंगे कि इसमें मराठे, मुगल अंग्रेज या इनमें से कोई नहीं क्यारी युद्ध आप देखेंगे कि 1817 में मुगड था इनमें पहुचने की पूर्ख खड देवरा की सिफाई भी राणी के सिफाईओं से मिल गए थी और खैरी के पास अंग्रेज युद्ध अंग्रेज युद्ध युद्ध हुआ था इसमें अंग्रेजों के साथ ठीक है अंग्रेजों की तरफ चलते हैं मदपदेश में राजा जीवाजी राओ का सुंदर युद्ध कलात्मक राजमाहिल कहां है मदपदेश में विदी साब भोपाल उज्जेन ग्वालियर कहां देखने को मिलेगा आपको कहां देखने को मिलेगा एक यी जगह मिलेगा ग्वालियर में और कहां मिलेगा कहां ग्ालियर में ही देखें कि आप लोग एक ग्वालियर में ही होगा ठीक है आप लोग मंदपदेश के किसी भी government exam का paper उठा के देखिए और आप देखें कि जनजातियों से questions हर पेपर में आपके पूंचे गए होगी यह अंगला कुश्ट आप से पूंच रहा है कि मत्रपतेश में सरवाधिक जन्जातियों की संख्या वाले जिले बताना है खंडवा सिवनी जवलपूर बैतुल सीधी जाबुगा मंडला चिदवाड़ा धार खैरगौन भोपार हो जाबुगा हो अली राजपूर हो बढवानी हो डिनोरी हो यहां 50% से आधिक आवाधि आपको जन्जाती की देखने को मिलेगी तो इसमें भी ऑप्सन आपका रहेगा और देखे जन्जातियों के बारे में कुछ पॉइंट और बता देता हूं क्योंकि मुझे लगता है क है अनुसुचिक जन्जाती को परिभासित किया गया है और अफीका के बाद भारत मैं सबसे जादा जन्जातियों आपको देखने को मिलेगा और फिति संख्या भी यह और पिती सत में भी जादा देखने को मिलेंगी और लगबग आप देखेंगे यहां अगर आप देखने तो एक करोड तिरेपन लाग सोलह जाद साफसो चौरासी जनसंख्या है या किसकी जनजातियों की और राज जी की सभी जिलों में जनजातियों किने बास से उनकी संख्या में थोड़ा बहुत अंतरसों हो सकता है मंडला, छिदवाडा, दिन्रोरी, सहडोल, उमरिया, अनुपपुर, सिंगरोली, जबलपुर, वैतुल, सीधी, खंडबा, सिउनी में परयाप्त और तो चौदे जिलों में अल्ब संख्या में जनजातियों देखने को मिलेंगे और सरवादिक जनसंख्या की बात करेगा जनजाती की धार में आपको देखने को मिलेगी कहां धार में है, कितनी हैं यह आप देखेंगे बारे माख 22,000, δεν सबसे जागा सरवादिक पितिसद अली राजपुर में आपको देखने को मिलेगा लगबग 89-30 सा जनसग्य आप देखिए यहां जनजाती की देखने को मिलेगी ठीक है तो यह भी आपनों याद रखिएगा और आदिवासी सब्द का सरवपेथम प्रयोग ठककर बपा ने किया था और अनुसुचि जनजाती का सब्द का प्रयोग साइमन कमिसन ने किया था अ अगर आप देखें तो सबसे बड़ी जनजातियों में आप देखते हैं भील है आपकी गॉंड है भील गॉंड और आप लोगों को यहां देखने को मेलेगी तो यह सब याद रखा करिएगा और आप देखें कि मत्वदेश के उन राज्यों में से जहां अनुचेद 167 किता हैं तो यह सब चोटी-चोटी हैं लेकिन याद रखा करिएगा तो इसमें आप लोगोंने भी लगा दिया होगा मद्वदेश के किस जली में भगोरिया हाट लगता है हाट आप लोग सुने होंगे अगर गाओं की तरफ से आप लोग सम्मद रखते होंगे तो हाट चलना है बाजार को हाट लोग कहते है गाओं में ठीक है तो यह सब देखिए आप लोग गाओं से भी आप सीख सकते हैं बहुत कुछ बताइए इसमें आप देखे राय सेन बीदी सा उज्जयन जाबुगा बताइए कहां लगता है यह आप लोगों कहां देखने को मिलेगा तो अंगला है मद्पदेश के किस छित में आदिम जाती कोरकू पाई जाती है आदिम जाती कोरकू की बात हो रही है यह आप देखेंगे कहां पाई जाती है पूरवी जिलों में दच्छन जिलों में उत्तर पूरवी जिलों में तो यह आप लोगों को कोरकू मद्पदेश के स बी ओप्सन सही है, निमलेकित में से किस जंजाती के निवास इस्थान को सहराना कहा जाता है, क्या कहते हैं, सहराना कहते हैं, इसमें आप देखेंगे भील हो गई आपकी, गौंड हो गई, सहरिया हो गई, या उप्युक्त में से सभी को कहा जाता है, सहरीया को, आप देखेगी, इनकी बसावट को सहारना कहा जाता है, इसका मुक्या पटेल होता है, और सहरीया जड़ी बूटियों की पैचार में माहर होती है, जन जाती है, तो आप समझ रहे हैं, लोगों का इलाज भी एकरती है, तो ये भी आप लोगों को माल होना चाहिए, सहरिया होगा इसमें, क्या होगा, सहरिया, चलिए आगे चलते हैं हम लोग, इसमें C लगा दी न भाई, क्या लगा दी न C, मदब देश में निवास करने वाली किस जन जाती में घोटुल वाड़ा परमपराएं पाई जाती है, सहरिया, गौंड, भील, भील, पनीका, या आप गौटुल विथा की बात हो रही है, वो बाड़ा स्परमपराएं, तो इसमें आप देखें कि कौन होगा, गौंड होगा, गौंड जन जाती में, तो इसमें क्या लगा दोगी, दी ओप्सन, अंगला कूशन आपके सामने, इसमें आप देखें कि चटकोरा ने किस जन जाती द्वारा किया जाता है, गौंड, कौरकु, बेगा, भील, चटकारा नेप्ति की बात हो रही है, तो इसमें आप देखेंगे, कौरकु जन जाती में आप लोग देखेंगे, इसमें कौरकु में, बी ओप्सन ठीक है, मद्विदेश राजजी कि किस जिले में हलवा नमक जन जाती है, हलवा नमक जन जाती पाई जाती है, इंदौर, उज्जैन राजगर्ड, या फिर आप देखेंगे कि बाला घाट, इंदौर, उज्जैन राजगर्ड, बाला घाट, हलवा जन जाती की बात हो रही है, तो यह आप लोगों को कहां देखने को मिलेगी, बाला घाट में, कहां बाला घाट में देखने को मिलेगी है, D option विल्कुल ठीक है, निमलिकित में से भीलों की उपजाती कौन कौन सी है, वरेला, पटलिया, पंडो, या उप्यक्त में से सभी, क्या लगा हो के, धीलों की उपजातीयों की बात हो रही है, बहुत सारी आप देखते हैं, इनमें भी उपजातियां भी होती है, जातियों के अंदर उपजातियां, तो यह सभी होंगी आपकी, बरेला है, पटलिया है, पंडो है, तो डी उप्सन आप लोग लगा देंगे, कमार जनजाती मद्वदेश के किस जिले में मुक्रूप से निवास करती है, कमार जनजाती की बात हो रही है, जनजाती हों को आप लोग आदिवासी की नाम से भी जानते हैं, आपकी चित में आदिवासी रहते होंगे, ना उनी की बात होती है, यह आपको देखें, मद्वदेश में तो पाही ही जाती है, तो यह आप लोग याद रखेगा, किस जिले में पाही जाती है, तो यह आफ लोगों को देखने को मिलेगा कहां सहडोल जावुआ रीवा रायस है तो यह पाई जाती है कहां सहडोल में यह ओप्सन बिल्कुल ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने टंडा किस जनजाती से संबंदित है कोरकु भारिया वंजारा और भील यह बताईए किस जनजाती से संबंदित है तो यह आप देखेंगे किस से बंजारा से होगा इसमें क्या लगा होगे बंजारा ठीक होगा इसमें सी ओप्सन ठीक रहेगा अंगला कुशन है निमले कित्मने से किस जनजाती का संबंद कत्था और द्युक से है कत्था आप लोग देखते ना खेर जिसे बोल देते हैं लोग तो इसे की बात हो रही है भी सहरिया खेरवार और खुमार कुमार कुमार तो यह आप देख को बता दूं कि कत्था और देख का संबंद किस से इस जाती का ही नाम आप देखें लगभग इस से मिल तो जलता है खेरवार से ठीक है कत्था को खेर भी बोलते हैं आप लोग तो यह भी आद रखेगा अंगला कुशन है हमारे सामने एक कह रहा है कि किस जाठाती का संबंद गोल गधेडो विवाज से है गोल गधेडो विवाज से है बताईए इसमें गौंड लगाओगे भील लगाओगे या कुमार लगाओ या कोर को लगाओगे गदेडो विवाद तो इसमें आप लोगों को सही कौन लग रहा है गोल गदेडो तो इसमें आप देखेंगे भील जन जाती बी ऑप्शन ठीक है मदब रिस्क में किस जन जाती में लम सेना विवाद पिथा पिछलित है लम सेना विवाद पिछलित है बताइए सहरिया में वेगा में कोरकू में या भील में किस में देखने को मिलेगी आपको तो लम सेना विवाद की बात हो रही है किस में गौन जन जाती में देखने को मिलती है या और में भी तो इस में आप देखेंगी लंब सेना बिवाअ इस बिवाभ पिथा में लड़की अपने सस्वराज में आकर रहने लगते हैं या जन्जाती में पाय जाने बाले सिबा बिवाई की गौनडी रूप है पिछलित अधीमान बिवा के दरग गौंड जन्जाती मेरे फूपएरे लड़की लड़कियों के बिवा को दूद लटाबा कहते हैं जन्जा में पिछलित अपहरण बिवा की गौंडी जन्जाती में पाय सूतूर कहते हैं समझ रहे हैं आप लोग तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, बेगा लगाओगे, अंगला कुशन है हम देखेंगे, सेला ने किस जंजाती के द्वारा किया जाता है, और आपको बता दूँगी यह सब देखिए, आप लोगों को मालू होना चाहिए, कि सेला जंजाती, इस जंजातियों में ही अभ और आपके कोरकू, तो इसमें आप देखेंगे कि कौन होगा, वेगा होगा, सेला ने किस जंजाती में, वेगा जाती में अंगला कुशन है हमारे सामने, नमलेकित में से किस जंजाती की उभजाती नहाला है, नहाला है किसकी है सहारा की है सहरिया की है भील की है वेगा की है कोरकु की है तो इसमें आप देखेंगे किसकी होगी कोरकु की किसकी कोरकु की डी ओप्सन ठीक है बिस्त पिसित खजुराहों की भब मंदिरों का निर्माज चंदिर राजाओं ने कब करवाये था आप देखेंगे 2027 से 1089 की बाइफ 1486 से 516 सोल इसबी के मद गब करवाये था 950 ते आप देखते हैं 1080 इसबी के 1050 इसबी के मद्द हुआ था एक खजराहु में आप लोग देखते हैं विस्सादरवर की साइट भी इस थलो में भी सामिल है तो B option इसमें ठीक रहेगा ग्वालियर के लिए का निर्मान राजपूत राज्जा सूरस सेन ने किसकी याद में करवाया था एक तरह से यह पूछ रहा है पुत्र इसमीटी पत्नी या आप देखे कि अपने रिसी गाला गुरू की इन में से कोई नहीं तो आपको मालू है एक अपने गुरू की याद में रिसी गालो की तो इसमें सी ओप्सन लगा देंगे गौालियर के लिए में राजा मान सिंग तॉमर ने किस मंदिर का निर्माड करवाया था गौालियर के के लिए में किस मंदिर का निर्माड तेली का बंदिर, मान सिंग मंदिर, सास बहु का मंदिर या इन में से कोई नहीं है तो मान मंदिर का निर्माण करवाया था इनोंने ठीक है? राजा मान सिंग तो मर ने मान मंदिर महल का किस राजा ने और्चा राजी की स्थापना की थी? और्चा राजी की स्थापना की बात हो रही है रुद परताब सिंग ने बताईए राजा मान बेंद सिंग ने राजा नरिस पिरताब सिंग ने राजा भाद्ती चंद ने किसने करवाया था राजा रुद्ध पिरताब ने तो यह आफ लोग लगा दिये होंगे अगला है डॉक्टर हरी सिंग गॉड ने शन अठारे सो निन्द्यानमे में किस अधिवेशन में भाग लिया था सूरत लाहर मुंबई तिपुरी बताई इस चार में से एक तो सही होगा वही एक सही लगाना है आपको किस में लिया था अठारे सो निन्द्यानमे में हुआ था तो यह था तिपुरी तिपुरी था या लाहर या मुंबई बताईए तो इसमें आप लोग लाहर लगाएंगे ठीक है याद रखे लाहर में अधिवेशन में भाग लिया था लाहर अधिवेशन चलिए याद रखे कि अंगला कुक्षिन हमारे सामने तांसेन मद्वधिस किस राजा की दर्बार में था थे या था तांसेमेन का में खुक कर्क्राद कर συ राजा रामचंद या जीवाजिशी राव छिन्धिया यह अब देखेंगे कि आप अबान बार परम परमार बांस कि तो इसमें तो आपको मालू Est加 होगा कि आप लोग राजा रामचंद लगा दिया होगा, लोग देखेंगे, बान्थ हो गड़ के, क्या इसमें आप देखेंगे, बी आप्प्शन ठीक रहीं, राजा रामचंद, क्या लगा दिया अंगला गुश्या ने निमलिकित में सी किस सासक की राध्धानी मंदला थी परमार गॉंड सिंधिया होल कर किस की थी तो इसमें द्वाब दिखते हैं कि किस की गॉंड सासकों की थी बी ओप्सन ठीक है मद्ध भारत में भूडों ने किस सताबदी में आक्मर किया था मद्ध भारत में पाँचवी सताबदी चटी साथवी या तीसरी बैसे आप देखें भूडों ने सबसे पहले चारसो अंठावर में भारत पाँच मर किया था ठीक है तो यह भी याद रखेगा लेकिर इसमें आप देखेंगे चछटी सताबदी होगा बी ओप्सन ठीक है राजा नागभट पिथम का समंद किस वंसे से था राजा नागभट का राष्टकूट चंदेल गोर्जा फितिहार परमार फितिहार राजवंस के राजा थे नागभट फितिहार गोर्जर फितिहार ठीक है तो इसमें सी लगा दिया होगा आपने अंगला है निमलेखित में से किस सासक ने चंदेल बंस की इस्थावना की धन्नुक नन्नुक किष्णराज कुमार पाल बताएए इतिहास पड़ा है और चंदेल बंस पूर भारत का पिसे दिहंदू राजपूत राजवंस था और जिजाग भूति के आप लोग पढ़ते हैं चंदेलों के बारे में किसने इसकी इस्थावना की थी तो नन्नुक ने की थी इसने नन्नुक ने की थी चंदेल बंस का संस्था पक नन्नुक था ये आप देखेंगे कि 1831 में खजुराहो के पिसे तो मंदिर का निर्माड किस बंस की राजाओं ने करवाया परमार चंदेल राष्टकूट या फिर आप देखेंगे कि बका तक तो आप सभी जानते हैं ये तो मालूम होना चाहिए कि किसने करवाया चंदेल ही करवाया क्यों कौन आ रहा है वहाँ बी ओप्सन ठीक है निमलेकित में से सम रांगर सूत्धार किसकी रचना थी सम रांगर सूत्धार किसकी रचना थी नागभट पिथम राजा भोच मेहर कोल इनमें से कोई नहीं सिसे और बर्जा भोज की थे अ है भारती बस भास्तु साथ से समधिद ग्यान कोषिय गिरंद था है तो जुने से में नहीं तो द्राज सी लासोन नहीं हुआ तीफ़ पर किस बंस नने जावत थे परी पर किस बंस नहें द्रान होता क्ल्चुरी इसमें आप लोग क्या लगाए होंगे तो कल्चुरियों ने किया था आप सुभी जानते हैं ठीक है चलिए तो ये भी लगा दीजेगा अंगला कुश्य ने है आपके साब ने इबराहिम लोदी ने किस तोमरबंस की सासक से संगर्स किया था किसने इबराहिम लोदी ने वी सिंग देओ वी सेंड बिक्रमादित सूरस सेंड माल सिंग तो आप देखिए बताइए और आपने देखा होगा कि इबराहिम लोदी बावर की मद्ध भयानक संगर्स हुआ था लोदी बुरी तरह हार गया था उसकी हत्या कर दे दी गई थी पानी पत की 1526 में जो यह उद्धुगा था पानी पत का पहला है उद्धुगा तो इसमें आप देखेंगे बिक्रमादित्थ देखेंगे या बिक्रमादित्थ होगा अंगला है अबूल फजल की हत्या किसने की थी अबूल फजल की हत्या किस ने की थी बताईए इसमें आप देखेंगे पहला कहरा है चत्ते साल ने बीर सिंग बुंदेला ने रुद्ध प्रता बुंदेला ने इनमे से कोई नहीं अबूल फजल ने अकवर की अध्यतिक पिसंसा की इतिहासकार बताते हैं कि 1602 में सलीम ने बीर सिंग बुंदेला द्वारा उसकी हत्या करवा दी थी बीर सिंग बुंदेला के द्वारा इसमें आप देखेंगे बी ओप्सन ठीक है आपका तांसेन किस बंस की राजस से रे थी तांसेन की बात हो रही है परमार बंस की और बगेल बंस की बंदेला बंस की या वकाटक बंस की तो इसमें आप देखेंगे तांसेन की बात होती है तो यह अकवर की नवरतनों मुगल काली संगितकारों में तांसेन का पिसिद्ध नाम रहा है यह आप लोग जरूर याद रखेगा, यह थे किसके बगेलवंस के, किसके बगेलवंस के, ठीक है, तांसेन बगेलवंस से सम्बंदी थे, तो आप देखेंगे, यह भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, अंगला कोश्यन हमारे सामने, नचना कोठार का अवलेक, किस सासक से सम्बंदी थे, राजा भूज, नांगवट, पितम, प्राग राज, तो इसमें आप देखें, ब्राग राज इक से सम्बंदी थे, सी ओप्सन ठीक है, निमलिकित मैं से किस बंद की राजा ने अरवों को हराया था, जो अरव आये थे ना, भारत पूर, उनी की बात हो रही है, वकाटक बंद की राजा उने, गुर्जर फितिहार बंद की, चंदेल बंद की, या राष्ट पूट बंद की, बताईए, तो इसमें आप देखें कि किर्णों ने हराय था, गुर्जर फितिहार बंद की राजा उने, यानि कि आपका बी ओप्सन ठीक है, विस्सुनात का मंदिर कहां पर है, विस्सुनात का मंदिर कहां देखने को मिलेगा आपको, जवलफूर, खजुराहो, विदेसा, साची, या आप बताईए, कहां देखने को मिलता है, एक तो आप देखते हैं, विस्सुनात का मंदिर आपका बनारस में देखने को मिलता है, कहां, बनारस में भी आप लोगों को देखने को मिलता है, जबलपूर खजराहो विदीसा साची यह आप बताईए विसुनात का मंदिर MP में कहा है खजराहो में आप लोगों को देखने को मिलेगा खजराहो में ठीक है भी ओप्सन ठीक है होलकर बंस का सस्ताबक कौन था दौलत राओ, होलकर मलहर राओ, होलकर अहल्या बाई, इनमें से कोई नहीं होलकर बंस की बात हो रही है तो इसमें आप देखते हैं कि मलहर राओ होलकर यानि की बी ओप्सन ठीक रहेगा सिंधिया बंस की स्थापना किस ने की थी सिंधिया बंस की स्थापना किस ने की थी मादा राओ सिंधिया, जीवाजी राओ सिंधिया, दौलत राओ सिंधिया, महादी जी सिंधिया बताए सिंधिया बंस की स्थापना की बात हो रही है तो महाद जी सिंधिया ने की थी D option बिलकुल ठीक रहेगा आपका अंगला कुश्यन है हमारे सामने लोह यूग के धूसर चितित मिद्भांड मद्विदेश में किस इस्थान से मिली है मुरेना भिंड, सतना रीवा जबलपुर रीवा गुना देवास तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां मिले हैं उपर ही चले जाएए भिंड मुरेना में ही आप लोग देखने को मिलेंगे कहां भिंड मुरेना में ही तो मुरेना भिंड में ही देखने को मिलेंगे यह option ठीक है मद्विदेश के किस जिले मैं असोक के सिलालेक देखने को मलते है Yuk asok के सिलालेक की बात हो रही है तो यह तो आपको मालू होना चाहिए कहाँ यही कॉष्णम साते हैं सी तरह की पूचे जाते हैं मैं एके तरह सांची में हैं कि इसका समफन भी किससे है असोक से है और दूसरा आप देखेंगे दत्या भी असोक से संबंदित है तो सी ओप्सन है चंदगुप्त दुतिये की राध्धानी कहां थी महेसर अजयनी उंकारिसर साची बताइए इन चार में से एक तो सही होगा वही सही आप लोग चुन लेजेगा उजयनी थी विकमादित ने अपनी दूसरी राध्धानी उजयन को बनाया था तीक है तो वी ओप्सन टीक है इसमें ग्वालियर में सिंधिया बंस की स्थापना किसने की ग्वालियर में सिंधिया बंस की स्थापना देखें सिंधिया बंस की स्थापना अलग और ग्वालियर म में किसने की ती यह पूछ रहा है कि रानो जी सिंधिया ग्वालियर में कौन थे बताइए तो मुझे लगता है कि मालू होगा कौन थे कि रानो जी सिंधिया ने सी ऑप्सन ठीक है मांदविदेश में किस चावनी में ने सबसे पहले अठारे सो संतावन में बिद्रो किया था किस चावनी ने लसकर सतना चावनी राएगर नीमच तो नीमच में आपने देखा होगा अठारे सो संतावन का सबसे पहले हुआ था नीमच दी ऑप्सन ठीक है दी ऑप्सन आपका विल्कुल ठीक है नीमच अंगलाय भारती राष्टी कॉंग्रेस की गतिविधियों गतिविधियों की सुरुवात मत्विधिस में कब होती है 1902 1902 यानि की 1904 1901 1903 और आपको मालू होगा कॉंग्रेस की स्थाफना की बात करते हैं तो 28 देसंबर 1880 में इसकी स्थाफना हुई थी और आप लोगों को देखने को मिलेगा कि क्या देखने को मिलेगा ये देखने को मिलेगा कि इसके पहले अध्यक्ष ब्योमेश्चंद बनना जीत इसके संस्थाफक यह वो यूम थे तो भारतिय राष्टी कॉंग्रेस की सुरुआत मद्वदेस पे आप देखेंगे सन 1904 में हो गई थी बहुपाल राज्यको भारतिय संग में कब सामिल किया गया था इनके अपने लोच ले थे अलग होने के ख्वाब देख रहे थे अलग देश बनाने के ख्वाब देख रहे थे बताईए यह आप देखें कि कब हुए थे 10 दिसंबर 1904 15 दिसंबर 1904 एक जून 1904 बारे जून 1904 तो एक जून 1904 होगा इसमें एक जून 1904 टीक है आस तो इसमें आप लोग ए ओप्सन लगा देना क्या स्थी लगा देना एक जून 1904 अंगले कुश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग अंगला कुश्चन आप से कह रहा है किस बस मद्पदेश राज जी का विभाजन हुआ था पहले तो आप देखते हैं कि 1 नवंबर 1956 में मद्पदेश को राज बनाया जाता है 12 नवंबर सन 2000 एक नवंबर सन 2000 या 9 नवंबर 2011 नवंबर तो आप सभी जानते हैं कि 1 नवंबर 1906 पल में स्थापना होती एक नवंबर सन 2000 में से सियला करके आपका 36 गर राज बन गया था और आपको एक और बात मालू होना चाहिए कि छेतफल में सबसे बड़ा राज इथा जब तक 36 गर मद्पदेश का इस्था था नेवलिकित में से कौन किर्ती राजा भोचकी है राजा भोचकी किर्ती की बात हो रही है समरांगर सूतिधार बिद्या विनोत सरसुती उपयक्त में से सभी बताई इसमें से आप देखेंगे कौन होकी तो उपयक्त में से सभी या बिद्या विनोत या सरसुती कंटा भरन कौन सी किती भोच की है राजा भोच की बात हो रही है तो इसमें आप लोगाओ के क्या वताईे इसमें आप देखे सभी नहीं की है क्या है सभी नहीं की है सब रागर सूत भी तो आप देखते हैं इनीकी है राजा भोजकी भोजकी, टीक है तो यह आप देखेंगे सभी होगी इसमें सरसुती कंटा भरं की बात करें एकर हम लोग और इसमें क्या लगाओं के सरसुती कंटा भरं चली आगे चलते हैं तो इसमें आप लोग D option लगा देना, क्या लगा दोगे? D option लगा देना, अंगला कुक्षिन है हमारे साबने की कौन रानी लच्छिमिभाई, रानी रामगड की लच्छिमिभाई, कौन सी रानी रामगड की जहांसी की रानी की नाम से पिसिद्ध है? रानी दुर्गाबती, रानी अबंती बाई, और रानी कमला बाई या इनमें से कोई नहीं, तो आप सभी जानते हैं कि रानी अबंती बाई होंगी, या रानी दुर्गाबती होंगी, या कमला बाई होंगी, बताईए तो बताईए आपको मालू है राणी अबंती भाई उनका वैवा मंडला जली के रामगर राजी के बिक्रमा जीस से हुआ था अपने राजी की रक्षा के लिए उन्होंने 20 मार्च 1858 को सहाधत पराप्त की थी और ये उद्धे के मेदान में उनका द्वारा दिखाएगा एक पराकरम और साहस की कारण उन्हें रामगर की जहासी की राणी के नाम से लोगों ने बुलाया था राणी अबंती भाई को तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा राणी अबंती भाई को आले कि खंद श्यका राजयत की जनवस्तिली भाई किस रांश में देखने को मिलेगा यहाप को बता चुका हूं मत्वदेश में आप लोग देखते हैं कहां देखते हैं मत्वदेश में देखते हैं इनका अगर हम लोग जनम देखें न तो आप देखेंगे कि 23 जुलाई 1906 में भावरा मध्यपदेश में इनका जनम हुआ था और 27 फरवरी 1931 में चंदेशेकर आजारपात प्रियाग राज में आप देखें इलावाद में यह सहीद हो गया थे चंदेशेकर पार्क से पहले 1937 की पहले की बात हो रही है सिंधिया मालवा होलकर या अद्धिखेंगी मराठा किसका था तो आप सभी जानते हैं इसमें तो कौन होलकर ही होंगे और कौन होगा सी ओप्सन ठीक है उज्जेन महाजनपद योग किसकी राध्धानी थी है मस अवंती असमक और एक है वज्जी तो आप सभी जानते हैं अवंती ही होगी और क्या होगा इसमें क्या होगी अवंती होगी और उज्जेन को काली दास की नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं समराठ विक्रमदित की राध्धानी भी रही है अवंती ठीक है मंदसोर पिसस्ती में से किस नगर की पिसिद्धी की सूचना मिलती है पिसिद्धी की मंदसोर पिसस्ती में खजराओ, चन्देरी, दस्पूर, धार दस्पूर, किस से आपको मालू होना चाहिए यह रावर की बात होती है, दस्पूर की बात होती है दस पूर ही होगा इस में सो क्या होगा? दस पूर ही होगा C option ठीक है इतिहासिक इस्थल चित्कूट कहां परिष्थित है? बताईए इतिहासिक इस्थल चित्कूट कहां देखने को मिलेगा? दिनोरी सतना बंडला सीधी और तो यह आप लोगों को मालू होना चाहिए कि सतना में आप लोगों को यह देखने को मिलेगा इसका कुछ भाग आपको मालू है कि उत्तर प्रदेश में भी पढ़ता है तो यह भी आप लोग याद रखेगा ताप आसान संस्किती से समझे इस्थल काइथा किस के समीप है? काइथा की बात हो रही है बताईए उज्जेन बहुपाल इंदौर गुना कहां देखने को मिलेगा? काइथा की बात हो रही है इसमें उज्जेन लगा देना आप ठीक है? क्या उज्जेन लगा दोगे आप? बी आप्सन ठीक है चंदसे का राजाज का जनम मद्पदेश के किस जिले में हुआ था? बताईए आपको अभी कुछ समय पहले बताया भी है यह आप देखें मद्पदेश में हुआ था तो किस जिले में हुआ था? एपूच रायन के द्वारा एंदौर, धार ज्जाबुआ और जैन तो आप देखेंगे कि इनका जनम ज्जाबुआ में हुआ था कहा ज्जाबुआ में क्या लगा दोगे? पिसिद्द सासी का थी? यह भी आप लोगों को ही बताना है किसे बताना है? आपको ही बताना है एक बात आप लोग याद रखिएगा कि आपको बताना भूल गया हम आपी चाहता हूँ अली राजपूर जिला जाबुआ से जब से अलग हुआ है तो जो आप देखते हैं कि चंद सेकर आजाज सहब का भावरा गाओं है ना जनम जहां हुआ था जिसे आप लोग चंद सेकर आजाज नगर के नाम से जानते हैं अली राजपूर जिले में पड़ने लगा है तो अगर ओपसन में अली राजपूर हो तो वो ही लगा दिना आप लो लेकिन इसमें आप देखिए नहीं है तो जाबुआ आप लोग लगाएंगी क्योंकि पहले जाबुआ का ही इह साथा ठीक है अहल्याबाई की कहा की पिसित सास ही का थी अहल्याबाई की नाम आप लोग सुने होके ऐसा नही है आप देखे कि उस समगाई भी महलाओं ने अंग्रिजेशों के खिलाब आप देखे लड़ाई लड़ी और देश को आजاد कराया तो मारा अहल नियावाई होलकर माराथ समराज की पिसेद महरानी थी तो यह आप इन्होंने महेसर में अपनी राध्धानी भी बनाई थी आपको या मालू होना चाहिए मालवा, इंदोर, खरगोन और उज्जैन क्या होगा इन में से? तो आप देखेंगे कि इंदोर ही होगा और क्या लगाओगे? B option E, T case में क्या है? B option E, T case में चलिए अंगला कुश्चन है ओर्चा राज्जी की स्थापना किस सासक ने की थी? ओर्चा राज्जी की स्थापना किस सासक ने की थी? राजा रुद्ध परताप सींग रामचंद सेंज जो जो जार दियो किस ने की थी? रुद्ध परताप सींग ने ठीक है? चलिए आगे चलते हैं हिंदी के महा कभी किसाओ का समन्द किस राज्जी से था? ओर इंदोर ओर्चा मालवा तो ओर्चा से साथ आप देखें आचा के सवदास का जनम ओर्चा में हुआ था पंद्रैसो पच्चपनीस भी में दसपूर मद्पदिस का सबसे प्राचीन काल का नगर है यह नगर बरतमार में किस जिले में है? जाबुआ अगर दसपूर में आपको देखने को मिलेगा और मंद्पदिस का जनम दरी से सम्मंदित है और रावड की ए सस्वराल थी है यह थी सस्वराल थी है ऐसा कहा जाता है तो मंद्पदिस ओर लगा देना बी ओप्सन ठीक है कौन सा नगर ताम पासांड मालवा संस्किती का कैन दित था? नागदा उज्जन, नवदा टोली इंद ओर या फिर आप देखेंगे कि आपका दसपूर मंद्पदिस ओर क्या होगा इसमें? इसमें आप लोग लगाओगे क्या? नवदा टोली इंद ओर नवदा टोली इंद ओर यानि की बी ओप्सन ठीक है इसमें अंगला है नागदा उज्जन के निकट किस दातू के संस्किती के प्रमाड मिले है? तावा लोहे, पत्थर के ओजार, या इन में से कोई नहीं नागदा उज्जन की बात हो रही है तो मुझे लगता है कि आपको मालू होगा पीछे भी बता चुका हूँ किस दातू के मिले है? तो इसमें आप लोग लोहे मिले है या लोहा के मिले है? लोहे लगा दो नागदा उज्जन उज्जन की पास आपको देखेंगे नागदा उज्जन की पास आप पर्दा है तीक है? और कई आप देखी यहां से जुड़े हुए तत्वी है, अपने अपनी कहानी है कहते हैं कि इसी तहसील का मुख्याला भी है पराचीन माने था कि उनसार इस सिस्थान पंडवों के पुत्तराजा जन में जैद्वारा नागों की इदाह के लिए एक पिसाल यगी किया गया था उसके कारण भी इसे आप लोग जानते है मद्देकाल का मद्पूर राजनितिक और व्यापारिक केंद्ध था मद्देकाल का फिर्मुक बताईए इन्दौर नागदा बुरहानपूर मालवा तो बुरहानपूर देखें कि क्या दोक्ते हुए बुरहानपूर लगा दोगे इस ती ओप्सन ठीक है नेमले कित मैं सिक खान देश की राद्धानी थी किसकी खान देश की राद्धानी थी दसपूर बुरहानपूर ओल्चा मालवा क्या थी तो बोरोहानपूर थी इसकी खानदेश की राददानी बोरोहानपूर थी बी ओप्सन ठीक है मदपिदिस में सुंगे कालीन इस्तूप के लिए पिसिद्ध है भरूत भूमरा तिपूरी कौन है बताईए इन सब मैंसे कौन लगाओगे भूमरा ही लगा देना भरूत लगाओगे या भूमरा लगाओगे तो भरूत लगाना इसमें सुंगे कालीन इस्तूप की बात हो रही है भरूत ठीक है अंगला है बत्पदिस में गुप्त कालीन सिर्मंदिर कहाँ पर देखने को मिलेगा गुप्त कालीन पूंचरा बांदाओग और बोरानपोर्ट पूरी भूमरा बताई इसमें से मुरेना भेंड़ जिले की सीमा के साथ ग्वालर की सीमा पर भी गुप्त कालीन नरिस्तूर सिर्मंदिर की सिंखला है यहाँ देखने को मिलेगी तो यह भी आद रखिएगा वहाँ भी है सिमान्दिर और यह आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां भूमरा में भी देखने को मिलेगा बी ओप्सन विल्कुल टीक है इसमें पर राचीन नगर भोचपुर की सिले में है और जहाँ सिमान्दिर में भारत में सबसी उचा सिवलिंग भी आपको देखने को मिलेगा उजन रायसेन गुना और इन में से कोई नहीं और भोचपुर सुने हो के नहीं सुने हो तो यह आप लोगों को कहां भोचपुर सुने यह आप देखें कि रायसेन में पढ़ता है भी आप्सएन ठीक है 1949 में कोंग्रेस का इतिहासिक अधिवेशन कहां हुआ था मताईश में तिपुरी सुभाष चंद बहुत इसकी अध्यक्ष देती पूरी में मंद्पिदेश में किस जिले में अंवर कंटक देखने को मिलेगा मंदला सेहडोल डेंडोरी अनुपूर अनुपूर डी ओप्सन विलकूर ठीक है इसमें ठीक है बांदावगर का किला किस जिले में है मंद्पिदेश और रीवा इंदोर या आप देखेंगे कि इटार सी मंद्पिदेश बांदावगर का किला पूछ रहा है आपसे पांदावगर किला आप देखेंगे उमरिया में देखने को मिलेगा लेकिन आप लोगों को उमरिया ना दिया हो तो आप क्या लगा देंगे रीवा में आप लोग देखेंगे कहां रीवा में आप लोग देखेंगे उमरिया ना दिया होगा हो तू क्या लगाओगे इसमें उमरिया किस जिले से अलग करके बनाय गया था पहले तो यही आप लोग याद रखिएगा यह आपका मंद्गदेश का जिला है उमरिया सहडोल जिले से अलग करके बनाय गया था तो रीवा ही लगा ना इसमें अगर आप देखें ना हो अगर कोई तो जाबुगा में महेंगाई विरोधी अंदोलन कब चलाए गया था 1970, 1935, 1931, 1945 पता ही आजादी के पहले आजादी के बाद 1900 कब था? जाबुगा में कब चलाए गया था? 1935 में ही चलाए गया था 1935, अंगरेजियों के समय, भी आपसन ठीक है मद्विदिस के छित में चंदसेकर, आजार कुछ समय के लिए भूमी गत रहते मंदस और, और्चा, रीवा और जाबुगा पड़े होंगे तो आपने लगा भी दिया होगा, क्या लगाया? बताईए नीचे आप लोग लिखते रहा करिए का पड़ते हैं तो आपको और लंबे तक याद रहेगा और्चा में चंदसेकर आजाद ने और्चा से पांच किलो मीटर दूर अकेले एक कुगा भी खोदाता कहते हैं तो वहीं की बात हो रही है तो भी ओप्सन और चा लगा देना इसमें माध्यपदेश में 1857 की किद्रो करांती का विद्रो सब्पिथम कहा हुआ था गुना मुरेना जवलपूर भोपाल या बुर्हान पूर सागर मंदसौर रतलाम कहा हुआ तो बताईए नीमच मंदसौर कहा नीमच मंदसौर में हुआ था और नीमच नहीं दिया गया है तो फिर क्या लगाओ गया आप मताईए तो मंदसौर पिर क्या लगाओ गया कुछ तू बताईए देखिए इसके 1857 की किरहंती के बारे में डाल लेते एक नजाए स्वाधिनता संग्राम कभ से पैराम होता है मदपिश में बैसे भारत में देखिए कि 10th मई 1857 को मेरे तुथर पिदेस से हुता है मदपिश स्वधनता संग्राम की पितम बिद्ध्रो कहां पर हुआ तीन जून 1857 को नीमच में मुरार चाउनी में 54 जून 1870 में सीवपुरी में 20 जून 1870 में 1870 कि करांदी में गवालियर भुभत का नीथित किसने किया थ्रानी लचि रादी आठ पाट्या हई बॉल्पी का झने इस कि साहता की थी सिंधिया के सामंत ने तत्या टोपे को फांसी कहां दी गई ती सिवपरी में मंधपतेस में अंग्रेजों के खिलाप सरपितम कि छेत में देखी ती महाकॉसल छेत में 1818 में अपाजी बहुंसले का समंध कि छेत से था महाकॉसल की छेत से तो यह सब याद रखा करिएगा ठीक कि बानपूर सागर लगा दे ना इसमें ठीक है आयोग ने कई बार इसे कई कोश्चन्स पूछे उसमें सही आंसर बानपूर सागर भी माना गया है मंदसौर अवलेक से किस नगर की पिसिद्धी की सूचना मिलती है मंदसौर अवलेक से रीवा दसपूर धार नगरी खजुराहो की बताईए दसपूर की के काहे की दसपूर ही होगा इसमें तो क्या बी ऑप्सन रहेगा इसमें क्या रहेगा बी ऑप्सन अंगला कुश्चन आपसे पूछ रहा है कि मद्धपिदेश में आप जुआय की नाम से पिसद्ध है किसे कहते हैं आप जुआय रीवा सतना मांडू पच्मडी तो आप लोग बताइए मांढू को कहते हैं किसे कहते है मांढू को सिटी वब जौए की नाम से भी जानते हैं कि इस एप ज़ो ए मांडू को कहते हैं तो इसमें सी ओपसन लगा देना मॉझबर देश में 64 64 जौट योगिनी मंदिर कहा देखने को मिलेगा आपको 64 योगनी मंदिर की बात हो रही है महेसर खजुराहो चतरपुर औरचा कहां देखने को मिलेगा तो आपको मालू है कि 64 योगनी मंदिर जिसे गोला की मंदिर भी कहते है भारत के बद्वतिस राजी के जबल पो जले कि बेड़ा घाट में भी आपको देखने को मिलता है तो यह भी आप लोग याद रखेगा यहां भी आप लोगों को देखने को मिलता है ठीक है? और एक आप देखेंगे कि आपका खजुराहू में भी देखने को मिलेगा B option ठीक है भारत में बनों का राश्टी कर्ड सबसे पहले किस राज ने किया था मद्य पिदेश उत्तर पिदेश राजिस्थान गुजराथ मिजुरम इतने सारे उप्सन बता दिए एक को ही आप लोग चुन लिजेगा ठीक है तो इसमें आप देखेंगे कि आपका मद्विदेश ही होगा है किया होगा MP arrow का मद्विदेश वह होगा तो सी झाल लगा देंगी अंगरा कुछ नहीं हमारे सामने मत्विद्ध में संजीवनी संतान कहां देखने को मिलें Diaged इस गणावे शव्तान कहां देखने को मिलेंगा ग्वालियरिया कहां भॉपाल तो भाई भॉपाल लगा देने हैं आप लोग भी ओप्सन ठीक है मद्पदेश में किस जिले में निउन्तब बन हैं सबसे कम बन कहां देखने को मिलते हैं मद्पदेश में साजापूर ज्याबूगा भॉपाल राजगर्ड कहां वैसे आपको मालू है मद्पदेश में निउन्ता मंद बन रतलाम में देखने को मिलेंगे तो यह याद रखिएगा रतलाम में देखने को मिलेंगे और वैसे अगर कुश्चन्स में अगर पूछ रहा है तो यह साजापूर लगाना इसमें ठीक है क्योंकि वह अपको रतलाम है ही नहीं है किस पेकार की बन मद्पदेश में पाए जाते हैं बताइए किस पेकार की मद्पदेश में बन पाए जाते हैं उस्ट कटी बन दिए पढ़ पाती सागोन मिस्रिद सालवन इने कि इसमें आप लेकिंगे उस्ट कटी बन दिए यानि किसमें आपका भी सही होगा पानी पीना भी जरूर है और बरसा के लिए भी बनो की जरूरत है समझ रहें भारत में सरवादिक तेंदू पत्ते का संगरण का होता है इस मद्पदेश में ही होता है कहां मद्पदेश में ही होता है मद्वदेश के बनों में सबसे जादा कौनसा बेक्च आपको देखने को मिलेगा सागोन देखने को मिलेंगे मद्वदेश में सरवाधिक बन किस जिली में आपको देखने को मिलेंगे मद्वदेश में सरवाधिक बन आपको कहा देखने को मिलेंगे बालाघाट में देखने मिलेंगी ठीक है भारत का बन प्रबंधन सहस्थान का है भारत का बन प्रबंधन सहस्थान आपको कहां देखने को मिलेगा ग्वालियर जवलपूर इंदौर भोपाल तो ये आपको भोपाल में देखने को मिलेगा 1984 में स्थाफना की गई थी कहां चरटोले, बाला घाट, सीधी, सहडोल, कहां से किया जाता है? तो आप देखेंगे छिद्वारा लगा देना, इसमें, क्या? छिद्वारा लगा देना, इसमें. ठीक है? यह उप्सन फीक है. निमले कित्मे से कौन सी नदी यमना नदी में नहीं मिलती है? देखे सॉन नदी आपकी नहीं मिलती है वाकि वैतवाद कैन और चम्बल मिलती है ठीक है दोईस याद रखा हरिएगा यमना के बाद या गंगा नदी की दच्छडी उपनदियों में से सबसे बड़ी है गंगा में मिलती है सॉन अमारे कंटक से निकलती है ठीक है अंगला गुषिन हमारे समने एस्चुरी का निर्माद किस नदी के द्वारा किया जाता है तो आप सभी जानते हैं कि नर्वदा बतापती के द्वारा यह अरब सागन में गिरती है और डेल्टा नहीं बनाती एस्चुरी बनाती है किस नदी कुछ चर्मावती के नाम से आप लोग जानते है चर्मावती के नाम से जानते है तो आप सभी जानते है किसे चंबल को जानते है ठीक है और इस तरह से आपको कंठास्ट होना चाहिए कि आपको जरूए थी ना पढ़े किसकी option की, ओर्शा किस नदी पर है तो बैतवा पर है, आप सभी जानते हैं इस बात को, बद्विदेश में कौनसी नदी नहीं बहती है बद्विदेश में कौनसी किसना नदी की बात हो रही है यह नदी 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 सब्सेक्ट कि ऑ लगत कैने ही तो किसना नदिया अप लोगों को किसना भारत में बहने वाली एक लधी ओँना आई या पश्र मिगाटर कinek टेट अपर्व महावले सोसे N обрат gu al नर्वदा का उध्रलमिस तान को सा कि वेड़ा ख सी निकलती है चिटकूट से निकलती है अभर कण्टक से निकलती है पचमडी से निकलती है तो आप सभी जानते कि अभर कंटक से निकलती है सरदार सरवर बांध किस नजदी पर है सरदार सरवर बांध किस नजदी पर है बैतवा, काविरी, चम्बल, नर्वदा तो ये नर्वदा पर आपको देखने को मिलता है डिया उप्सन विल्कुल सही है ठीक है नर्वदा नजदी पर है भारत के इस किस जल्पिपाद को लोग पी रहे है रोप से नियाग्या जल्पिपाद के तौर पर भी जाना जाता है यह आप देखें चितकूट के उटी बरकाना रजत्तु चितकूट को जानते हैं ठीक है चितकूट प्रिपाद के नाप से नियाग्या जल्पिपाद लारेन्स नदी पर है यह ठीक है अंगला कुश्र N Chris Reais राज में इंदोर सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है इंदोर सहर की बात हो रही है सिवना खान श्फरा नर्वदा तो आपको बता दूँ ये खान नदी के किनारे बसा हुआ है और जयन आपका ठीक है खान नदी के नाम से जानती है या खान नदी के नाम से आप लोग जानते है तो ये आप लोग जरूर यहाद रखेगा खान नदी मत्वदेश में निकलती है ठीक है इसके बारे में भी याद रखेगा चलिए तो इसमें भी लगा देना अंगला गुश्चा नहीं बरे समने तो खान नदीश में लगा दिया होगा आपने बी ओप्सन ठीक है मदबदेश में क्योटी प्रपाद किस नदी पर है क्योटी प्रपाद की बात हो रही है क्योटी जल प्रपाद यह आप देखेंगे क्योटी या क्योटी के नाम से जानते हैं रीवा में आप लोग देखेंगे मदबदेश में तमसा नदी पर यह आप लोगों को देखने को मिलेगी महाना नदी है यह महाना नदी है तमसा नदी की उपनादी है तो इसमें महाना नदी पर है ठीकर यह आप लोग जरूर याद रखेएगा मद्धिस में मैकाल परवस सैडी से किस पेकार का अपवा पिती रूप पाये जाता है मद्धिस में मैकाल परवस सैडी से किस तरह का अपवा अपवा पिती रूप पाये जाता है ert या दियारूपित, या आप देखेंगे कि डियाल बैटता कार बल्याकार, तो इसमें आप लोगों को देखेंगे अधियारूपित ही पायी जाता है, जानि कि एॉप्सन टीक है, तो काउन सी नदी, काउन सी नदी बैतेवा नदी की साहिक नदी नहीं है बैदवा नदी की बात वरी सिंद खान वीना धसान है तो खान वहां कहां जाएगी बाकी तीनों है ठीक है अगला कुर्शन है हमारे सामने निमलिकित में से कौन सी जदी दच्छिड की ओर बहती है तवा के इन बैन गंगा सौन बैन गंगा बहती है और बैन गंगा की बात करें मद्देश महाराष्ट में बहती है और महादेयो मोडारा सिवनी जिला से निकलती है ठीक है तो इसमें बैन गंगा लगा देंगे अंगला कुर्शन है मारे सौनने मद्द्धिस में सीतरितू को क्या कहते हैं मद्धिस में शीतरितू को क्या कहते है मैं सियाल तके Wohnasa यूंभलारा यह कुछ और इनमेंसे कोई नहीं सियाला कहते हैं यह option विल्कुल ठीक है जलवाई भिर्नता की अधार पर मत्विदेश राज को कितने भागों में विभाजित किया गया है बताईए पांच भागों में कितना पांच पांच भागों में किया गया है देखिए इसमें आप देखेंगे कि मालवा का पठार चित उत्तर का में अधान चित बिंदे परवस सेड़ी नर्वदा घाटी सेड़ी भगयलखन पठार चित पांच भागों में पया तो यह आप यहाद रखी कि दाच्चडपाश्च माहंसों से, बी आप्सन आपका बिल्कुल ठीक है मावर्ट का समंद्ध किससे है रित्व, रोख, बर्सा, यह आप देखोंगे कि किरसी तो यह आप देखीं बर्सा से है बर्सा से देखने को मिलेगा तो इसमें क्या लगा दोगे बरसा C option ठीक रहेगा निमलिकित में से कौन सा सही कौन सा कथन सही नहीं है पोच रहें सही है इनी सही नहीं है मद्पिदेश में सरवादिक ताबमान गंजबास होदा में दर्च किया जाता है मद्पिदेश में सरवादिक बरसा पचमडी में होती है मद्पिदेश में नियूनतम बरसा सहडोल में होती है मद्पिदेश में नियूनतम ताबमान पचमडी में अंकित किया जाता है कि आपको पता चुका हुं पर मद्धेश में सरवादिक टाब्मान कि छेत्मयंकित किया जाता है इस तरवादिक टाब्मान गौना विदीशा बालगात तो विदीशा में किया जाता है मत्विदेश राजी की एकमात बैदसाला कहा है मत्विदेश की इंदोर में आपको देखने को मिलेगी है कहां इंदोर में मत्विदेश के किस चेत में बंगाल खाड़ी है और अब सागर दोनु मानसूल से बरसा होती है बिंद फरवस एड़ी में नर्वदा हटी उत्तर का मैदान में पालबा पठारी में बताये तो बिंद चेत में यह होगी आप देखेंगे लगबद बंगाल की खाड़ी और अपसागर दोनों से होती है बिंदर में होगी बिंद परवतिय चेत में ठीक है तो इसमें आप लोग यह लगा देंगी मदपदेश में ग्रेस में रितू को क्या कहा जाता है गर्मी की रितू को क्या कहा जाता है मावट सियाला यूनाला या आप देखेंगे चौमासा तो यादर की यूनाला कहते है इसने उनहाला भी कहते है उनहाला मदपदेश में गर्मियों के मौसम को उनहाला भी कहा जाता है तो इसमें यूनाला आप लोग दगा दीजिए C है मदविदे सरवादिक सुयावीन उत्पादन किस जिली में होता है वजहन दिवास राइसेन भॉपाल तो यह आप देखेंगे वजहन में होता है यह उपसन ठीक है मदविदे सराजी किस जिली में सुयावीन की केती नहीं होती है उमरिया कटनी दोनों में तो आपको यह दोनों में नहीं होती है अब तनक थोड़ी बहुत होती हो तो अलग बात हो जाती है लेकिन कुश्चन्स इस तरह के पूछे जाती है तो इस तरह का अंसर लगाओगे अब बदेश राज्य में कपास के लिए सरवादिक छेतफल वाला जिला कों सा है इंदोर खरगोन उज्चेन तो खरगोन आप देखते हैं कहां खरगोन आपको देखने को मिलेगा परेशानी तो तब होती है जब खरगोन ना होता तो क्या करती इस तरह के कुश्ण्स भशाते हैं भारत के किस राज्य को से वय भी इश्टेट के नाम से जानते हैं और ये आप तो सभी जानते हैं अप भनान जाते हैं मदव बिदेश में कौन से जिलों का समूह सरवादिक सर्विसों का उत्पादन करता है तो आप सभी जानते हैं, भिंड़ मोरेना में आप देखते हैं, सबसे जाना सरसों होता है। देश में सरवादिक सोयावीन उत्पादन करने वाला राच यह आपको बता चुका हूं मद्विदेश को आप देखते हैं कि सोयावीन पिरदेश के नाम से भी आप लोग जानते हैं C option, मदविदेश राज में कपास अनुसंधान के अंदर कहा है, कपास अनुसंधान के अंदर आप देखेंगे, मदविदेश में कहा देखने को मिलेगा, खरगोन में है, मदविदेश राज में मवेशियों के लिए चार बनाने का सेंद कहा है, ग्वालियर, धार, गुना, भो तो आपको एक धार में देखने को मिलेगा, का धार में देखने को मिलेगा, तो बी ओप्सन लगा दिए इसमें, चलिए मध्विदेश राजी के सरवादिक सुद्धिक किरसी भूमी बाला जिला कौन सा है? मुरेना उज्जन गुना भोपाल, तो यह आप देखें, उज्जन देखने को मिलेगा, क्या उज्जन ही लगाओगे, और कुछ होगा, मताओ, उज्जन ही लगा देना, तरहाल तो, उज्जन, चलिए आंगे चलते हम लोग, मद्द्धिस राजी के किस जिले में नियूनतम किरसी योग भूमी है, अब रिज्जन के किस जिले में नियूनतम किरसी की बात हो रहे है भूमी की, भौपाल गुनाव या आप देखेंगे कि आपका मंडला ग्वालियर तो मंडला में ही इस कहां मंडला में सी ओपसंथ मद्वदेश के किस जरी में सरवबादिक ग्याहु का उत्पादन होता है that आसोकर असंगाबाद भौपाल विदी साह तो असंगाबाद में होता है आएफ से चाब्ल का उत्पाद सरवबादिक मद्वदेश के sm crash के खिजिली में होता है मद्व Everyone मत्यविदेस्राजी की प्रमुक्त भ्यापारिक फचल कौन सी है तो सव्यावीन यह सरसों यह गन्ना चना तो आपको बता दू लगा देना ओ गन्ना होती होती तो गन्ना लगा देते सव्यावीन लगा देना भी मद्विदेश राजी की किस जिली में राष्टी ये अंगूर अनुसंधान के अंद आपको देखने को मिलेगा रतलाम लगा दी ना इसमें मद्विदेश राजी की किस जिली में उमकारेसो परियुजना से लाप नहीं मिलता है मद्विदेश की किस जिली को कि बताइए कुछ गोम कारिसों से जाबुआ धार या आप देखेंगे कि आपका खंडवा से उप और क्या होगा तो इसमें आप लोग मुझे लगता है कि लगा देना सियोफॉर क्या लगाओगे शियोफॉर लगा देना बाकी को सबको होता है सियोफॉर को नहीं होता है ओंकारिसों परियोजना की बात हो रही है ओंकारिसों परियोजना ओंकारिसों परियोजना ओंकारिसों परियोजना ठ कि वहीं आप लोगों को देखने को मिल जाएगी उंकारिस और परियोजना नर्वदा नदीप और खंडवा के पास मंधाता मंधाता से में निर्मित बांग है इस बांग से थोड़ा ही आंगे उंकारिस और मंदिर भी इस्तित है उसी के नाम पर पढ़ गया होगा निमने सरुबर परियोजना सामिल परियोजना में सामिल राज्ज नहीं है मत पदेश गुजरात राजिस्तान उत्तर पदेश मत आईए किस से सरदा सरोबर की बांद हो रही है सर्दा सरोबर परियोजना सामिल राज्ज नहीं है को सामिल नहीं है नर्वदा नदी पर बनी हुई है यह यह आप लोग याद रखेगा और मत पदेश गुजरात महराष्ट राजिस्तान की वीच आप देखेंगे तो उत्तर पदेश नहीं होगा इसमें डी ओप्सन ठीक ह निम्ने में से किस नदी पर महिस्तो परियोजना बनाई गई है नर्वदा बैतवा और चंबल छेप्टरा तो इन नर्वदा नदी पर बनाई गई है ठीक है यह आप देखेंगे किस पर नर्वदा पर बनाई गई है नर्वदा पर नर्वदा पर यह आप लोग जरूर महिस नदी पर मनाई गयी है अंगला कुछने आपके सामने मद्धित्स हूं महराष्ट की सब्रस्ट परयोजना कान सी is 15 परयोजना ऑर आप देखेंगे कि माता तीला राडा परताब सागर वांड सागर इस मैं से आप देखेंगे 15 Bureau उजना कि अगर हम लोग पात करें though तो एक कहा देखने को मिलेगी पैच नदी पर आप लोगों को देखने को मिलेगी और यह आपको महराष्ट महराष्ट और मद्ध्यपदेश में आप लोग देखेंगे इसे लावानवित होते हैं यह ओप्सन ठीक है इसका ठीक है अगले कुश्चन हमारे समने अगला नदी पर जोवट परियोजना बनाई गई है जोवट परियोजना की बात हो रही है यह आप देखें हत्तिनी नदी पर आपको लोगों को देखने को मिलेगी इसमें आप लोग बताई हत्तिनी नदी किस नदी की साहिक नदी है बावन थड़ी परियोजना किस राज्यों की स उत्तरपदेश मद्धदेश राजस्ता मद्धदेश तो यह महराष्ट और मद्धदेश में देखने को मिलेगा ए और बिल्कुल ठीट है बावन थड़ी नदी पर आप लोगों को इसे देखने को मिलेगा चलिए आगे हैं आपका बाढ़ सागर परियोजना किस नदी पर है बांड सागर परियोजना की बात हो रही है एक इस नदी पर आपको देखने को मिलेगी मद्धदेश में सौन नदी पर आप लोगों को देखने को मिलेगी है बहुत देश यह परियोजना है अंगली कुशन है हमारा कि इसमें क्या सौन नदी आप लोग लगा देना अंगला कि अपना है आप देखिए शुक्ता परियोजना कि सधीफर है सिंदु पैस अग सुक्ता पागश में इसे न्दी पर आप लोग देखेंगे और सुक्ता परियोजना प्र यौह ल् defancy पर आप संदय पर है और आ और शुक्ता नदी भी हम इसे जाते हैं दैन्ट रखेगा चले अंगला कुशन की तरह बढ़ते हैं हम लोग मद्वेदेश के किस जिले में गांधी सागरबांग बनाया गया है गांधी सागरबांग यह आप देखेंगे कि कहां आप लोगों को देखने को मिलेगा साथ मार्च उन्ने सो चंगण को पंडेश जवालाल नहरू ने इसकी वो रखी थी सिदार एक तरह से आप देखेंगे सिलन नियास किया था आधार सिला रखी थी आधार सिला गांधी सागर पाव गांधी सागर की नाम से आप लोग जानते हैं इस मंद सोर में आपको देखने को मिलेगा ठीक है किस जिले में है इस मंद सोर में चली आगे चलते हैं मंदो दिरी के मंद सोर में मदपदिश में सरबाधिक तालावों से सिचाई वाला जिला कौन सा है सरवाधिक से चाहिए होती है मद्धदेश में तालावाँ से कौन से जले में इसमें मुझे लगता है कि आपको मालू होगा तो आपने लगाए होगा बाला घाट हो संगाबाद या आप देखेंगे कि आपका कुछ और है तो यह आप देखे बाला घाट होगा इसमें अगला कुश्चन है हमारे सामने मद्विदेश राज्जी में कुल किर्सित भूमी का सरवाधिक पिती सत किस चली में है मद्विदेश और होसंगाबाद रत्राम डिंडोरी तो यहाप लोगों कहां देखने को मिलेगा होसंगाबाद में देखने को मिलेगा तो इसमें आप लोग होसंगाबाद लगा देना भाई क्या लगा दोगे होसंगाबाद लगा देना बी ओप्सन ठीक है अंगला है कुश्चन सर्वादिक मद्पधिस में सर्वादिक पमंचक की सिसे चाई बाला जिला कौन सा है मंदसोर राय जिगर इंदौर या फिर आप देखिंग गुना तो यह आपका इंदौर ही देखने को मिलेगा कहां इंदौर ही देखने को मिलेगा सी ओप्सन ठीक है इंदौर अंगला कुश्चन से मद्पधिस में सरवादिक में नहर का निर्माट किस जिली में किया गया था मद्पधिस में सबसे पहले नहर का निर्माट किस जिली में वो जैन भोपाल, राजगर भोपाल या बाला गाट तो इसमें आप देखेंगे बाला गाट ही होगा चलिए आगे है इसमें बाला गाट लगा दी न निम नम में से धारवार सेल समूँ से प्राप्त खनीच कौन सा है बताइए मैगनीच संगमर्मर, संगमर्मर, एश्वेश्ट तॉस, गैरूं, डायस्पोर, बताइए मैगनीच संगमर्मर आप लोगों को देखने को मिलेगा इसमें आप लोग यह भी लगा दे न दी ओप्सन इसमें ठीक है बद्विदिस के किस जिलिस के उत्तर से होकर करक रेखा जाती है भुपाल, रतलाम, इंदो, रीबा तो यह रतलाम से जाती है 14 जिलों से जाती है आपको बता चुका हम कौन कौन से जाती है आपजी आप लोग नीचे लिख सकते हैं महादेव पाहाडिया किस राज्ज में देखने को मिलेगी मद्विदिस में ही देखने को मिलेगी बहादेव पाहाडिया नर्वदा, घाटी किन परवस-ंखलाओं के मद्डशाती है बिंध्यांचल सत्पोडा की भी देखने को मिलेगी आपको D option ठीक है इसमें मालवा की पठार में सबसे उची चोटी कौन सी है मालवा की पठार में सबसे उची चोटी आप से पूँच रहा है सिगार गुरु सिखर जाना पाओ और यह आप देखेंगे की और आपकी कौन सी है समय हजारी तो सिखर क्या देखने को मिलेगा आपको मालवा की पठार में सिगार है इसमें याद रखेगा क्या है सिगार है अंगला है कुश्चन मद्विदेश की सम्मद में निमलिकित में से कौन सा कथन असत्थ है तो तीन तो सत्थ होगा एक असत्थ होगा सत्थ ही चुनना है करक रेखा मद्विदेश के राज्य की मद्विदेश से उकर जाती राज्य का छेथफल देश के छेथफल का पंदर है मद्विदेश का सीमा उत्तर पिदेश से लगती मद्विदेश की सीमा पांच राज्यों से लगती आप देखते हैं कि बी ऑप्सन बिल्कुल गलत इसमें कितना चेटफल है आपको बता चुका हूं कई वह आप लोग ने चे लिखिएगा इसी किलास में उताया है राज जी का उत्तर से दच्छिन विस्तार कितना है 650, 605, 750 तो 605 km है बी ऑप्सन है मद्विदेश की सबसे कम सीमा रेखा किस राज्य से लगती है बताये सबसे कम सबसे कम लग रही है गुजराद राज्यस्थान, 36 कर माहराश्ड तो गुजराद से लगती है चोटी से दो जिलों की सीमा लगती है नेवले के इत्मे से मद्विदेश के किस राज्य से करक रेखा तो जिले की पूंच रहा है अनुपूर ए राजगर सागर एतिरों से जाती है आप लोगों को बता दूँ सभी से होकर जाती है प्रीकर करक रेखा मद्पदेश की बात हो रही चौदै दिलों से होकर जाती है पीछे बता चुका हूँ आप लोग कहें तो फिर से बता देता हूँ चौदै दिलों से जाती है चौदै जिलों से होकर जाती है और इसमें आगर आप लोग देखना चाहें न तो देखे पहले ये कहां से जाती थी साजापूर से जाती थी लेकिन अब आप देखे आगर मालवा लग कर दिया गया तो आगर मालवा से जाती है रतला, मुझ्जिन, आगरमालवा, राजगर, सिहोर, भोपाल, विदीसा, रायसें, सागर, दभो, जवलपूर, कटनी, उमर्या और सहडोल से जाती है मापी चाहता हम अनुपूर नहीं है, इसमें आप लोग याद रखेगा एप लोग याद रखेगा इसमें आप देखेगे, हो किया सहडोल से जाती है, सहडोल पहले आपको महलो होगा कि अनुपूर में ही परता था इसमें अनुक पूर सहेडोल का ही था इसलिए आप देखेंगे दोनों से सागर से और आपकी राजगर से तो बिल्कुल जाती है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा सागर से जाती है चौदै जिल्वत याद रखना है आपको अच्छे से कुछ भी पूंचा जा सकता है क वही भगवान है आपके लिए मद्विदेश के किस परवसेनी में तापती नदी का उद्गम इस्तल है सत्पोडा रीवा मालवा जाना पाओ तो आप सभी जानते हैं सत्पोडा अंगला कुशन है मारे सामने मद्विदेश के किस पठार की मद्द से होकर करक रख रेखा जा अंगला कुशन कह रहा है कि निपने में से कौन सी नदी जामा पाओ की भाड़ी से निकलती है नरवदा चंबल तापती चिपरा तो चंबल निकलती है अंगला कुशन कह रहा है पचमडी किस सेडी में अवस्तित है पचमडी सेडी पचमडी किस सेडी में अवस्तित है तो आप देखेंगे तिसमें पच्मडी किसमें देखने को मिलेगा, ए इस सद्पोड़ा परव सेडी पर देखने को मिलेगा पच्मडी, संदर पहाडी ओं से घरा हुआ है जिसे परयतक प्यासी परसत्पोडा की रानी भी कहते हैं, और ए महादेव सेडी में आप लोगों को महादेव सेडी हो गया, अंगला कुशन है हमारे सामने बुंदेलखन पठार की सबसे उची चोटी कोंसी है, बुंदेलखन पठार की सबसे उची चोटी, सिद्बाबा पहाडी है 1722 मीटर की है, और बुंदेलखन का पठार मद्फदेश के टीकमगर चातरपूर, जो नया जिली आपका निवारी बनातों सीवपुरी जिली में पहला हुआ है, तो इसमें सिद्बाबा होगा, सी ऑप्सन होगा, सिद्बाबा, मद्फदेश की सी मागुजराथ के किस जिली से लगती है, बताये, अगर आपलोग मैप देखें तो आप मैप उंपको कुमालू होगा, सूरत सूरत एहमदाबाद भरोज बड़ोद्रा तो बड़ोद्रा से ही लगेगी और किसे लगेगी ठीक है तो इसमें बड़ोद्रा लगा देना मद्पदेशन में किस यूग की चट्टानों का साक्ष नहीं मिलते है बताएए धरवार देवड आरे सभूोई पुरान संग तो बिए आप देखेंगे कि हमें किसके देवड संग के नहीं मिलते हैं बी ओप्सन होगा मद्पदेश में कोईला किस सभू की चट्टानों में पाए जाता है कोईला मद्विदेश में कुला किस चट्टानों में पाए जाता है कडपा, कडपा, गौणडवाना, धारबार समू, बिंध्यान समू तो यह आप देखेंगे गौणडवाना, गौणडवाना, बी ओप्सन ठीक है मद्विदेश के सबसे उची चोटी की उचाही कितनी है 1450, 1350, 1550, 1270, तो 1350 है, कौन सी यह, आप लोग बताईए नीचे बता चुका हूं सब, भूबिज्ञानिक दिरिष्टी से मद्विदेश निम्ने में से किसका भाग है भूबिज्ञानिक दिरिष्टी से गौडवाना लेंड का भाग है मद्विदेश में कौन सा चित, गौडवाना चित के नाम से जाना जाता है मद्विदेश में कौन सा चित, दच्चरपूर चित जानते हैं से निम्ने में से कौन सा सा है, भारती मानक समय दिसांतर के नजदीक है गुना, मोरेना, जाबुआ, होसंगाबाद, तो यह होसंगाबाद देखने को मिलेगा, और जो भालती मानत समय रेखा है ना वो हमारी किस से मद्पदेश के सिंगरॉली से जाती है होकर, कितने राज्यों से होकर जाती है आप लोग बताईएगा, विदीसा सहर किस नदी के त पचमडी से सम्मधित इस्थान है, चौरागर, धूपगार, जटासंकर, उपयुक्त में से सभी, धूपगार देखते हैं आप लोग, मद्पदेश में किस जिले में डाइनासॉर, जीवास मराष्टी पार्ग के स्थापना की गई है, मंद्पदेश, मंद्पदेश, विद याद रखेगा, इसमें धार होगा, ठीक है? अंगला कुषन मद्पदेश के किस जिले में सेचाई, जिले में चचाई जलुपपत आपको देखने को मिलता है, चचाई जलुपपत एरीवा में देखने को मिलता है, किस नदी पर है आप लोगों को बता चुका हूँ, आप आपको में हमलोगा यह मालत में नावक आपीज हैसी को किस्के बड़ा थिंगे में को cu cuando पहां देखने को मिलेगी कहां है यह आप देखेंगे सतना रिवा बाला घट कतनी यह आप देखेंगे कि आपकी कहीं और तो यह आप देखने को मिलती है मत्विदेश राज में पॉट्री उद्यू कहां इस्तित देखने को मिलेगा गुवना गुवालियर बंदसवन भॉपाल तो मुझे तो लगता है कि आपको मालू होगा और आप लोग ने लगा दिया होगा गुवालियर लगा दिया होगा न भी ओप्सन ठीक है निम्ने में से ग्रेफाइड का उत्पादन मत्विदेश में इसका मुझे लगता है कि आप लोग लगाएंगे क्या बैतूल असोकनगर वाला घाट कहां तो बैतूल लगा या इटारसी तो बैतूल ही लगा होगे मत्विदेश में किस इस्थान से यूरेनियम होने के आउसीस प्राप्त हुए है यूरेनियम होने के बताईए अच्छी बात है सतना सहडोल रीवा तो आपको बता दूं कि यह कहां होगा सहडोल ही होगा इसमें सहडोल लगा देना भाई कौन सा मत्विदेश का कौन सा संभाग छेथफल की दरिष्टी से सबसे बढ़ा है छेथफल की दरिष्टी से सबसे बढ़ा है छेथफल की दरिष्टी से पूंच रहा है तो आपको बता दूं जवलपूर है इसमें जवलपुर में कितने जिले हैं, आप लोग बताईए गाई, ठीक है, मद्पिदेश का छेथफल के अनुसार सबसे चोटा संभाग, इसमें आप देखेंगे, कनफ्यूजन है, कई आप देखेंगे, छेथफल की दिरिष्टी से पिदेश का सबसे बड़ा संभाग जवलपुर मंदरों का सहर, बताईए, किसे कहते हैं, उज्जन को ही कहेंगे आप लोग, किसे कहेंगे, मालवा पठार पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है, मालवा पठार पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है, मिस्तित मिट्टी, जलोन मिट्टी, या आप देखेंगे, लाल पीली मिट्टी, मालवा में आप देखेंगे, काली ही मिट्टी पाई जाती है, क्या देखने को मिलेगी, इसमें क्या लगाओगे, काली मिट्टी लगा दे कई देदी में इसी है स्थान करते हैं और को करती है और परीजर करेंगी इसमें ठीक के अंगला कुष्धिन है और वारन सेम掇ंग ने ओड़कर बीस्थान कहा देवास असुपनेगर इंदौर और बताईए इसमें मोपाल चिप्परा नदी का ए देवास से आप लोग चिप्परा नदी कहां से देवास से ही तो निकलती है नदी कुम का मेला भी आप न देखा होगा लगता है यह यह इन दौर के उचनी मुंडला गाउं की ककडी बढ़ली नामकिस्थान से निकलती है और इसके बाद आप देखें कि शिप्परा नदी की का ओधगम इस्थल यह जरूर इनके बारे में याद रखें क्या कर सकते हैं यह आप देखेंगे उद्गम की बात करें तो इस महू चावनी से सत्तरह किलो मीटर दूर जाना पाव की पाणियों से निकलती है ठीक है तो यह आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए इसमें उज्जयन का कुमर का मिला भी लगता है यह लेकिन आप देखेंगे कि महू चावनी से जाना महू चावनी यह किस जिले में देखने को मिलती है महू चावनी डॉक्टर Ambedkar नवर के नाम से भी आप लोग जानते हैं तुर इसमे आप लोग जरूर याद रखिए लिकिन उज्जें में इंदोर के पास आप लोग देखते हैं तो, दिवास में तो हुई नहीं सकता है, तो उज्जें इंदोर आप लोग लगादी न इंदौर लगादी न इसमें क्या लगाओगे इंदौर लगाओगे आप क्योंकि इंदौर के पास से निकलती है माव से देवास जिला क्योंकि इंदौर के पास से निकलती है और सही आपको अगर मालू हो तो बता दिया करिया क्योंकि आप देखे कि कई इसके बारे में छिपरा नदी जो आप लोगों को बताया कि इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका उद्गम इस्थल इंदौर जिले की काकरी बाइड़ी नावग जगह से निकलती है तो इंदौर ही तो लगाएंगे देवास तो होई नहीं सकता है लेकर कई लोगोंने देवास बताया इसलिए बोल रहा हूँ इंदौर ही होगा राजिस्थान परियाना पंजाब राज्चों की समलित परियोजना है तो ब्यास का नहीं होगा बाकी को सबका होगा तो बी ओ offset होगा जबन पुर सहे किस नदीप देखने को मिलेगा किनारी जबलपुर सहर और नर्वदा ही है यहां तो बी ओप्सन ही होगा निम्न में से कौन सी परवत मद्विदिस में इस्तित हैं पच्मड़ी पच्मड़ी मंडी और अल्मोड़ा तो पच्मड़ी ही आप देखते हैं है कौन सा अभियारन अतवा राष्टी उद्यान मद्विदिस में स्तित नहीं है पच्मड़ी घाना पक्चिया अभियारन नहीं है यह मत्विदिस बाकी सब भारत पूर आशम राजस्थान में इसां और जलिए वी याद रख़ेगा है ह् in Gan Abana निपै चल तो चलिक उन्वे सामने मंदर्व मत भार्दी कि खिचले की सिमा राजिस्थान से नहीं लगती है घ्राजस्थान से नहीं लगती है पूचा है तो आप देखेंगे वहपाल की नहीं लगीगी इन में से, वहपाल बीच में अलगी है, वहपाल की सीमा असल में किसी राज्य से नहीं लगती है, क्यों, ठीक है, वैल इस्पन सौर उर्जा सेंथ परियोजना के समंध किस राज्य से है, बताईए, मदपदेश गुजरात महराष्ट और मदपदेश से योगा है, ठीक है, मदपदेश परियोजना है, सौर परियोजना, दोजार चौदे में सुरू हुई थी ये, नीमत जिले की जावत तहसील के दच्छे में, सौर उर्जा सेंथ है ये, तो डीक है उप्सन रहेगा, निमने में से किस इस्थान पर, इस्थान पर मदपदेश का पहला रतन पर इसकित के इंदे स्थापित किया गया, चटरवो जबलपूर पन्ना रीबा, तो ये आप देखेंगे, कहां, जबलपूर में, पिससे दो Panyas कार Benda Benda One Lal Bienmane Meghani airini Panyas में किस राजा का च्रिट चित्रन किया है राजा Maan Singhu Temur क아 अन्गला कोक्ष्ट है الم比較 सम手 भेरोजगार युवबा युक्तियों को सोरजगार हित हुक generate युजना प्यारम की गई दीन दयाल रोजगार गोकल ग्राम और दीन दयाल सामरती होजना तो दीन दयाल रोजगार योजना की गई थी ठीकर मत्पधिस में मूल निवासियों के लिए अप दीन दयाल रोजगार योजना ए उपसंटीक रहेगा खजराओं में कुल कितने बंदिरों का निर्माट किया गया था अब तो बहुत सारे आप देखे नश्ट भी हो चोके हैं पहले आप देखे कि अच्छे थे अब समय होता जा रहा है तो आप सभी आगते पच्चासी मंदिर थे इसमें डी ओप्संस अब तो आप देखे 25 की महला आयूग का गठन मद्वेश में महला आयूग का गठन बताएए 23 मार्च उननिस वठानवे में हुगा था और यहीं आप लोगों को एक और बता देता हूं कुश्चन महला आयूग राष्टी स्थर पर भी होती है तो उसके बारे में अगर हम लोग बात करों राष्टी हैं हम लोग जिला ननुसिंग पूर मद्वेश में मुहद गाओं चर्चा में रहता है क्यों रहता है इस गाओं के सभी व्यक्ति संस्कित में बात करते हैं सतीपता वाली गठना के कारण अधीब्यासी विद्रों के कारण ओपयोंक्त में से कोई नहीं तो आपको बता दू इस गाओं के लोग संस्कित में बात करते हैं यह ओप्सन विल्कुल ठीक रहेगा इंदौर संभाग में पूर्वी निवाड को क्या कहते हैं इंदौर संभाग में पूर्वी निवाड को आप लोग खंडवा क्या कहते हैं पूर्वी निवाड को धार जाबुगा खंडवा कहते हैं क्या कहते हैं खंडवा कहते हैं B option ठीक है मदविद इसकी बैतवा नदी का उद्गम इस्तान है बिंध्यान चल परवद परबसा जाना पाओ सहडोल जली के अमर्कंटक बैतोल जली की मुलताई रायसन जली के कुमरा गाउं से किसका बैतवा नदी की बात हो रही है रायसन जली के कुमरा गाउं से निकलती है ना ये बिंध्यान चल ठीक है ये option बिल्कुल सही होगा ये आप लोगों कुमाल होना चाहिए कि एक बार एक सेगन रूप आईएगा आपको सही बताया जाए बैतवती के नाम से आप लोग जानते हैं एक कुमारा गाउं और रायसन जली में पढ़ता है ठीक है लेकिन जाना पाउं से नहीं निकलती है आप लोगों को जाएगा सही से मालू होना चाहिए अंगला question है हमारे सामने मदपतेस के साहित पोईशत द्वारा अकिलभाती महराज बी सिंग देव बुरुसकार किस छित में दिया जाता है तो ये वो पन्यास कि छित में दिया जाता है मदपतेस के किस राष्टि ये उद्यान में सेरों की आवदी का घनत सरवाद एक है बताये काना राष्टि उद्धान से फुरी राष्टि उद्धान, मधोगर राष्टि उद्धान और भोपाल तो इसमें बांधोगर राष्टि उद्धान होगा? मधवेदेश की किस सहर में भी ये हार्म विकास निगम का उख्related है? तो ये भोपाल में ही देखने को मिलेगा कहा है भोपाल में ही देखने को मिलेगा भोपाल में ही है ठीक है ये ओप्सन बिल्कुल ठीक है मद्विदिस के किस विस्विध्याले का परिवर्ति नाम डॉक्टर हई सिंग गौर है तो सागर विस्व उद्ध्य लेका है आपको बताया था ना कि सबसे बुरानी उनिवर्सिटी लगबग आप देखेंगे अंगला कुष्टन है मत्वरिस में रेप्टाइल पार्क किस जली में आपको देखने को मिलेगा रेप्टाइल पार्क की बात हो रही है किस जिले में है राय संस, आडोल, रिवा, पन्ना, तो इस आप लोगों को पन्ना में अहीं देखने को मिलेगा, मुझे रखता है, यह कोई और है, पन्ना, पन्ना, पन्ना ही रहे है, ठीक है, डी उप्सन बिलकुल, ठीक है, इसमें, अंगला कोशे नहीं हमारे सामने, तो मांडवा गड़ में है तो मांडवा गड़ में है जाज महल मांडवा गड़ मांडवा गड़ मांडवा गड़ उसी को आप देखिक है धार में पड़ता है चलिए अंगला कुशियन है हमारे सामने मद्विदेश का राज का कुल छेथफल आपको बता चुका हूँ कि 3,8,252 वर किलोमीटर में फैला हुआ है 245 भी कही जगे आप देखने को मिलता है कोई परिस्दान नहीं होना आपको कि लगभग हम लोग लगाते है देश के कुल छेथफल का कितना पितीसद मद्विदेश के पास है तो 9,38% के लगभग पास आपको देखने को मिलेगा अंगला कुश्चन है हमारे सामने बिंद्विदेश की राध्धानी कहां थी पहले जबलकुर रीबा, ग्वालियर, भोपाल तो आप सभी जानते हैं कि रीबा ही होगे और क्या होगे रीबा, क्या रीबा अंगला कुश्चन है हमारे सामने 1 नवंबर 1956 को गठन की समय मद्विदेश कितने जिलों कितनों जिले थी तो 43 जिली थी आँगे बढ़कर आप देखिए यह सब हुए भोपाल एवम राजनन्द गाओं पितक जिली कब बनाय गया थे भोपाल एवम राजनन्द गाओं को अलग जिला कब बनाय गया था बताईए तो 26 नवंबर 1972 की बात है 26 नवंबर 1972 की बात है 26 नवंबर 1972 में असोक नगर को किसी अलग करके बनाय गया था सहडोल गुना अनुपूर बताईए यह किसी अलग करके बनाय गया था तो आप लोगों गुना अनुपूर खंडवासे यह बनाय गया था गुना से अलग करके गुना से ठीक है तो इसमें भी ये लगा दी ना अली राजपर और सीधी को किस बर्स जिला बनाय गया था किस साल में जिला बनाय गया था अली राजपर और तो 2008 में ही बनाय गया था अली राजपर और सीधी को तो यह आप लोग याद रखेगा 2008 में बनाए गया था इसे अली राजपूर को 27 मईई 2008 में ठीक है तो यह जरूर याद रखेगा इंदौर संभाग के अंतरगा ताता है जाबुआ जली से अलग करके बनाए गया था इसे चली इसमें 2008 लगा दी न अंगला कोप्शन है हमारे सामने होसंगा जलाज जला किस संभाग में आता है नरवदापुरम भी कहते हैं आप लो बी ओप्शन 30 जून 1998 को 6 नए जली बने थी किस समिती की अनुसंसा पर 30 जून 1998 को बताइए सिंग देव समिती थी ये सिंग देव समिती कौन थी सिंग देव समिती ये ओप्शन विलको ठीक रहेगा इसमें इंदोर समभाग में कितने जली हैं इंदोर समभाग में कितने जली हैं आठ जली हैं कितने आठ जली आपको देखने को मिलेंगे इसमें आप देखेंगे कि आपका अली राजपुर है बड़वानी बुरहान पुर्धार इंदोर जाबुआ खंडवा खरवोन देखने को मिलेगा टोटल आठ है इसमें भी ओप्शन लगा दीना आप अंगला कुर्शन है आपके सामने मद्पदेश राज्य का कौन सा नेता नहरों की कैमिनिट में पहले रक्षा मंत्री औबाद में गरह मंत्री बना रवी संका सुकला, द्वार कानात मिसरा, कैलास नात काट जू, प्रिकास चंद सेटी तो आप लोगों को बता दूँ की कैलास नात काट जू होंगे इसमें और आपको बता दूँ की मद्पदेश के मुक्ध मंत्री भी रहें और मिनीष्टर ऑप डिफेंस भी रहें, मिनिष्टर ऑप होम अपेर्स भी रहें गवर्नर ओप बेश्ट बंगाल रहे हैं गवर्नर ओडिसा भी रहे हैं और दस सत्रे जून 1887 मिन का जनम गवा था ठीक हो सत्रे फरवरी 1970 की डैर्थ हो गई थी होगा तो इसमें अप लोग लगा दिये होंगे सही ओपसन अंगला कुषक्टन है मारे साब ने माधि पदेश के विभाजन से पहले कितने राज्यों की सीमा राज्यों की सीमा हैं राज्यों को छोती तो एक बार अगर आप लोग मद्ध्विदेश का मैप देखें न आप लोग तो देखें राजिस्थान एक गुजरात दो महराष्ट तीन चले जाए आंध्विदेश से आप लोग चाहेंगे तो चार हो गया फिर आप देखेंगे गड़ेशा पांच जारकंड चै और उत्तर मद्ध्विदेश साथ इस तरह से तोटल साथ थे ठीक है अगला कुशर नहीं सापने सन दोजार आप में सेंग रॉली जली का गठन किस जली के विभाजन के बाद गए था सीधी से अलग किया गया था ठीक है अगला कुशर नहीं हमारे सामने राजिस्थान के कोटा जली की सेरोंज तहसील को मदविदेश के किस जली में सामिल किया गया था विदीसा में किया गया था ये और बेटिसकाल में मदविदेश को किस नाम से जानते थे बेटिसकाल में मदविदेश को सेंटल इंडिया के नाम से जानते थे तो इसमें D लगा देना और C4 किस संभाग में सामेले C4 किस संभाग में सामेले C4 किस जिले में संभाग में सामेले चंबल में आप लोगों को देखने को मिलेगा यह मद्विदेश में भुपाल सुगर मिल्स कहा है मद्विदेश में भुपाल सुगर बिधी सामें आपको देखने को मिलेगी, बफपाल मत लगा दीजेगा, तर आप लोग भफपाल लगाद, बिधी सामें देखने को मिलेगी, पिश्के? चलिए अंगला कुशिन है हमारे समने पिथक मारो भिकास रिपोर्ट पिस्तुत करने वाला देश का पहला जिला कौन सा हल ए राजगर इंदोर रायसेन या कोई कटनी बताईए क्या लगाओ कि इसमें भाई कटनी लगा देना करनी ही रहेगा क्या पिथक मानो भिकास रिपोर्ट पिस्तुत करने वाला जिला पूछ रहा है यह आप देखेंगे कि मंदसोर में सहाबुद्दीन ओलिया का अर्ष कहां लगता है सहाबुद्दीन ओलिया का अर्ष कहां लगता है बताईए इंदोर देवास नीमच रिबा सहाबुद्दीन ओलिया का बाबा को उस मद्द्देश के मंदसोर जिले के नीमच में फरवरी माह में लगता है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा नीमच में ठीक है नीमच लगा दे ना इसमे मद्देश की बिथम महला राजपाल कौन थी? सूसरी सरलाग इबाल थी मुकमंदरी आप देखेंगे उमाभारती थी पहली मद्देश की करमबीर का संपादन किस ने किया था? करमबीर का संपादन माखनलाल चतुरवेदी ने किया था बी ओप्शन होगा हभीब तनबर कौन थे? हभीब तनबर यह आप देखेंगे कौन थे? नाटक कार थे? यह आप देखों बता दू भारत के मसूर पट्र कथा लेका नाट निदेशक कपी और अभिनिता थे? इनका जनम 1 सेप्टमबर 1923 में राइपुर में हुआ था और 8 जून 2009 में ने संग्राली में इनकी डैथ हो गई थी तो यह आप देखेंगे क्या थी? नाटक कार थे बी ओप्शन विल्गुल ठीक रहेगा पीस ओप माइंड एकी लेखक पीस ओप माइंड लेखक कौन थे? इसकी लेखक के बताना है आपको किसने कुप पुस्तक लिखी है? बदाएए पीस ओप माइंड उमा भारती ने लिखी दिये किसने? उमा भारती ने तो इसमें आप उमा भारती लगा देना भाई ठीक है? मेरी संसद यात्रा किस लेखक की रचना है मेरी संसद यात्रा की लेखक कौन थे? तो अटल विहारी बाच पही अटल विहारी बाच पही और देश के पिधार मंतरी भी रहे हैं उत्तर पिदेश आपका इनका समद्ध मत्पिदेश से रहा था 25 दिसंबर 1924 में ग्वाली अर्मिन का जिनम हुआ था 16 अगस तो 2018 मिन की डेथ हो गई थी अटल विहारी बाच पही बी ओप्सन हसते हैं रोते हैं किस कभी की रजना है? हसते हैं रोते हैं या आप बताएए राजिन पिस्तिबारी हरी संकर परसाई या आप देखेंगे कि मुल्ला रमजी सरजोसी तो या आप सभी जानते हैं कि हरी संकर परसाई की बात हो रही है और हरी संकर परसाई गर हम लोग जनम की बात करें इंडियन राइडर होते ना हौसंगाबाद में 22 अगस्त 1924 में इनका जिनम हुआ था 10 अगस्त 1995 में जवलपुरकीन की डेथ हो गई थी साहित अकादमी का अबर्ड भी इने मिला था तो यह भी आप लो याद रखेगा भूत के पाउँ पीछे बेमानी की परत इहीं की सभी थिये ठीक है हरी संकर परसाई बी ऑप्सन उस्ताद अमजद अली खान किस बात देखे पिरमोग के बादक थी सरोद बादक के बताईए ए आपको बताया ना अमजद अली खान इनका जनम आप देखेंगे कि 9 अक्टूवर 1945 में ग्वालियर में हुआ था ठीक है तो सरोद बादक थे C ओप्सन ठीक है बिरुजू महराज किस चित्य में पिसिद्ध थे बिरुजू महराज नित्यों में और चित्यकारी में कतक नर्तक थे ना ए बिरुजू महराज की बात हो रही है दोनों थे C लगाओ गयाब 4 फरवरी 1938 में इंका जनम गुए ता 17 जनवरी 2022 में इनकी देथ हो गई थी बिरुजू महराज की अंगला कुश्या ने नया थेटर की स्थापना किसने की थी नया थेटर की स्थापना किसने की थी ढाव ő नया थेटर दाव रामचंद हभीत तनवर संकर हपार पांपर है कि सोर कि सोर साहू तो रही तनवर होगे इसमें ठीक है वी ओप्सिन विल्गुल ठीक है मैं जाए आ अधा किस सहर से था बाबा आ ला वाद दिन खांकर संबंद किस तहर से तो आपको बता दू कि इन अहाट अक्टूबर 1862 में इनका जनब हुआ था, 6 सेप्टमबर 1862 में मिहर में जनब हो गई थी, बंगलादेश में इनका जनब हुआ था, लेकन मिहर आप लोग लगाएंगे, ठीक है? मद्वदेश का उस्व कहा आयुजित किया जाता है, दिली इंदौर खजराओ, मद्वदेश उस्व की बात हो रही है, तो यह आप बताएए, जहां आयुजित किया जाता है, भुपाल में आयुजित होता है, पदमाकर इसमिती समारू कहा मनाय जाता है, पदमाकर इसमिती समा मताये सागर, इंदौर, साजापुरुज्जन कहां मनाओगे? इंदौर में मना लेना पिवर कहीं ही मनाओगे? कि सागर में मनाओगे? तो मद्रिय संस्कीती परशद की साहत अकादमी भुपाल द्वारा इसागर में पदमा का समीती समारो मनाय जाता है ठीक है? तो सागर लगा दिना इसमें पिसिद्य सास्तिय संगीत गाई का बेगम असकरी बाई का जनम कहां होगा था? वेगम असकरी वाई का सतना रीबा सहतर पो सीधी वो उच्चा रियासत में गायका भी रही थी और 25 अगस्त 1918 को इनका जिनम हुआ था बीजावार में 9 अगस्त 2006 में की डेथ हो गई थी चलिए तो ये असकरी वाई के बारे में याद रखेगा चतरपुर ज़िमें हुआ था इनका चतरपुर लगा दिना अंगला कुश्य ने बंसी कौल किस चेत में पिसिध थे बंसी कौल नाटमंच साहित सास्ती संगीत फेल तो ये आप देखेंगे की बंसी कौल ए पिसिद संबाद दाता पिसिद थेटर ने दे सक डिजाइनर बिजू आइलाइजर पदम सिरी सम्मानित थे थेटर ने दे सक और डिजाइनर ए सब आप देखेंगे किस से नाट मंच से बंसी कॉल इनके अगर हम लोग जनम की बात करें तो आप देखेंगे कि 13-23 अगस्त 1949 में इनका जनम हुए था च्छे फरवरी 2021 को इनकी डेथ हो गई थी निमने में से कौन सा नित्य समराट उपनाम से नित्य समराट उपनाम से पिसिद है बताये कुमार गंधर किस्ने किस्ने राव पंडित अलिया अकवार कार्टिक राम बताये कार्टिक राम लगा देना डी ओप्शन देखेंगे अगर कोई आपको लगता है कि कुश्चन का अंसर गलत है तो आप थोड़ा बिस्तार से उसे बता सकते हैं नीचे लिख सकते हैं चांद का मोहिटेडा किसकी रचना है गजानन माधव मुक्ती बोथ या आप देखें कि हरी संकर परसाई बाल कभी बैरागी बाल किसने सरमा तो यह आप देखते हैं कि हरी संकर परसाई गी होगी किसकी माफ़ी चाहे तो हरी संकर नीचे गजानन माधव मुक्ती बोथ की होगी यह आप्सन विल्कुल ठीक होगा गजानन माधव मुक्ती बोथ सेवर में जनम हुआ था 13 नवंबर 1970 में और 11 सेप्टमबर 1964 को हवीब गंज भोपालमेन की डेथ हो गई थी कुमार गंदरप संबंदी थे फिल्मी संगीत, लोक संगीत, ख्याल गाई की इंदुस्तानी संगीत कुमार गंदरप तो यह ख्याली से संबंदी थे ख्याल गाई की सिंगर और आप देखेंगे कि इनका जनम 8 अपरेल 1924 में हुआ था और 12 जन्बरी 1992 में देवास में इनकी हथ डेथ हो गई थी तो ख्याल गाई की होगा अंगला कूशेन है हमारे समने पितसे दे संगीत कार गाई किसोर कुमार का जनम कि सहर में हुआ था पूरे खंडबा इंदर मॉंबाई किसोर कुमार का वे खंडबा में हुआ था इनका जनम खंडबा में चारगस्त 1929 को 13 अपरेट 13 अक्टूबर 1987 को मुंबई में इनकी डेथ हो गई थी खंडबा लगा देना बारत में प्रोजेक्ट टाइगर का पराम किस बरस हुआ था प्रोजेक्ट टाइगर का शुरुआत हुई थी 1973 में टाइगरों को बचाने के लिए मद्विदेश के किस जली में सबसे अधी आरक्चित बन है सबसे आरक्चित बनों की बात हो रही है मुरेना भुपाल गुना उज्जेन देखें खंडवा वैसे आप देखें खंडवा बन बेट में है सबसे जानदा लेकर आप लोग इसमें क्या लगाँगी सरक्षित बन सरवादिक आप लोगों को देखने को मिलेंगी इन समय से उज्जेन में माथ पदेश में Nosasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas कि अगए चलते हैं लोग कि अंगला कुषिय नहीं देश्य। में बनों का सब से अधिक चेदफल की आज में सीधु राज जि में कि मैं मदवदे zu में ऑफ देखेंगे कि चेदफल तो देशप में सब से जानना बनों का मदवदे यह देखने को मिलेगा के शेथ फल के साब से देश का एकमात जन जाती बिसमित ध्याले मद्विदेश के किस सहर में अमर कंटक में देखने को मिलेगा है मद्विदेश में किस सहर में देश की एकमात अफीम फैक्टरी आप लोग देखते हैं अफिमफ्यक्ट्ट्री की बात हो रही है भी आप लोगों को नीमज देखे में अपको अंगला एव मद्र में पेकिस जिलिम में देच का पहला अदिवासी सॉद संचार के अंधर इस्तित है और यह आप देखेंगे कि जाबुगा में देखने को अंगला कुश्चन है आपका देश का पिथम सौर चलित टेलीपॉन एक्चेंज कहां मद्पिदेश में है तो एस यूपुरी में देखने को मिलेगा अंगला कुश्चन है मद्पिदेश का एक मात सहर जहां IIT और IIM दोनों देखने को मिलेंगे एंदोर है ठीक है मद्पिदेश की किस सहर में पहला पहली IISO द्वारा प्रमाणिक जेल देखने को मिलेगी बताए असोगनेगर भुपाल गौलिया जवल पो कहां आपको देखने को मिलेगा चार में से एक तो सही होगा तो सही ही आप लोगों को चुन लेना है यह आप देखेंगे किस में भौपाल लगा देना ठीक है अंगला कुश्चन है मारे सामने बिसेश चित पर आधीकर इस्थाबित करने बाला करने में मत्पिदेश राजी का कौन सा इस्थान है यह आप देखेंगे पहला क्या है पहला मत्पिदेश में तापती और नवदा नदी किस तरफ बहती है यह आप देखें पश्चम में बहती है और अरब सागर में गिर जाती है पश्चम में ठीक है सी ओप्शन ठीक रहेगा इसमें क्या सी ओप्शन मत्पिदेश राज में सरबादिक महा विद्याले किस विद्याले की इंत्रगत आते हैं तो डॉक्टा हरी सिंग गॉर्विश विद्याले के अंדर में सागर यूलिवर सिटी के नाब से भी आप लोग किसे जानते थे और इसकी अगर हम लोग बात करें इस्थापना की तब है इसकी स्थापना कर वही थी 1926 में अठारे जुलाई 1946 टॉरो इसमें यंजि लगा देना अंगला है मारा बक्रम इत कर राश्टिय समीखिया बिग्यान सलस्तान का है ने तो क्यों टॉर्ट्र एंभीन II सबनाज में एक इमराल डि antor जबहाल नहिर इश्कूल इंदोर जभाल लाल नेहरो एंदधिय। बोल को Khanh कश्चुला घंधी शेल कब सुरू की गही थी है 2003 2005 12 80 e 2001 कब सुरू की गही थी है आप देखेंगे 2000 कि कस्थूरवा घंधी एजना कब देखें थी 2005 में सुरू की गई थी है कब 2005 में चलिए आंगे कुश्चन से 2005 लगा देना बंद्विदेश में एक मात यूनानी चिकिसाब महाविध्याले कहां देखने को मिलता है इव उर्हानपुर में आपको देखने को मिलेगा एक मात मात यूनानी चिकिसाब महाविध्याले की बात हो रही है प्ल्स फोली न के बात हो रही है मांखनलाल चतुरवेदी में मांखनलाल चतुरवेदी राष्टी पत्तिकार तब इस विध्याले गिस्तापना कब हुई थी मांखनलाल चतुरवेदी राष्टी पत्तिकार तब इस विध्याले की बात हो रही है इसकी स्थाफना कब हुई थी मद आये यह जनवरी 1991 में तो यह आप लोग याद रखिएगा अगला कुशन है मारे सामने मद विध्याले का सबसे पुराने चिकिस्ता महाविध्याले कौन सा है तो यह गजराजे चिकिस्ता महाविध्याले की बात हो रही है ग्वालियर में देखने को मिलेगा में पूछ लेता है कई बात है कि उन्हें सो और तालीस में आप देखिए इसकी स्थापना होई थी कि मापकरी उन्नी सो च्यालीस में होई थी आप देखें ग्वालियर में देखने को मिलेगा अंगला कुश्चन हमारे से मादमी सिक्षा मंडल का कार्याले कहां देखने को मिलेगा इवोपाल में देखने को मिलेगा मद्विधिस का पहला पत्तिकारता महाविध्याले कहां है मद्ध्विदेश का पहला पत्तिकार्ता महा विद्ध्याले कहा देखने को मिलेगा आपको निजी छेत्य में पहला पत्तिकार्ता इसमें दोनों में फरक याद रखेगा निजी छेत्य का और वैसे आप देखेंगे इन दौर में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने मद्देश की किस विस्विध्याले ने को इनेस को द्वारा मेगा यूनिवसिटी का दर्जा दिया गया है बताईए किसे दिया गया है बेक किराम विस्विध्याले देवी एहले वाई विस्विध्याले राजा भोच यह आप देखें माकलाल चतुरवेदी तो यह आप देखते हैं कि राजा भोच को ही दिया जाएगा राजा भोच की बात हो रही है ठीक है C option ठीक यहां देखी यूनेसको की बात हुई है बैसे आपको बता दूं कि इस तरह के राष्टियों और राज्जों की सभी सेंगर्टमिन के बारे में याद रखा करिएगा इसे कुश्चनस पूचे जाते हैं 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी यूनेसको की और फैरेस फिरांज में इसका हेड़कॉर्टर आपको देखने को मिल जाएगा डॉक्टर बाबा साहब अमेड का राष्टी सामाजिक बिग्यास अंस्तान बहू में है आपको बता चुका हूँ अंगला कोशें हमारे सामने मद्विदेश पार्ट बुस्तग निगम की स्थापना कव वूई थी यू आप देखेंगे 1968 में हूई थी 1968 में हुई थी मद्विदेश की राजभासा कौंसी है मद्विदेश की राजभासा तो आप सभी रादने हिंदी पिदेश से मद्धपिदेश इस्थानिये बोली और भी आप देखेंगे इंदी देखेंगे राष्टी जोडो नदी जोडो परियूजन लागू करने में मद्धपिदेश राजी का कौन सा इस्थान है पहला अब तक कितनी बार मद्धपिदेश में राष्टपती सासन लग चुका है बद आईए राष्टपती सासन की बात हो रही है तीन बार लग चुका है यह आप देखेंगे पहली बार 29 अपरेल 1977 से 25 जुन 1977 तक दूसरी बार 18 फरवरी 1980 से 8 जुन 1980 तक तीसरी बार 15 दिसंबर 1992 से 7 दिसंबर 1993 तक तो तीन बार लग चुका है और गर अजिश से 95 में मद्खेझिस का कौन सच्छित महराष्ट से बिला दिया गया था? बिदीसा बिदारव चनेरी मालवा तो बिदारव देखेंगे B option है किस सासख ने ग्वालिय राजी की स्थापना की थी? जिवाजी राव सिंदिया बाजी राव सिंधिया, मादो राव सिंधिया, महाद जी सिंधिया, D option रहेगा इसमें, मद्विदेश का पिथम ग्राम न्याले कहां इस्थापित किया गया था, बता ये, उज्जे नीमच इंदौर भुपाल, तो ये आप देखेंगे नीमच में, D option होगा, नीमच जिले का जातला गाओं था, जबलपुर सहर में इस्थित है, गरोड इस्थम, तिगवा मंदिर, सास बहु का मंदिर, या भीम बैटका, बताएए, कहां देखने को मिलेगा, तिगवा जबलपुर में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है, देश के किस राज्य को हिदय पिदेश के न मदिर, सारबादी, पिरसार बाला अख़वार कौन सा है, तो आप देखिए, नई दुनिया आप लोगों को देखने को मिलेगा, मदिर, सबसे जाना पिरसार बाला अख़वार है, ठीक है, और ये आंक्रे बदलते रहते, तो जाना परिशान मत हुईएगा, कभी नई दुन मद बेदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये आप देनते हैं कि नरवधा है, आप लोग बता कितनी इसकी मद बेदेश में लंबाई है, बता चुका हो सब पीचे, मद बाद बेदेश में जंसंख्या की दिरिष्टी सबसे बड़ी जंजाती कौन सी है, भारीया तो आप देखें, ढट आप, देखने को मिलेगी इसमें, गॉंड जंजाती के भाग नहीं ए, या आप देखेंगा, कि हल्वा गॉंड धुर कॉंड तो राजगॉंड तो हल्वा गॉंड नहीं इसमें, वाकी दोनों है, मद्वते इसमें, मकरूब जाती है, तो इन बताईए तो यह आप देखें बेगा भील भर्या गॉंड तो इसमें आप लोग देखेंगे भील होगी जाओगा भील होगा भीयो अप्सन मदबर इसमें बैका जंजाती कितने बेकार की बिवा करती है बताईए आठ नो छे तीन तो छे तरह के बिवा होते हैं नमें चैनला कुछन है बेका जंजाती कि पंच्यात में कितने पिकार के पंच्यात पंच होते हैं चार तीन पांच यह आप देखेंगे एक पांच होते हैं इसमें पांच अंगला कुछन है किस जंजाती का मूल निवासिस्थान कोटा और गुना मदबर इसका है गौन्ड बेगा सहरिया भील तो यह सहरिया का आपको देखने को मिलेगा निवलेकित में मदबर इसमें पाई जाने वाली जंजातिया कौन कौसी हैं यह आप देखते हैं कि बेगा हो गया सहरिया हो गया गौन्ड हो गया और कोल आप लोगों को देखने को मिलेगा तो इसमें भी लगा देना बेगा नामक पुस्तक की लेखक को होने बेगा नामक पुस्तक की लेखक की बात कर रहे हैं एस दी बर्मन सुधी वा सुधियो राय डी एन मजूमदार इन में से कोई नहीं है कि बताइए तो इसमें आप देखेंगे कि डी एन मजूमदार होंगी कि सी ओप्सन ठीक है ठीक है अंगला कुश्यन है कपणों की सहर की नाम से किसी जानते मत पर इसमें है आप देखेंगे कि इंदौर को जानते हैं और वैसे भारत में आप देखेंगे कि सूरत को कहते हैं इंदौर मद्विदेश की कि सहर को परेटन नंगरी के नाम से आप लोग चानते हैं उज्जेन भुपाल सी उपरी जबलबुर तो उज्जेन को जानते हैं इस्थापन नंगरी किस सहर को कहा जाता है खजराहू को कहते हैं आई-एसो प्रमारपत प्राप्त करने वाली देश की पिथम ट्रेंड कौन सी है भूपाल एक्सपरिसिस में देखने को मिलेगी आई-एसो प्रमारपत 9001 प्राप्त करने वाला पहला रेल्वे स्टिसन कौन सा है यह आप देखेंगी हवीब कंज रेल्वे स्टिसन देखने को मिलेगा रानी कमलावती के नाम से अब आप लोग इसे जान ले लगे मद्देश में रेल्वे कार्याल है किस सहर में है जबलपुर में आपको देखने को मिलेगा राज क की किस जले में सरवादिक सर के घनत थे वताई सतना रतलाम गोलियर यह आप देखेंगे कि उज्जैन तो इसने सतना देखने को मिलेगा हम अनुगे धैका मद्धिश में रेल्वे स्पेंग बनाने का कार्यान का वालियर में चले तो इसमें आप लोग वालियर लगा दीजे मद्विदे सिराज में कितने अंतराष्टी है हवाई इंडे हैं देखे आप लोग इस पर काभी विबाद है अगर आप देखी तीन ओपसन दिया होता तब विबाद खड़ा हो जाता ठीक है अभी तो दो आप लो कि राज में डांक सिवा की सुरुवात कब हुई थी सन 1962 में मद्विदेश में राज डांक सिवा की बात हो रही है भारत में आप देखेंगी तो 1904 में हुई थी मद्विदेश में आकासमानी की सुरुवात कि सहर में हुई थी इन दौर में किसमें इन दौर में मद्ध पदेश के किश जिले में सबसे कम सड़के हैं सिवर जाबु आली राजपुर मुरेना ते मुरेना में देखने को मिलेगी काम मुरेना में देखने को मिलेगी मत्पदेश राज्य से होकर कितने राष्टी राजमार गुजरते हैं बहुत सारे हैं लगबग 18 आप देखेंगे और बढ़ते रहते हैं तो इसमें जानदा आप लोग परिशान ना हुई है अगर अभी 18 आप देखेंगे लेकिन 22 की भी बात होने लगी है कि 22 गुजरने लगे है तो इसमें आप लोग बड़े ध्यान दीजिएगा एनेच आप देखें अगर बात करें हम लोग तो यह एनेच ठीरी हो गया एनेच चाबालीस एनेच साथ हो गया जैसे एनेच साथ के नाम से जानते हैं और आप अज़िए नेच ट्वैल हो गया NH 12AX हो गया NH 12A हो गया NH 25, NH 26, NH 26A 26B, NH 27 NH 56, NH 69A NH 79A NH 75, NH 76, 77 NH 87A NH 92, NH 349B 927A भी देखने को मिलता है तीक है तो यह सब देख देगा इसमें 18 लेकिन आफ लोग लगा देंगी मद्विदिस में किस राश्टी रायमाज की सबसे कम लंबाई देखने को मिलेगा सबसे कम NH 76 की बात हो रही है सबसे जानदा मद्विदिस में किस की है तो यह आप देखेंगे NH 3 देखने को मिलेगा मद्विदिस राज का पहला रेल मार्ग मद्विदेश राजी का पहला रेलमार की बात हो रही है कब शुरू होगा तो यह आप लोगों कुमालो होना चाहिए कि कब शुरू होगा था 1860 में तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा 1860 पश्मी मद्द रेलवे का जोन मुक्याले कहा है पश्मी मद्ध रेल्वे का ये जबलपुर में आपको देखने कुम maravilएंगा कहाँ जबलपुर में अंगला है मद्वधे इस तरा यह हैं अंगलां है राजरी नट डियाइंगे देखने को हुलेगी कितना है मद्विदेश का आप लोगो रीबा का भी समझ जाएंगे बता चोगा हूं सब कोच राज में नियुनतम साक्षरता राज में नियुनतम साक्षरता बताईए नियुनतम साक्षरता अली राजपुर देखने को मिलेगी कम पड़े लेके हैं मद्विदेश राज में सर सबसे जान्दा है फिर इंदौर और गोपाल के नमबर आते रहते हैं तो जबल पूर लगा दीजिए इनके बारे में बता चुका हूं पहले 2011 की जंगर्ण के नुसार राज में लिंगरपाथ कितना है बताईए 900 कितना है कि राज में लिंगरपाथ मद्वदेश में कि सबसे अच्छा आप देखें केरल में देखने को मिलता है और सबसे बोरा हर्यांटना में देखने को मिलता है लेकिन मद्वदेश की बात होती है तो मद्वदेश में कितना है कई जगे आप देखते हैं कि बाल लिंगन पाथ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं वैसे लिंगन पाथ की बात कर रहा हूँ लिंगन पाथ नौसत तीस देखने को मिलेगा केरल में आप देखेंगे की 141584 महलाएं हैं वहीं मद्धदेश में 920 देखने को मिलेंगी अंगला है राज के किस जिले में सबसे कम लिंगन पाथ है मद्धदेश के किस जिले में भेंड में देखने को मिलेगा है राज में सरवादिक ग्रामीट जनसंक्या विद्धी दर कहां हुई है जावगवा में देखने को मिलेगी मद्ध्यपदेश में एकी करन और समान पंचायत व्युस्ता कि उद्धेश से किस बर्स मद्ध्यपदेश पंचायत यह दिनी बनाय गया था कि उननीच सो बासट में कि उननीच सो बासट में कि उननीच सो बासट में भी आप्शन साही होगा मद्ध्यपदेश में पंचायती राज अधिनियम कब लाग हुआ यह 25 जन्वरी 1994 को सी ओप्सन ठीक है भारत में नगर नई समीधानिक विवस्ता के अंतर के त्रीस तर यह पंचायते हों नगर पालिकाओं को चुनाव करना वाने वाला पहला राज एमपी ही था जो 73 वा 74 समीधान संसोदन हुआ था न उसी की बात हो रही है भारत के किस राज्य को नदियों का मायका कहते है नदियों का मायका अप लोग मद्ध्यपदेश को कहते है मालवा की गंगा कैसे कहते है मालवा की गंगा कैसे कहते है बदाईए तुम छिप्परागों कहते हैं मद्विदेश में सबसे लंबा बांध किस नदी पर है तवा नदी पर देखने को मिलेगा मद्विदेश की किस नदी को सौड नदी के नाम से जानते हैं कहते हैं इसमें सोना भी होता है ऐसा भी लोग कहते हैं तो सौन नदी को, मदविधेश में कौंसी नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, — चम्बलतापती नदी नहीं बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं, मदविधेश की कौंसा नदी भारत के उत्तर तथन दख्षिन भागों की बीज विवदाजक प्रेखा का काम करती है, करती है नर्वदा करती है कि ऐख संठीक है मदधिश की किस नदी को महाभारत में सूर भगवान की पुत्री कहा गया है कि सूर भगवान की पुत्री डापती को के राजकी नित्य क्या है उप बनदेलगंड़ के में आप लोग देखते रहते होंगे मद्विदेश का पहला भूमी उपग्रय कैंद्र विदेश संचार निगम लिमिटेट की साहता से कहां इस्थाबित किया गया था कि बैतुल इंदौर देवास कि बताईए कि या लगाओगे इसमें कि या आप लोग इंदौर में देखेंगे ठीक है निम्ले कितमे से कौन सा इस्थान समराट असोक से संबंदित है गुर्जरा दत्या आप देखैंगे कि सांची राइसें पन गडिया से था और या इनत में से आप देखेंगे सभी तो आप लोगों को बता दूँ कि दत्या तो है ही विल्कुल पक्का है और उप्यूक तो सभी लगा देना क्योंकि सभी असोक से संब्धिते हैं सांची का इस्तूप भी आप देखते हैं असोकी से संब्धिते हैं मद्पदेश नगर पाली का अधिनियम कब पारित किया गया था मद्पदेश नगर पाली का अधिनियम की बात हो रही कब पारित किया गया था है उन्नीस सो चप्पन उन्नीस सो साथ उन्नीस सो इक सट बताईए तो ये 1961 में शुरू की पारित किया गया था कालिदास के किस गरंद में दोसेंत और सकुन्तला की प्रेम कहानी आप लोगों को देखने को मिलेगी मालवी कागिनी मित्रम में दिक्तरम और वर्वरसी में अभी ग्यान सकुन्तलम में और मेग दूत में अभी ग्यान सकुन्तलम में आप लोग देखेंगे ठीक है तो इसमें आप लोग सी लगा दिये होंगे चलिए अंगले कुश्चन की तरफ चलते हैं मद्विदेश में क्या बोला है मद्विदेश में कि पहली कल्चल लेब कहा इस्थापित हुई की गई इंदौर उज्जेन यह आप देखेंगे कि उज्जेन छिदवाड़ा तो इंदौर में की गई यह ऑप्सन ठीक है मद्विदेश राज्यलोक सिवायो की सदसों की निवक्ति कौन करता है यह आप देखें इस तरह के कुश्चन्स पूछे जाते हैं पीबिएस्थी में निवक्ति कौन करता है राष्टपती राज्यपाल संगलोक सिवायो का अध्यक्च और अध्यक्च राज्यलोक सिवायो का तो राजपाल करता है और अनुशे 315 से 323 में राज्य लोक सिभा आयोगों की सक्ति और सदसों की नियुक्ति और बर्खास्ति का मामला देखने को मिलेगा और राज्य लोक सिभा आयोग की अध्यक्स सदसों की नियुक्ति राजपाल के द्वारा की जाती है बह्थे यह टेकरी कहां पर देखने को मिलेगा उज्जहन मनड़ा और जा कि आ गवालीयर वे सबस्वेशना टेकरी kur अवंद्ए कि एक कहां देखने को मिलेगा क्या लगा होगे कि उज्जहन में देखने को मिलेगा जाह ओजेन यह option ठीक है जवलपुर इस्तित मदल महल किला का निर्बान किस्सा सकने करवाय था राजा मदन साहने राजा संगराम साहने, राजा मकरंद साहने और एक राजा है आपके राजा बसंती ने मताईए राजा मदन साहने राजा मदन साहने यह option ठीक रहेगा इसमें राष्टी चंबल घड़याल कहां देखने को मिलेगा आप भिहारन शिवपुरी दतिया भिंड मुरेना तो आप देखेंगे कि यह घड़याल की बात हो रही राष्टी चंबल राष्टी घड़याल की राजिस्थान क्या मत्वतिस में यह आप लोगों को देखने को मिलेगा मुरेना में निमलेकित में से कौन सा युद्ध करण कारखाना नहीं है बताईये कवर्मेंट औरिनस फैक्टरी खमरिया गंग गेरिज फैक्टरी जवलपूर और गरेज अ опасूर क्वर्मेंट बताईये से क्या लगा हो वे तो इसमें आप देखें गरेज अ इरेन फैक्टरी नहीं है जवलपूर में ठीक है यह कारखाना योद्दोपकरन नहीं है, बाकी में योद्दोपकरन बनते हैं। कि अंगला कुछिन है हमारे सामने मद्ध्यपतेश में अन्पूडा योजना का पारम हुई मद्ध्यपतेश में अन्पूडा योजना की बात हुई है इसके बारे में लोग पीछे भी बात कर चुके हैं बताईए यह आपको देखने को मिलेगी कहां 2008 में शुरू हुई थी जनवरी 2008 लगाएंगे अपरेल 2008 लगाएंगे बताईए क्या लगाओगे दोजार आट में हुई थी लेकिन कब लगाओगे इसमें तो यह अपरेल 2008 लगा देना इसमें कि देश सरकार द्वारा खेल के छित में नेमलिकित में से कौन सा पुरुसकार दिकरम पुरुसकार इकलब पुरुसकार विस्वामित पुरुसकार तो मुझे लगता है आपको अगर मालू होगा तो आपने लगा भी दिया होगा क्या लगाया होगा बताईए और देश बहर में आप देखें, अरजुन पुरस्कार भी मिलता है, आपको यह भी मालु होगा तो इसमें आप देखेंगे कि ख्येल के छेत्व में सबी दिये जाते हैं कि भी होगा मद्देश की पहली मुख्त सचे महला मुख्त सची बात हो रह mencion in मद्देश की पहली के महला सचे के नैनरा बुच्छ होंगी मैं नेर बना बुच्हμεत की सबसे पश्चमी इस फचला को सब्दाई इस ह avail और वैसे आप लोगों को बता दूँ तीनों के बीच में सागर देखने को मिलता है उत्तरमय चुंप में मुरेणा, ने चै मुरिहान पुर्य कर पुर में सिंग रॉली को लेगा और जहाबु आपको देखने को मिलेगा ठीक है मद्धिदेश में भारत का एकमात मद्धिदेश में भारत का एकमात इस्थान जहां सैुख्त सिबलिंग है महेसर, ओंकारेसर, अज्जन और अमर कंटक्ट बताएए इसमें ओंकारेसर ही देखेंगे आप लोग क्या देखेंगे ओंकारेसर किस जले में संजय गांधी ताब बिद्धुत केंद आपको देखने को मिलता है साहडोल, छिदबाडा, ओंमरिया या आप देखेंगे कि सागर ओंमरिया में देखने को मिलेगा ये रक्षात्मक एवं भारी विवसाइक बहान उत्पादन के लिए हैवी वहिकल फैक्टरी की स्थाफना 1955 में कहां की गई थी? खमरिया, उज्जैन, जबलपूर, इंदौर बताईए कहां की गई थी? जबलपूर, सी ओप्सन है मद्वदेश में राज जिस तरही है, स्वायत मिसन पर आरम करने का उद्देश क्या था? प्रात्मिक सिक्षा को बढ़ावा देना उच्छी सिक्षा को बढ़ावा देना, तक्नीकी सिक्षा को बढ़ावा देना, खेलकूंद को बढ़ावा देना बताईए भाई क्या लगाओ कि इसमें यह आप देखेंगे ए प्रात्मिक सिख्छा को बड़ा बनेना ए ओप्सन होगा सिवफुरी किस नदी के किनारे बसा हुआ है सिवफुरी मद्वदेश का सहर है किस नदी के किनारे बसा हुआ है काली सिंद नर्वदा, टॉंस, धनासा बताइए यह आप लोगों को मालू होना चाहिए कि बैत्वा, बैत्वती, रायसन जिले से निकलती है वो बिदी सा गुना सिवफुरी जहांसी जिलों से उकर जाती है ठीक है लेकिन सिवफुरी के अगर बात करें तो यह काली सिंदी की नहीं पास देखने को मिलेगा यह उप्सन ठीक है मद्विदिस में मुकमंत्री तब तक पत पर बना रहता जब तक उसी प्राप्त होता है राज जी का सभा का राज बिदान का सभा का बहुमत समधित राजनितिक दल की अध्यक्ष का समर्थ राज जेपाल का विस्वास ग्राम पंचियातों के प्रमुकों का तो मुझे लगता है यह तो कॉमन एक है और अगर आप लोग थोड़ी भी दिल्चस्वी राजनिती में रखते होंगे तो आपको मालू भी होगा बताईए राज विधान सभा का जब तक उसके पास विधान सभा में बहुमत रहेगा तभी तो रहेगा मद्पदेश विधान सभा को अध्यक्ष से हटाने का संकल पारित करने कि कितने दिन पूर सुचना देनी होती है बताईए चौदेश दिन, साथ दिन, 21 दिन, 25 दिन तो इसमें आप देखेंगे कितने दिन होगे चौदेश दिन होगा ठीक है अनुछेद 180 किता है चौदेश में दादा जी दरवार कहां पर देखने को मिलेगा दादा जी का दरवार, खंडवा दतिया, धार चतरवूर खंडवा में देखने को मिलेगा कहां? खंडवा में देखने को मिलेगा बाबा सहावुद्दीन की मजार कहां देखने को मिलेगा? बाबा, सहावुद्दीन की मजान निवाड, नीमा सियुनी, नर्सिंग पूर. कौम में मेला उज्यन में लगता है, सभी याद रखा करियेगा, जोगी स्थुरी का मेला, चंदेरी में लगता है, हीरा भूमिया का मेला, गुना में पीर बुधन का मेला, सियुपुरी में तेजा जी का मेला, गुना महा में तुंजर का मेला, रीबा, रामलीला में मेला, ग्वालियर में सिवरात्री का मेला, अमरकंटक में, चांदी देवी का मेला, भोगरा, सीधी में, बर्मान का मेला, नर्सिंग पूर, गड़वाल में, काना बाबा का मेला, तो यह भी आप लोग नीमच में देखने को मिलेगा, उनी की मजार पर आप लोग देखते हैं ना, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, मद्विदेश में दिन दयाल समर्थी उजिना कब सुरू हुई, बताई यह, यह आप देखेंगे कि 2004 में सुरू हुई थी, मद्विदेश सिप्राप्त किस अभी लेक में गुप्त बंस को घटोत कच बंस कहा गया है, उदैगरी अभी लेक में सुफिया, तुमेन, यह आप देखेंगे कि आपका मंद सौर, सुफिया लेक में यह, ठीक है? चलिए अंगला कुशेन हम देखते हैं, निमलेकित में से किस लोक्स साहितकार को बंदिलखन का जैदियों कहते हैं, जगनिक को, इसुरी को, संत सिंगाजी को? किसे कहते हैं? यह सुरी को कहते हैं, जगनिक का जैदियों चलिए आगे चलते हैं अब हम लोग मद्विदेश को पाताल कोट की निमलेकित में से कौन सी विसिस्ता सही है मद्विदास, मद्विदेश की पाताल कोट की इसके छेत में उन्यासी वरग किलोमीटर की गहरी खाई है और पाताल कोट में भारिया जंजाती रहती है और इसमें आप देखेंगे कि इसमें सूरत दे से आता है जल्द डूब जाता हूपिक्त सभी है अल्यार है और निए रही किने के दिवाश्प्टि के लिदेश कर सकता है स्विक्षा कर सकता है राजमंती परसद को Khanh से हुh करने के लिए और राज्भिदान मंडल भंग करने के लिए राज्भिदान मंडल दौरा बंढ ड़ीवेकरCongra के लिए आरिक्षित करने के लिए बताए क्या लगाओगे इसमें आप लोग सभी लगा देना तिक अलगा दोगा सभी अंगला कुप्षन सांजा चूला क्या है यह कि उजना ही तिवहर एक इस्थान है तो आपको मालो होना चाहिए कि उजना है मध्यान भोजन से जुड़ी ह हुई है बाबर की आकमन उसके समय निवलिकित मेंसे किस के लिए में 800 राजपूत महलाओं ने जोहर कर लिया था चंदेरी के कलिये गिंणौर के कलिये में रायसन की दुरूग में या आपको मालो होना चाहिए कि चंदेरी के कलिये में बिंध्यांचल ताप परियोजना नि तो आप लोगों को बिंद्याद चल, महाताब, बिद्धुत, गिरय, मद्द्पदेश के सेगरॉली जिले में देखने को मिलेगी, यह आप लोग याद रखेएगा और इसका निर्माद 1982 में हुआ था, तो यह भी आप लोग याद रखेएगा इसके बारे में मद्द्पदेश और किसके बीच आपको देखने को मिलेगी है, मद्द्पदेश और गुजराद के बीच ठीक है, मद्द्पदेश और गुजराद बिंद्यांचल ताप पर यह उजना की बात हो रही है तो इसमें आप लोग क्या लगा दोगे, C आप्सन लगा दोगे तो इसमें आप लोग C लगा देंगे नर्बदा नदी अमर्कंटे की पहाड़ियों से निकलती है समुद्ध में जिस चित में मिलती है उसका नाम क्या है बदाए कच्च की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी तो आप देखें खंबात की खाड़ी में जब मिलती है गिर जाती है इसमें खंबात की खाड़ी में अर्वियन सागर में खंबात की खाड़ी में, B-Option ठीक है इसमें मद्विदेश, स्टेट, टेक्स्टाइल, कॉर्बोरेशन, लिमिटेट कहा है भोपाल, इंदौर, उज्जैन, खरगोन तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा भोपाल में देखने को मिलेगा, A-Option ठीक है मद्विदेश में किस नगर का नाम प्राची नाम वत्स था, बिदीशा बताए बिदीशा बिदीशा उज्जैन, खजुराहो, ग्वालियर तो यह आप देखें, ग्वालियर का था, किसका था, ग्वालियर का था मद्विदेश का साहर है ना, ग्वालियर तो गुपाँचल या बच्स कि था इसका नम पिदिस में नार्कोटिक्स थाने की स्थापना कहा की गई नार्कोटिक्स थाने की इंदोर मंदसोर पिदीसा जबलपोर तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां इंदोर में है यह अप्सन ठीक है मद्द पिदेश का चेंदेरी किस उद्देव के लिए जाना जाता है? साड़ी उद्देव के लिए बरतन उद्देव के लिए बहगरी उद्देव के लिए या हस्त सिल्फ उद्देव के लिए? बताएए तो आप सभी जानते हैं कि साड़ी उद्ध्यों के लिए जाना जाता है यह सही है मद्ध देश में बित निगम का मुख्याल है कहा है जबलपूर, इंदौर, भोपाल इसमें क्या लगाओगे बित की बात हो रही है बित ने कम की तो इंदौर में आपको देखने कुम लेगा मद्ध देश में 36 गड़ के गठन के परशाद कितने जिली बचे थे मद्ध देश में जब आप देखे मद्ध देश से अलग करकी 36 गड़ राज बनता है कब? एक नबंबर सन 2000 की बात है तब मद्ध विदेश में कितने जिले बने बचे थे? 45, 55, 61, 43, तो ये 45 बचे थे, ठीक है? तो ये आप लोग ये लगा देंगी. मद्ध विदेश में सरवाधी के लिंगनपाद बाले जिले कौन कौन से हैं? सरवाधी के लिंगनपाद के बहुल, मद्ध विदेश में सरवाधी के लिंगनपाद बाले जिले अगर हम लोग देखे न, तो आप देखेंगी, बाला गाट में सबसे जान्दा देखने को में लेगी 1021 माहिलाएं हैं. देखे रहा है आप लोग, 1000 पॉर्सों पर. और वैसे अगर आपको एक ओवर्वीव दे दे लिंगनपाद का, तो मुझे लगता है कि बहुत वेरतर होगा. लिंगनपाद, लिंगनपाद कहने का मतलब होता है कि पॉर्सों, 1000 पॉर्सों पर कितनी महिलाओं की संख्या हैं, ठीक है? तो यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा. और लिंगनपाद में आप देखें, बाला घाट हो गया, आली, राजपूर हो गया, मंडला, डिनोरी, जाबुआ. तो इसमें आपका A उप्सन टेक रहेगा. बेडा घाट में गोरी संकर का पिसित्ध मंदिर किसने बनवाय था? किसने बनवाय था? बताईए. A उप्सन कहरा है होलकर, B कहरा है कल्चोरी. और C कहरा है आपका? C कहरा है कहरा है? C कहरा है आपका परमार चंदिल, तो कल्चोरीयों ने बनवाय था. किसने कल्चूरियों ने बनवाय था ये चलिए अंगला कुश्चन है हमारे सामने भारिया जंजाती मुकता किन जिलों में पाई जाती है धार जिले में छेदवाड़ में रायसेन में रायगड में भारिया जाती है ये आप देखें छिदवाड़ा में आपको देखने को मिलेगी है मत everyday सरकार ने निसक्त जनों के लिए कौन सा पुरुष्कार इस्थाफित किया है महेसी ददीची पुरुष्कार महेसी अत्री पुरुष्कार महेसी विस्वाल्वित पुरुष्कार महस्ती बेद ब्यास पुरुषकार तो इसमें आप देखें कि महस्ती दतीची पुरुषकार होगा निसक्त जनों के लिए तो इसमें आप लोग ए उप्शन लगाएंगे पिदेज के निमलिकित नदी घाटी परियोजना तो इंद्रा सागर परियोजना नर्बदा नदी पर है बिलकुस सही है चंबल गाटी परियोजना चंबल पर है बांड सागर परियोजना सौन नदी पर माही परियोजना किस नदी पर है रिवा नदी पर नहीं है इसलिए आप देखें कि D option बिल्कुल सही होगा इसमें माही नदी आप लोगों को देखने को मिलती है माही नदी पर इसे ये 1972 में शुरू भी थी चलिए ये भी याद रखेगा अगला कुशन है हमारे सामने चम्बल पर योजना मद्पिदेश के साथ किस और राजी की भागेदारी है इसमें चम्बल पर योजना की बात हो रही है तो इसमें आप देखेंगे उत्तर पिदेश गुजरात, राजिस्तान, महाराष्टू राजिस्तान आपको देखने को मिल जाएगा इसमें मद्पिदेश के महलों उनकी इस्तितीवी किस समधित असत योगम का चैन के अना मोती महल, गौलियर में, बादल महल, रायसेन में, दाई का महल, धतिया में, मोती मंडल, ए महल, मंडला में तो आपको बता दूँ, दाई का महल, आप देखेंगे, गलत है, वाकी तीनों सही है, तो सी ओप्सन लगा दिना है इसमें निमलिकित में से कौन सा योगम सही है, बताइए यह होसंग सही पूछ रहा है, होसंग सा यह को मकवर भौपाल, नबाब हसन का मकवर आवानू, गौस मुहमत का मकवर असे उपुरी, जलकारी भाई की समाधी मंडला, तो जलकारी भाई की समाधी आपको मंडला में देखने को मिलेगी, सतना किस चीज के उतपानिंट के लि तो यह आपकी 1989 में हुई थी, ठीक है, ट्राइसेम योजना, तो यह आप लोग जरूर यहाद रखिएगा, ट्राइसेम, एक ही कद गरामीट विकास कारकरम के रूम में प्यारम की गई थी, 1989, चरण पादु का नरसंगार किसके आदिश पर किया गया था, बताइए, चरण पा पादु का यह आप देखेंगे कि फिसर के आदिश पर, ठीक है, अंग्रे करनल था फिसर इसी की, तो आप देखेंगे बहुत सारी लोगों की मौत हुई थी इसमें, और 1931 में यह हुआ था, चरण पादु का, चलिए अंगली कोशन पर चलते हैं, मेहर बेंड का किस संगीत का ने किया था, तो अलावदीन खाने, अंगला कुशन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है, देख रहा है, थोड़े में नीचे पहुच जाता है, बेगा जनजाती के संब्ło में निमल्कित में से कौन सा कथन? आसत है? यह आप देखेंगे कही होmers है, बेगा एक आधिम जनजाती है, बेगा गुदना पिरिये वोथी ही cricket, बेगा जनजाटी में उजहा को हेद रिषड़ी से दीखा जाता है, इसमें D असत थे, बाकि तिनों सत थे हैं तो D लगा देना मदविदे सरकार ने किस खेल की राजज खेल का दर्जा दिया है होकी मलकम सतरण तो आप सबी जानते हैं कि मलकम को दिया है यह मलकम है जीवन धारा योजना का संब्ध निमले कित में इसे किस संब्दित है? जीवन धारा, योजना का. बताईए, कुगो, नहरों, तालाबों, नदी सचाई, नदी सचाई पर योजना से. तो आप देखें, कुगों से संब्दित है. जीवन धारा, योजना का संब्द. तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा मुफ्तिक कराय यह आप देखे कि कुगों से सिचाई उसको भिध्याफ लब्द कराने के लिए ए उजना उन्ने सो अठासी नवासी में नई ए उजना सुरू की गई थी हजरत मकभूल की कबर निमलेकित महल में है इस्तित है यह आप लोगों को धार के कले में देखने को मिलेगी असत्त देगुम का चैन करना उद्दे हो गये यह आप देखे असत्त चैन का इलेक्टोनिक्स कॉमफ्लेक्स इंदोर में है एग्रो कॉमफ्लेक्स इस्टेल कॉमफ्लेक्स साबर में पिलेदर कॉमफ्लेक्स देवास में नहीं है तो इसमें डी लगा देना सकते है निमलेकित में अमर सहीद ने अदालत में अपना आजाद पिता का नाम स्वाधीन और घर जिल खाना बताया था तो भगासिंग्स चंद से का राज़ा राजगुरू रामपैसाद मिस्विल, तो यह तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मागो होगा कि चंद से का राज़ाद ही होंगे, वही कर सकते हैं, मद्विदेश की महालेखा कार का कार्याल है कहां देखने को मिलेगा, बताइए, सांजा चूला की बात हो रही है एक अपरेल 2009 में यह आप देखें कि कब हुआ था तीन नवंबर 2009 में तीन फरवरी 2010 में एक जुलाई 2010 में तो यह तीन नवंबर 2009 में हुआ था तीसरा दूसरा भी ओप्सन ठीक है मद्विदेश के बरेला में किसकी समाधी है तो रानी दुरग आप देखेंगे कि या आप लोगों को देखने को मांसिंग ने साह ज़्यादा ने तो आप देखेंगे मांसिंग ने किया था ती जनसंक्या पितितत बाला जिला कून साहै देखने को मिलेगा अनुशुच्च में निमलिकित में से कुछा मंदिर सब्से मूचा है तो तेली का मंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा जाय करिएगा देखने जाय करिएगा ठीक है पड़ा करिएगा मद्विदेश के किस राष्टी उद्ध्यार में हालो गाटी तथा बंजर गाटी देखने को मिलेगी यह आपको काना किसलिए राष्टी उद्ध्यार में देखने को मिल जाएगी मद्वदेश पितामरा पीट नामक सक्ती पीट किस जगह है तो यह आप लोगों को कहां देखने को मिलेगी यह आपको कहां देखने को मिलेगी राहष नदतिया या गातलाम कह लीजए यह सेअल तो दतिया में आप लोग जानते होंगे सब्सक्राशन evolution के लिया गया भी होंगे प्रिचार बहुत गथिखञिधित रास्थी के लिए जाच क है था प्रिचार अब प्रिचार थिए क्योंकि पीछे बता चुका हूँ और कौन सी गैस हुई थी ये भी बता चुका हूँ आप लोग बताईए कौन गठित हुआ था इसके जाच के लिए ये था आपका N किसिंग आयो C आप्सन विलकुल ठीक रहेगा ठीक है अब देश पिरताप सिंग विस्विध्यले कहा है अब देश पिरताप सिंग ये आप सभी जानते है रीबा में देखने को बिलेगी मद्विदेश के किस पूरा इस्थल से मानो खोपडी का कंकाल मिला है जटकरा पित्रनगर तरदील हतनौरा मद्विदेश में सिमेंट कॉर्पूरेशन ऑफ इंडिया किस जिले में इस पित देखने को मिलेगी ये आपको कटनी में देखने को मिलेगी मालवा के पठर की सबसे उची परवच्चोटी सबसे उची परवच्चोटी की बात हो रही है बताए ये आप देखेंगे कि स्थिगार देखने को मिलेगी अंगला कुशन है हमारे सामने पिदेश के तत्या टोपे स्टेटियम कहा है, ग्वालिय जवलपूर, इंदोर भोपाल, यह भोपाल में देखने को मिलेगा, धार जिले में किसकी सीमा नहीं लगती है, धार जिले में, यह आप देखेंगे देवास की नहीं लगती है, यह सब आप लोग मैप का उजब संबंद किस्से है, यह वेट पर यह उजना का संबंद किस्से है, सिचाई, विजली उत्पादन, गरामिट, सिक्छा, पसुपालन, तो यह पसुपालन से संबंदित है, पिख्याद गूचरी महल, मद पदेश के किस जिले में देखने को मिलेगा, यह ग्वालियर में आप लोग देखते हैं, इंदौर इसने लाल बाग पहलिस का निर्मार किस ने करवाय था, यह तो कोजी दुतिये ने करवाय था, तो कोजी राव दुतिये ने, 2011 की जन्गरन कुल सार पिदेश का जनसंग्या घनत कितना है, 236 बेक्ती पिती बार किलुमीटर है, इंदौर हवाइड़े का नाम, बदर का देवी अहले हवाइड़ा कर दिया गया, इंदौर हवाइड़े का नाम, भॉपाल गुवालिय खजरा हो, तो इंदौर का कर दिया गया, मैं किस सासक ने आगरा में अंग्रेजों की सार ली थी, होल का सिंधिया हों से ले, तो यह तो आप सभी जानते ही कि सिंधिया ही होंगे, आज भी उसके लिए माफी मागना पड़ रहा है, इतियास की बुक्स आप लोग पढ़ते हैं, तो इसमें लिखा है हुआ कि अंग्र मद्विदेश की पहली किर्केट पितियो गिता की बात कब के लिए थी, 1913 में, चलिए अंगला कुशन है हमारे सामने, मद्विदेश की पहली महला नियादी स्कून थी, तो सरोज नहीं सकसे न, यह आप देखेंगे, असीरगा का किला कहां देखने को मिलेगा, असीरगा का सीरगर का किला, बुर्हानपुर में, ठीक है, चलिए अंगला कुशन है, गांदी सागरबांद जल विद्विद्वत केंद का निर्मान कब हुआ था, तो 1961 में, कव, 1960-1960 में, तो यह भी याद रखी, 1960-1961, 1960 में, मद्विदेश में केमूर के उपिसिद है, मद्विदेश में केमूर के उपिसिद है, या आप देखें, सिमेंट उद्द्व के लिए, यह option विल्कुल ठीक है, मद्विदेश को किस साहितकार को एक भारती आत्मा कहा जाता है, किस साहितको कहा जाता है, एक भारती आत्मा, तो पंडित माकालान चतुरविदी को कहा ज बेस नगर का गरून इस्तम किस धर्म से संबंदित है बेस गड़ का गरून इस्तम की बात हो रही है यह आप सभी जानते हैं कि भागवाद धर्म से संबंदित है बिक्याद गूजरी महल कहा है बिक्याद गूजरी महल कहा है बिख्यात गुजरी महल यह आप लोगों को गुवालियर में ही देखने को मिलेगा भी यह उप्सन सही है मद्विदेश में दिल्ली दर्वाजा कहां इस्तित है मद्विदेश में दिल्ली दर्वाजा कहां देखने को मिलेगा बताईए कुछ धार, ग्वालियर, मांडो, सिवोरी तो यह आप लोगों को मांडो में देखने को मिलेगा हीरा, भूमिया, मेला निमलिकित में से किस जिली में आयुजित होता है क्योंसा है? हीरा, भूमिया, यह आप को ग्वालियर में देखने को मिलेगा हीरा भूमिया मेला तहाँ गौालियर में लगता है गौालियर में अंगला गुश्चन है मारे सामने मधबिधिस के किस इस्थान पर खेर सी कथा बनाने का खाना आपको देखने को मिलेगा तो एस से उपरी में देखने को मिलेगा यी महमति नगर को किसने बस आये था इप नगने तो यह सभी हो God शास कोने बेगा जनजान चाईगा पाइजाती है वेगा जन जाती चाहा देखने को मिलती है यह मन्दला बालगा डिंडोरी सब जगे Vet सभी होका d सभी होगा D-47 intricate मद्विदीस राज अपना त्याकपत किसे देते हैं, तो यह आप देखते हैं कि राजपाल को देते हैं, राजपाल ही नियुक्ति करता है, बद्धिश में ग्राम पंचियात का कारकल कितना होता है, तो पांस साल होता है, पांस साल से पहले भंग हो जाए तो हो सकती है, तो लेकिन कभी चांस रह जो महत्पूर कुश्टन सापके बन सकते हैं उन्हें हम लोगों ने एक एक करके देख लिया है यहां आप लोगों को कुछ और मुझे लगता है बता देता हूं ठीक है वागी तो बहुत कुछ बात कर चेको है इतना बहुत काफी है आप लोगों के लिए ठीक है एक तो आप को बिधान साबा सीटों की बता चुकर वागा नाशेक राज साबा में गया रहे हैं लोगसाबा में 19 сीटे में लेकिन आप देखे कि हा लोगसाब सीटों में आरक्षन भी है अनुसोचे जाती के लिए 4 बने उचल अनुसोचे जाती के लिए 6 सीटे और र practitioners अर विधान सा ट्राजबार। भाल डोक्तर पतवि सीतारमिया। पिधं विधानसभाद ध्यक कुंजिलाल दोवे सोपा अपधा कि पिछनुउभig सर्वती, कि मह राजबाल सूसरी सर्वाल लागेबाल — मुखमंत्री उमा भार्ती। पिथम आदिवासी मुखमंत्री डॉक्टर राजा नरेश चंद, पिथम महला नयादी स्रीमती सरोजनी नायदू, मुख सचिब मध्यपदेश के हम कामत, पिथम महला मुख सचिब निल्मना भुच, पिथम राज निरवाचन आयुक्त अन्वी लोहानी थे, पिथम राज चूचन आयुक्त टी एंसरी बास्तो थी, ठीक है, यह आप लोग जरूर रखेगा, पिथम पिती पक्षनेता विष्णू तमसकर थी, पिथम महला पिती पक्षनेता जमना देवी थी, तो यह भी सरवाधिक समय तक राज़पाल पत पर रहने वाली वेक्ती सरी हरी बिनाये पार्टर्स करते, तो आप लोग बताईएगा, अगर मुझसे कोई सवाल है आपका, मेरे लिए कोई सुझाओ हो, सला हो, तो आप लोग नीचे जरूर बताईएगा, एक लंबी कलास है, आप देखिए, ठीक है, लेकिन एक कुश्चन्स अभी वही हैं, जो आप देखिए पुरानी कुश्चन स्वेपरों में पूचे गए हैं, और आने वाले एकजाम के लिए आपके काफी मातपून होगे, उन्हों में भी वक्ते एकजाम में पूचे जाएगे, ठीक है, पढ़ते रही हैं, आप लोग मैनत करते रही हैं,